वर्ल्ड हिस्ट्री की कहानी में चीन और जापान दो अहम पन्ने हैं। इन दोनों देशों का इतिहास काफ़ी रेयर और रोचक रहा है। 19वीं सदी की शुरुआत में चीन में क्विंग डायनेस्टी की मजबूत हुकूमत थी। फिर यूरोप से कुछ पादरी आए और चीन में ईसाइयत फैलाना शुरू कर दिया। पादरियों के पीछे पीछे यूरोपीय व्यापारी आए। धीरे धीरे चीन में ईसाई धर्म फैलने लगा और वो व्यापारियों ने अपनी मोनोपोली बना ली। क्विंग डायनेस्टी के राजा अब यूरोपियों की कठपुतली बनकर रह गए थे। चीन जो कि आज का सुपर पावर है, उस पर करीब सौ सालों तक वेस्टर्न पावर्स और जापानीज ने जुल्म किए। नैनकिंग मैसेकर इसी कड़ी का एक हिस्सा था जिसे जर्मन होलोकॉस्ट से भी ज़्यादा दर्दनाक माना गया है। इस सौ सालों के पीरियड को चाइनीज़ सेंचुरी ऑफ ह्यूमिलिएशन कहते हैं। दूसरी तरफ जापान 19वीं सदी तक आइसोलेटेड था, जिसे यूरोपीय देश व्यापारिक माल ढोने और उतारने में इस्तेमाल किया करते थे। जापान ने वहाँ से एजुकेशन, कल्चर, टेक्नोलॉजी में ऐसे फंडामेंटल चेंजेस किए जिससे वो 20वीं सदी तक आते आते एशिया की पहली सुपर पावर बन गया। ब्रिटेन की तरह जापान ने भी ताइवान, कोरिया और चीन में अपने कॉलोनीज बनाए, लेकिन वर्ल्ड वॉर टू में अमेरिका से मिली हार के बाद जापान घुटनों पे आ गया। 1950 तक चीन और जापान दुर्बल और असहाय होकर एक ही जगह पर खड़े थे और फिर वहाँ से इन दोनों देशों ने लिखी अपने economic and political super power बनने की कहानी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sudhanshu and welcome to all of you on Blade Learner Humanities. इस वीडियो में हम देखेंगे Class 11 History के chapter 7 paths To Modernisation को, जिसमें हम इन्हीं दोनों देशों की फर्श से लेके अर्श तक की जर्नी को देखेंगे। So now let's get started with the lecture. So now getting started with the lecture. इस लेक्चर को हम लोग बेसिकली तीन पार्ट में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग जापान के बारे में देखेंगे, उसके बाद चाइना के बारे में देखेंगे और तीसरे हिस्से में हम लोग ताइवान और कोरिया की हिस्ट्री को समझेंगे कि कैसे उन्होंने अलग अलग चैलेंजेस को ओवरकम करके अपने देशों को मॉडर्नाइज किया है। So this lecture can be bit longer but trust me it will be worth bearing. मैं पूरी जान लगा दूंगा कि इसको इतना इंटरेस्टिंग बना सकूं कि आप इस लेक्चर को छोड़ के ही नहीं जाओ। So now getting started with the history of Japan, जिसमें सबसे पहले हम लोग देखेंगे जापान के Physical features को, जिसमें ज्योग्राफी देखेंगे, कैसे लोग हैं, क्या फूड कल्चर है। So getting started with the geography, Japan की लोकेशन की अगर बात करें तो it is located in the north west of Pacific Ocean. यहाँ पे हमारा पैसिफिक है और इसके नॉर्थ वेस्ट में यहाँ पे हमारा जापान है। जापान कोई प्रॉपर टेरेन नहीं है ये, बल्कि आइलैंड्स का गुच्छा है। इसमें बहुत सारे आइलैंड्स मिलके एक प्रॉपर जापान बनाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दिस इज जापान। और ये जो छोटे छोटे डॉट्स आपको दिख रहे हैं, these are nothing but the islands of Japan. वैसे तो बहुत सारे आइलैंड्स हैं, बट जो चार मेजर आइलैंड है they are Honshu, Hokkaido, this is Honshu, Hokkaido, Shikoku and Kyushu. Japan के टेरेन के बारे में ख़ास बात यह है कि इसका 50% से ज़्यादा हिस्सा माउंटेनियस है, जो कि बहुत खूबसूरत बनाता है जापान को। एंड इसके अलावा ज़्यादातर जो इलाके हैं वो एक्टिव अर्थक्वेक जोन में लोकेटेड है, इसलिए बार बार अर्थक्वेक्स आते हैं एंड उसी के कॉन्सिक्वेंटली जो है सुनामी भी आते रहते हैं। सो जापान की जो आर्किटेक्चर है ये इसकी जोग्राफिकल लोकेशन से बहुत ज़्यादा प्रभावित है। जैसे जो इलाके अर्थक्वेक जोन में आते हैं वहाँ पे अगर आप घर देखोगे ना तो बहुत रेयरली आप दो या तीन मंजिला इमारतें देख रहे होंगे, और अगर वो इमारतें बनी भी हैं तो उनको लकड़ी से बनाया जाता है ताकि इसको अगर वापस से डिस्ट्रॉय हो तो उसको हम लोग वापस से रिक्रिएट कर पाएँ। So that's all about the geography of Japan.
अब आगे बढ़ते हैं जापान के पॉपुलेशन के बारे में समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर लोग कैसे रहते हैं वहाँ पे। So Japanese are in the majority, जो वहाँ की इंडिजिनस आबादी है, they are in the majority. इसके अलावा कुछ आइनू कम्युनिटी के लोग हैं, they are the indigenous people of Hokkaido island, जो सबसे नॉर्दर्न पार्ट में पड़ता था, वहाँ की इंडिजिनस कम्युनिटी है ये। इसके अलावा कुछ कोरियंस की भी पॉपुलेशन है, जिनको जब जापान ने कोरिया को कॉलोनाइज़ किया था तो कोरिया से बहुत सारे लेबर्स यहाँ पे कॉन्स्क्रिप्शन के थ्रू लाए थे, बॉन्डेज लेबर कह सकते हैं। उनके जो डिसेंडेंट्स रह गए थे, उनके जो वंशज हैं, उनकी आबादी कुछ है। एंड जो जापान का फूड कल्चर है, सबसिस्टेंस है, वो बड़ा खास है, क्योंकि यहाँ पे जो है ना कोई एनिमल रियरिंग नहीं होती है, पशुपालन नहीं होता है, बड़े खास के मैदान है ही नहीं तो पशुपालन होगा कहाँ से। तो यहाँ के लोग एग्रीकल्चर और फिशिंग, इन दोनों पे बेहद डिपेंडेंट हैं। एग्रीकल्चर की बात करें तो rice is the primary food. इसके अलावा प्रोटीन के लिए वो लोग फिश का इस्तेमाल करते हैं, जैसे हम लोग सब कॉन्टिनेंट में दाल करियल्स वगैरह खाते हैं वैसे। एक इनकी फ़िश की प्रजाति है जिसको सुशी कहते हैं, that is globally popular as a sea food. So that's all about the subsistence of Japan as well as the physical features of Japan. अब आगे बढ़ते हैं, जापान के Political System को समझने की कोशिश करता है। यहीं से जो है हमारी जापान की कहानी शुरू होती है। जापान का जो Political System है उसको हमने अलग अलग पीरियड में बांटा हुआ है। सबसे पहले आपका एंशिएंट जापान आता है, फिर क्लासिकल जापान आता है, फिर आपका फ्यूडल जापान आता है और फिर मॉडर्न जापान आता है। इस चैप्टर में आपको बेसिकली फ्यूडल जापान और मॉडर्न जापान की हिस्ट्री बताई जाएगी, लेकिन थोड़ा सा मैं चाहता हूँ कि आप क्लासिकल जापान की आखिरी डायनेस्टी के बारे में भी जान लो ताकि एक बैकग्राउंड सेट हो जाए। तो जो क्लासिकल जापान था ना, that existed till twelfth century, ग्यारह सौ पचासी एडी तक ही एग्जिस्ट करता है। और जो सबसे आखिरी डायनेस्टी थी that was हियान डायनेस्टी, और इनका शासन चलता है सात सौ चौरानवे एडी से ग्यारह सौ पचासी एडी तक। खास बात यह है कि इस पूरे क्लासिकल पीरियड में emperor was in the authority, राजा जो है वो अथॉरिटी में होता था, कोई फ्यूडल सिस्टम नहीं था। और जो कैपिटल थी वो क्योटो थी, ठीक है। अभी तक टोक्यो, टोक्यो को पहले एडो कहते थे, एडो अभी तक कैपिटल नहीं बनी, हालांकि एक बड़ा शहर ज़रूर था बट कैपिटल नहीं थी। होता क्या है, ग्यारह सौ पचासी एडी तक आते आते हियान राजा कमज़ोर पड़ने लग गया। और जब भी कोई राजा कमज़ोर पड़ेगा, हमने रोमन एम्पायर्स में भी देखा था, यूरोप में देखा है, इंडिया में देखा है कि जब भी राजा कमज़ोर पड़ता है तो उसके नोबल्स एंड उसके जो मिलिट्री कमांडर्स हैं वो आके उससे सत्ता हथियाने की कोशिश करते हैं। और यहीं से जो है फ्यूडल जापान की शुरुआत होती है, जिसको शोगुन पीरियड कहा जाता है। Shogun is not the name of any dynasty, ना ही ये किसी राजा का नाम है। शोगुन बेसिकली एक मिलिट्री टाइटल है। वहाँ के जो सबसे ऊपरी रैंक के जनरल होते हैं उनको शोगुन कहते थे, ठीक है। तो हुआ क्या, ग्यारह सौ पचासी में पहली बार कामाकुरा शोगुन्स ने उस समय के हियान राजा को हटा के सत्ता हथिया ली। एंड वहीं से जो है इस पूरे शोगुन पीरियड की शुरुआत हुई, जो ग्यारह सौ पचासी से लेके अट्ठारह सौ अड़सठ तक चलता। मतलब इस छः सौ सात सौ सालों तक कोई भी राजा अथॉरिटी में नहीं था। अलग अलग शोगुन्स आते हैं प्राइमरीली, जिसमें तीन फैमिली थी जिन्होंने अलग अलग टाइम पीरियड पे रूल किया। सबसे पहले कामाकुरा फैमिली, जिन्होंने इस शोगुनेट की शुरुआत की, शोगुनेट मतलब शोगुन पीरियड। उसके बाद आशिकागा फैमिली आती है, ये भी शोगुन्स थे, इन्होंने कामाकुरा को हटा के खुद सत्ता हथिया ली। इसके बाद तोकुगावा आते हैं। एंड इस चैप्टर में हम लोग तोकुगावा के बारे में पढ़ेंगे अच्छे से कि क्या क्या रिफॉर्म्स उनके ज़माने में हुए थे, क्योंकि they were the last shogunate.
शोगुन पीरियड में खास बात ये थी कि उन्होंने राजा को हटाया नहीं था, कंप्लीटली बेदखल नहीं किया था। राजा थे बट उनको नॉमिनल अथॉरिटी के तौर पर रखा था। उनको कैपिटल में नज़रबंद करके रख दिया गया कि आपके सारे एक्टिविटीज़ को हम लोग मॉनिटर करेंगे और सत्ता हम ही चलाएंगे। So the real authorities were shoguns and जो नॉमिनल अथॉरिटी थी वो राजा थी। अब शोगुन के ज़माने में होता क्या है, ये किसी भी फ्यूडल सिस्टम में होता है, चूँकि राजा तो रूल कर नहीं रहा है, फ्यूडल्स कर रहे हैं, और फ्यूडल्स को तो मासेस का सपोर्ट मिलेगा कैसे, वो राजा थोड़ी रहे हैं। तो फ्यूडल्स को अलग अलग लोगों की मदद लेनी पड़ती है सत्ता चलाने के लिए। जैसे आपने यूरोप में देखा था कि राजा को लॉर्ड की मदद लेनी पड़ती थी, लॉर्ड्स फिर मतलब जो बड़े ज़मींदार होते थे, एंड फिर वो जो लैंड ओनर्स थे वो नाइट्स पे डिपेंडेंट होते थे, और नाइट्स को जो था सपोर्ट लोकल पॉपुलेशन यानी कि पीजेंट्री वगैरह से मिलता था। ऐसे ही शोगुन्स दाइम्यूज़ की मदद लेते थे और दाइम्यूज़ का सपोर्ट मिलता था समुराइज़ का। तो इस तरीके से इस पूरे हायरार्किकल स्ट्रक्चर के थ्रू ये जो फ्यूडल सिस्टम है जापान का वो चलता था। तो अब ये लाजिम हो जाता है कि हम लोग इस फ्यूडल हायरार्की को एक बार देख लें। सबसे पहले आता है एम्पेरर, जो कि नॉमिनल हेड है, कोई काम नहीं इसका, केवल सिग्नेचर वगैरह करना और कुछ भी नहीं। जैसा आज के हमारे the president of India, honourable president of India का काम होता है नॉमिनल अथॉरिटी के तौर पे, वैसा ही उस समय शोगुन पीरियड में जापानीज एम्पेरर का था। उसके बाद शोगुन्स आते थे, they were the real head. उसके बाद आते थे daimyos. Daimyos were kind of, आप कह लो तो लैंडलॉर्ड्स जो किसी न किसी डोमेन के मालिक होते थे। डोमेन मतलब आप प्रोविंस कह सकते हैं। इस पूरे डोमेन में इनका बहुत इन्फ्लुएंस होता था, प्रभुत्व होता था, और यहाँ के सारे पीजेंट जो है इनकी ज़मीनों में काम कर रहे होते थे, और यहाँ के जितने भी वॉरियर्स हैं जिनको समुराइज कहते थे वो इनके खदमात में होते थे, इनकी सर्विसेज में होते थे। तो दाइम्योज के नीचे आपके समुराई आएगा, they are the warrior class. आपने जो भी जापानीज स्टोइसिज्म के बारे में पढ़ा होगा, ये सुना होगा, जापानीज डिसिप्लिन के बारे में सुना होगा, उसके सबसे स्टॉन्च रिफ्लेक्टर, उसके सबसे स्टॉन्चेस्ट रिफ्लेक्टर, मतलब इनके ऊपर गेम बनाया हुआ है, किताबें लिखी गई है कि किस तरीके से डिसिप्लिन होते थे, किस तरीके से इनका मोरल होता था। इसके नीचे आते थे peasantry, merchants and the slave. So this was the feudal hierarchy of Japan. Emperor का कोई भी काम नहीं है। Shoguns are in the real authority, इनको दाइम्यो से सपोर्ट मिलता है। और दाइम्योज मतलब आप जस्ट काइंड ऑफ समझ लें, जैसा कोई, जैसे कोई फेडरल गवर्नमेंट होती है तो सेंटर में राजा होता है, प्राइम मिनिस्टर होता है, और फिर बहुत सारे प्रोविंसेस होते हैं जिसमें चीफ मिनिस्टर होता है। तो डोमेन्स को आप प्रोविंसेस की तरह ट्रीट करें, और ये जो डाइम्योज है उन प्रोविंसेस के हेड हो गए। फिर इनको सपोर्ट मिलता है समुराइज का। समुराइज जो है दाइम्योज को सपोर्ट करते थे और इनडायरेक्टली शोगुन्स को करते थे, और फिर इनको पीजेंट्स और मर्केंट्स का सपोर्ट मिलता था। So peasants and merchants were in the lowest part of hierarchy. हुआ क्या, सोलहवीं शताब्दी तक आते आते ये जो फ्यूडल हायरार्की है इसमें बहुत समस्याएं आने लगी। सबसे पहली समस्या थी कि भाई वायलेंस नहीं रुक रहा था, हर जगह लड़ाइयाँ हो रही थी, क्योंकि राजा अथॉरिटी में नहीं है तो सब अपनी मनमानी करेंगे। उसके बाद पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं थी। और तीसरी जो प्रॉब्लम थी that was revenue sources, कि भाई अगर देश चलाना है तो प्रॉपर पैसा ही नहीं आ पा रहा। तो उस समय जो आशिकागा शोगुनेट थे उन्होंने कुछ चेंजेस किए जिससे आने वाले जितने भी शोगुन्स आए उनको बहुत मदद मिली, और कह लें तो एक मॉडर्न जापान का जो स्ट्रक्चर है ना वो इन चेंजेस पे बेस्ड आपको मिलेगा। सबसे पहला चेंज जो किया था सिक्सटीन सेंचुरी में आशिकागा शोगुनेट ने, उस ज़माने के जो शोगुन्स थे उन्होंने पीजेंट्री को डिसआर्म कर दिया, कहा कि आप जो हथियार रखते हैं ना, अब आप हथियार नहीं रख सकते, क्योंकि हथियार केवल समुराइज रखेंगे और कोई नहीं रखेगा। तो जब आप सिविलियंस के हाथों से हथियार छीन लेते हो तो वायलेंस वैसे ही रुक जाता है। अफगानिस्तान वगैरह में वायलेंस क्यों था इतना, क्योंकि सभी के पास ए के फोर्टी सेवन है। दूसरी जो चेंज उन्होंने की वो किया कि भाई दाइम्यूज़ को कहा, दाइम्यूज़ क्या करते थे ना, वो सेंट्रल कैपिटल में आके फसाद फैलाना शुरू करते थे। उनको कहा कि आप अपने कैपिटल में रहो और वहीं से आप रूल करो, आपको हम थोड़ी सी ऑटोनॉमी देते हैं ताकि आप अपने तरीके से अपने डोमेन्स में अधिकार जमा सको और उस पर हुकूमत कर सको। तो इससे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आई। अब ये बार बराबर जाके फसाद करेंगे नहीं सेंट्रल कैपिटल में। तीसरा जो चेंज उन्होंने किया दैट वाज कि लैंड सर्वे उन्होंने कर दिया। लैंड सर्वे करने से क्या हुआ, सबसे पहले पता चला कि हमारे पास कितनी कल्टीवेटेड लैंड है, कितना कल्टीवेबल लैंड है। तो इस प्रकार से जो लैंड टैक्स आगे चल के फ्यूचर में वो लगाया जाएगा। So these changes were made by the Ashikaga shogunate, जिन्होंने आगे आने वाले शोगुन्स की मदद की। एंड उसके बाद जब वापस से मोनार्की रिस्टोर होती है तो भी उसके ग्रोथ में एक फंडामेंटल कारण बना। So that was all about the political system of this feudal Japan. अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, तोकुगावा शोगुन्स के बारे में जानना शुरू करेंगे कि उनके ज़माने में क्या क्या डेवलपमेंट्स हुए। टिल देन अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लग रहा है, if you find the explanation beautiful, then make sure you hit the subscribe button and press the like button. आगे बढ़ते हैं, तोकुगावा शोगुन्स के बारे में जानना शुरू करते हैं। तोकुगावा शोगुन्स ने बेसिकली ढाई सौ सालों तक रूल किया, सोलह सौ तीन से लेकर अठारह सौ सड़सठ तक। इनके ज़माने में करीब करीब जापान में ढाई सौ डोमेन्स थी, मतलब ढाई सौ दाइम्योज में जो है कंट्री बटी हुई है। और इन्होंने दाइम्योज को कंट्रोल करने के लिए ना एक बहुत इंपॉर्टेंट तरकीब निकाली, बहुत इंटरेस्टिंग तरकीब थी। बेसिकली अब क्या हुआ, जब ये सोलहवीं शताब्दी में चेंज लाया गया और दाइम्योज को कहा गया कि आप अपने कैपिटल में ही रहो, वहीं से हुकूमत करो, तो अब दाइम्योज पे तो कोई मॉनिटर कर, कर नहीं सकता था कि वो अपने कैपिटल में क्या करते हैं। तो उन्होंने अपने कैपिटल में, अपने डोमेन्स में, जो इनका प्रोविंस काइंड ऑफ डोमेन होता था, उसमें अपनी आर्मी बड़ी करनी शुरू कर दी, ठीक है, और इन्फ्लुएंस बढ़ाना शुरू कर दिया, डोमेन्स को और ग्रो करना शुरू कर दिया, एक्सपैंड करना शुरू कर दिया। और ये भी चाहते थे कि हम भी जो है शोगुन बन जाए, क्योंकि शोगुन कोई राजा तो है नहीं कि उसी की फैमिली का, उसी की फैमिली से सारे शोगुन बनेंगे, जिसका भी जोर ज़्यादा होगा, जो भी ज़्यादा मजबूत होगा, पावरफुल होगा, वो शोगुन बन सकता है। So daimyos directly started challenging the power of shoguns, तो इनके ऊपर कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी था। तोकुगावा शोगुन्स ने क्या कहा, दाइम्योज को कहा कि आप अपने कैपिटल में अब तक रहते थे, अब आपको क्या करना है, साल के कुछ महीने हमारे कैपिटल यानी कि एडो में रहना। तोकुगावा शोगुन्स ने सबसे पहले अपनी कैपिटल बदल ली, क्योटो से एडो ले आए, और यही एडो जो है बाद में इसका नाम टोक्यो कर दिया जाता है। कहा कि आप अपनी फैमिली के साथ कुछ समय जो है साल का एडो में ज़रूर बिताएंगे। इससे क्या होता था कि जो शोगुन्स तोकुगावा शोगुन्स रूल कर रहे होते थे, उनको अगर हल्का सा भी ये महसूस हुआ कि किसी न किसी प्रकार के सस्पिशियस एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है कोई दाइम्यो, तो उसके परिवार को या उसे नज़रबंद कर लिया जाता। So that was how they exercised power over the daimyos. इसके अलावा उन्होंने दाइम्योज की मेजर सिटीज़ को कंट्रोल करना शुरू करा, उनके माइंस को कंट्रोल करना शुरू करा। सो वी कैन सी कि ये जो तोकुगावा शोगुन्स है, they were very authoritarian in nature. और जब ये अथॉरिटेरियन होते हैं, कोई भी हुकूमत अगर अथॉरिटेरियन है, आप कोरिया के केस में भी देखोगे, चाइना के केस में भी देखोगे, तो वहाँ पे ना डेवलपमेंट का स्कोप भी होता है, क्योंकि अब सारा पावर जो है एक ही आदमी के पास एक्यूमुलेटेड है, तो वो अगर चाहे तो इसको बिगाड़ भी सकता है और चाहे तो इसको सुधार भी सकता है। तो तोकुगावा शोगुन्स ने कुछ डेवलपमेंट करनी शुरू की, जिसको हम लोग देखते हैं आगे।
सबसे पहला जो डेवलपमेंट किया that was urbanisation, शहरीकरण। बहुत सारे लोगों को लगता है कि अर्बनाइजेशन यूरोप में बहुत अच्छा हो रहा था, बट अगर Japan की बात करें तो by 1650 Edo became the most populated city in the world. पूरे दुनिया में सबसे जो पॉपुलेटेड शहर था वो एडो था। एंड अगर ये पॉपुलेटेड है तो ऑब्वियसली यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ भी ज़्यादा होंगी, लोगों के लिए रिसोर्सेज भी ज़्यादा होंगे। एडो के अलावा अगर बात करें Japan में दो और बड़े शहर थे, क्योटो एंड ओसाका, एंड करीब छः ऐसे शहर थे जिनकी आबादी पचास हज़ार से ज़्यादा थी। अगर इसको हम लोग यूरोपियन कंट्रीज़ से कंपेयर करके देखें तो इसी सत्रहवीं शताब्दी तक जितनी भी यूरोपियन कंट्रीज़ थी उनमें से किसी भी कंट्री के पास एक या दो ही ऐसे शहर होते थे जिनकी आबादी पचास हज़ार से ज़्यादा होती थी। सो, अगर अर्बनाइजेशन की बात करें तो Japan was way ahead of any other European country. अब जब शहरीकरण होता है तो आपके कुछ फाइनेंशियल चेंज भी आते हैं, इकॉनमी में भी बदलाव आता है। सबसे पहला जो बदलाव आता है वो ये आता है कि आपको मनी इकॉनमी बनानी पड़ती है। अब जब तादाद बढ़ रहा है तो आप कितना ही बार्टर सिस्टम कर पाओगे, तो मनी इकॉनमी बन गई। तो ये जो शहर थे वहाँ पे मनी का व्यवहार शुरू हो गया। मनी का जब व्यवहार शुरू होता है तो फिर फाइनेंशियल और क्रेडिट सिस्टम बनते हैं, एक कह लें तो इनफॉर्मल बैंकिंग सिस्टम भी इमर्ज हुआ। इसके अलावा Tokugawa Shoguns ना बहुत कंजर्वेटिव नेचर के थे। अगर ट्रेड की बात करें तो वो ज़्यादा इम्पोर्ट करना नहीं चाहते थे, ट्रेड डेफिसिट नहीं चाहते थे। उन्होंने देखा कि भाई जापानीज़ जो है इंडिया से, यूरोप से बहुत टेक्सटाइल्स मंगाते हैं, तो इससे हमारा इंपोर्ट बहुत बढ़ जाता है, ट्रेड डेफिसिट हो रहा है, और जो हमारे बुलियंस हैं, मतलब हमारी जो करेंसी है वो बाहर जा रही है, बाहर से कुछ नहीं आ रहा। इन्होंने क्या करा, निशिजिन में एक सिल्क इंडस्ट्री लगा दी। निशिजिन बेसिकली एक छोटा सा टाउन था क्योटो के पास। वहाँ पे कहा कि ऐसे सिल्क प्रोड्यूस करो जिससे हमारी तो कंजम्पशन हो ही जाए, हम बाहर भी इसको भेज सकें। और धीरे धीरे निशिजिन की जो सिल्क इंडस्ट्री वो बड़ी होती गई और निशिजिन के जो सिल्क्स हैं वो पूरे दुनिया में पॉपुलर हो गए क्वालिटी के कारण। इसके अलावा एक बहुत इंटरेस्टिंग चेंज यहाँ पे ये भी आया कि Japan में जो सबसे मोस्ट कंज्यूम्ड कमोडिटी थी that was the rice. Rice चूँकि सबसे मोस्ट कंज्यूम्ड कमोडिटी है तो उसके प्राइस में भी फ्लक्चुएशन होगा because of the demand and supply. इसके कारण से लोगों को बहुत परेशानी झेलनी पड़ती थी। तो इंटरेस्टिंगली उस ज़माने में राइस का एक स्टॉक मार्केट खोला गया जिसका नाम था Dojima rice exchange. Dojima was the place and ये जो राइस एक्सचेंज था ना वो कुछ इस तरीके से काम करता था। राइस सबसे ज़्यादा कंज्यूम किया जाता है, Japan का एक प्राइमरी फूड है। तो जैसे मान लेते हैं आज की डेट में राइस का जो प्राइस है वो है आठ सौ पचास रुपये किलो, ठीक है, या आठ सौ पचास रुपये एक क्विंटल, ठीक है। तो अगर आपने राइस की दस क्विंटल की बुकिंग आज कर ली है और डिलीवरी आज आज से आप दो महीने बाद या तीन महीने बाद भी लोगे तो भी आपको आठ सौ पचास रुपये क्विंटल के हिसाब से ही रेट मिलेगा, चाहे इससे कम हुआ हो या इससे ज़्यादा हुआ हो, फ़र्क नहीं पड़ता है। इससे क्या हुआ कि प्राइस फ्लक्चुएशन के कारण जो लोगों को दिक्कत होती थी इस कमोडिटी को कंज्यूम करने में, उस प्रॉब्लम को सॉल्व किया गया। So this was very interesting concept by the way. जो जिस कमोडिटी मार्केट में आज इतना वॉल्यूम है और इतना ट्रेड होता है, इसकी शुरुआत Japan ने आज से तीन सौ साल पहले ही कर दी थी। उसके बाद बात करें Japan में कुछ कल्चरल डेवलपमेंट भी हुई, क्योंकि अब लोगों के हाथ में पैसा आ रहा था। तो जब भी पैसा आता है, अपने इकोनॉमिक्स में पढ़ा भी होगा कि आपके ना चॉइसेस बढ़ जाते हैं। जब चॉइसेस बढ़ने लग गए तो लोगों ने सेव करना शुरू करा एंड उस सेविंग से यहाँ के आर्ट को, यहाँ के थिएटर को, यहाँ के कल्चर को पैटर्नाइज करना शुरू करा। लेखकों की किताबें बिकने लग गई, कवियों को बुलाया जाने लगा, मुशायरे होने लगे। तो इस कारण से क्या हुआ, जो राइटर्स एंड पोइट्स थे they now could earn living by the writing. उनको अब कुछ और करने की ज़रूरत नहीं थी, वो किताबें लिखते थे कमाते थे, वो कविताएँ लिखते थे कमाते थे।
और इवन एडो में तो ये हाल था, इतनी ज़्यादा रीडिंग को लेकर अवेयरनेस फैल चुकी थी कि लोग जो है अब किताबों को रेंट पे भी ले सकते थे। एडो में कहा गया था कि आप जितने में एक कटोरी नूडल खाओगे उतने में आप कोई किताब रेंट पे ले सकते हो, उसको पढ़ सकते हो। और जब लोग पढ़ना शुरू करते हैं अपनी हिस्ट्री को, अपने लिटरेचर को, तो अवेयरनेस आती है, कॉन्शियसनेस डेवलप होता है और इसी कारण से जो है इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट भी हुआ जापान में। जिसमें सबसे पहले तो उन्होंने ये किया, जब उन्होंने अपने पुराने लिटरेचर को पढ़ना शुरू करा, then they started questioning कि अभी जो मॉडर्न Japan की बात करें एटीन सेंचुरी की, तो उस टाइम उन्होंने देखा कि हमारे कल्चर में चाइनीज़ इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा हो चुका है और हमें ऐसा लगता है कि हमने सारी चीज़ें जो है चाइना से अडॉप्ट की है। जब उन्होंने पुराने लिटरेचर को पढ़ा तो उन्हें पता चला कि नहीं, हम पहले जापानीज़ हैं, बाद में हम चाइनीज़ हैं। हमारा जो एसेंस है जापानीज़ कल्चर का वो समय समय से हमने भुला दिया है। एंड ये चीज़ें जब हम लिटरेचर पढ़ रहा है तो हमें पता चला है कि नहीं, यहाँ से सात सौ, आठ सौ साल, हज़ार साल पहले हमारा जापानीज़ कल्चर जिंदा था। सो दिस हैपेंड because कि लोगों ने इन चीज़ों को पढ़ना शुरू कर दिया। Found that essence of being Japanese can be found before the contact with China. जब हम लोग चाइना के कॉन्टैक्ट में नहीं भी थे तब भी हमारा कल्चर बहुत फल फूल रहा था। और इसका एक एग्जाम्पल आप देखिए, एक कहानी थी टेल ऑफ केंजी करके, जिसमें जो टेल ऑफ केंजी है that has been written by a writer named Mura Murasaki Shikibu. ये एक फीमेल राइटर थी, बहुत अच्छी लेखिका। इन्होंने जो है बेसिकली प्रिंस गेंजी था हेयान डायनेस्टी का, उसके रोमांटिक लाइफ, उसके लव लाइफ और जो पूरा एरिस्टोक्रेटिक इन्वायरमेंट था उस कोर्ट में, हेयान कोर्ट में, उसके बारे में बताया। इससे लोगों को जापानीज़ कल्चर के बारे में पता चला, क्योंकि देखो वो पढ़ ही नहीं रहे थे उस टाइम में, कोई विकीपीडिया भी नहीं था, इंटरनेट वगैरह था नहीं। तो आप जब तक किताब नहीं पढ़ेंगे तब तक आपको ना तो इतिहास के बारे में पता चलेगा, नहीं आपको अपने कल्चर के बारे में पता चलेगा। और जब इनको पता चलने लगा तो started questioning the degree of Chinese influence कि हमारे यहाँ इतना चाइनीज़ इन्फ्लुएंस आया कहाँ से। सो Tokugawa शोगुन्स के ज़माने में आप देख सकते हैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुए, कल्चरल डेवलपमेंट हुए, उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स भी करने की कोशिश की, डाइम्यूज को कंट्रोल किया, थोड़े से अथॉरिटेरियन भी थे, और साथ ही साथ जो सबसे बड़ी चीज़ हुई कि अवेयरनेस फैली, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट हुआ। तो आखिर ऐसा क्या था कि ये जो शोगुनेट था, Tokugawa शोगुनेट, जो कि इतना अच्छा चल रहा था, उसको हटा के वापस से जो है मोनार्की रिस्टोर करी जाती है। इसको देखते हैं अगले स्लाइड में। Till then if you are liking the explanation don't forget to hit the subscribe button, please subscribe. Now जो ये मोनार्की रिस्टोर होती है, इस फेनोमेनन को नाम दिया जाता है the Meiji restoration, क्योंकि जो राजा थे जिनको गद्दी पे बिठाया जाता उनका नाम था मेजी। इस मेजी रिस्टोरेशन को जानने के लिए आपको दो इवेंट्स को समझना पड़ेगा। सबसे पहला the arrival of Perry. Perry कोई और नहीं है, Perry is basically a USA commander जिसको यूएसए ने भेजा था 1853 में। कमांडर पेरी को ये जिम्मेदारी दी गई थी कि आप Japan जाएं और वहाँ से एक ट्रेड परमिट लेके आएँ और हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशन स्थापित करें Japan के साथ। इससे पहले टू बी नोटेड, Japan ने, चूंकि हमने आपको कहा था कि Tokugawa शोगुनेट बहुत कंजर्वेटिव नेचर के थे, वो बाहरी देशों से उतना संपर्क नहीं रखना चाहते थे, तो उन्होंने सारी यूरोपियन कंट्रीज़ को कहा था कि आपसे हम ट्रेड नहीं करेंगे, हमारे साथ कोई आपका डिप्लोमेटिक रिलेशन भी नहीं रहेगा, एक्सेप्ट हॉलैंड। हॉलैंड को ही केवल इजाज़त थी कि आप हमारे साथ ट्रेड कर सकते हैं, उनका ही डिप्लोमेटिक मिशन Japan में था। अठारह सौ तिरपन में प्रपोजल जाता है यूएसए की तरफ से, और कारण यही था बेसिकली इस प्रपोजल का, क्योंकि ये जो Japan की लोकेशन है ये बहुत प्राइम लोकेशन है। एक तो ये चाइना के नज़दीक है, इससे क्या होगा, यूएसए को फ़ायदा होगा चाइना के साथ ट्रेड में, और भी यूरोपियन कंट्रीज़ को फ़ायदा होगा चाइना के साथ ट्रेड में, क्योंकि यूएसए सभी का एलाई था।
दूसरा फ़ायदा ये होगा, यूएसए के बहुत सारे जहाज़ ना पैसिफिक के थ्रू एशिया जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया जाते हैं, तो उनको एक रिफ्यूलिंग की जगह मिल जाएगी जापान के किसी आइलैंड में। That was a purpose. अभी तक तोकुगावा शोगुन्स बहुत कंजर्वेटिव थे, बट उस समय के जो तोकुगावा शोगुन थे उन्होंने लालच में आके अठारह सौ चौवन में इस ट्रीटी पे सिग्नेचर कर दिया कि ठीक है, हम आपके साथ ट्रेड रिलेशन रखेंगे। अब जब ये चीज़ हुई तो पूरे देश में एक डिससेटिस्फैक्शन की लहर दौड़ जाती है और अल्टीमेटली शोगुन्स को हटाया जाता है। कहानी ये थी कि जो समुराइज थे, नोबेल्स थे, उन्होंने ऐसा पोर्ट्रे किया जनता के सामने शोगुन्स को कि इन्होंने तो आपके देश का सौदा कर दिया है, they have basically sold the country. और इसके बाद जापान की जनता एकजुट होती है, अलग अलग समुराई नोबेल्स जो कि इस लालसा में थे कि ये हटेंगे तो हम पावर में आएंगे, तो उनके नेतृत्व में एक मूवमेंट हुआ जिसको बोशिन वॉर कहा जाता है, एंड अल्टीमेटली शोगुन्स को हटा दिया गया। अब शोगुन्स को हटाया गया तो उस समय जो नॉमिनल अथॉरिटी थी राजा की, उनको फिर रियल हेड बनाया जाता है। उस समय मेजी थे, Meiji became the king and he was back to the power. सबसे पहला चेंज जो मेजी गवर्नमेंट ने किया वो ये किया कि उन्होंने अपने कैपिटल का नाम बदल दिया। एडो का नाम पड़ जाता Tokyo, that means the eastern capital, और उसके बाद से टोक्यो ही जापान के कैपिटल है। अब जब मेजी गवर्नमेंट आ चुकी है ना, तो मेजी गवर्नमेंट के सामने सबसे बड़ा जो डर है that is the fear of colonialism, क्योंकि वो ना अभी यूएसए के अलाई है एंड उन्होंने देखा है कि जो यूरोपियन पावर है इंक्लूडिंग यूएसए, ये सारे बहुत एक्सप्लॉयटेटिव हैं, प्रीडेटरी नेचर के, जब भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी हमें खा जाएंगे। और इसका सीधा सीधा एग्जाम्पल इन्होंने देखा था ब्रिटिश कॉलोनिज्म का, कि कैसे इन्होंने इंडिया पे चढ़ाई की है, कैसे इन्होंने चाइना को तबाह कर दिया। तो जो वहाँ के लोग थे ये बहुत डरे हुए थे कि कहीं हमें भी ये अपनी कॉलोनी ना बना ले। इसको लेके अलग अलग मत थे अलग अलग ग्रुप ऑफ इंटेलेक्चुअल्स के कि हमें यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ इंक्लूडिंग यूएसए किस प्रकार के संबंध रखने चाहिए। कुछ लोग ये मानते थे कि हमें यूरोपियन आइडियाज़ को सीखना चाहिए, उसे इग्नोर नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से यूरोप को इतनी तरक्की मिली है, उन्होंने इतने अपने कॉलोनीज़ बनाए हैं, इंडिया जैसी कंट्री को झुका दिया, चाइना जैसी कंट्री को झुका दिया। हम देखेंगे आगे कैसे चाइना को बिना कॉलोनाइज किए हुए इसको मार देते। कुछ तबका ऐसा था, वो कहता था कि हमें यूरोपियन टेक्नोलॉजी सीखनी है, बट हमें यूरोपियंस को एक्सक्लूड कर देना है, हमें उनके साथ कोई संबंध नहीं रखना। हम करेंगे क्या, हम अपने स्टूडेंट्स को उनके यहाँ भेजेंगे पढ़ने के लिए, हम अपने टेक्नीशियंस को उनके यहाँ भेजेंगे ट्रेन होने के लिए, और फिर वो वहाँ से अपने आइडियाज़ और टेक्नोलॉजीज़ ला के यहाँ पे इम्प्लीमेंट करेंगे। फिर एक तबका ऐसा था जो कहता था कि एक लिमिटेड ओपनिंग होनी चाहिए, हमें सारे देशों के साथ संबंध नहीं रखने चाहिए, कुछ ऐसे देश जो लॉयल हैं, जो मोरली अच्छे हैं, उनके साथ ही संबंध रखे, बाकी यूरोपियन पावर्स के लिए हमारे दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो जाए। इन डर के बीच जो मेजी गवर्नमेंट थी उन्होंने एक पॉलिसी लॉन्च की जिसको एक स्लोगन के साथ लॉन्च किया जिसका नाम था फुकोकू क्योहे। बेसिकली जो पॉलिसी थी इस स्लोगन का सबसे पहले मतलब समझते हैं। This slogan literally mean rich country and the strong army. Meiji government को पता था कि जब तक हमारी आर्मी मजबूत नहीं रहेगी और हमारी कंट्री एंड इकोनॉमी रिच नहीं रहेगी, तब तक हमें हमारे ऊपर ये जो उपनिवेशवाद का डर है वो हमेशा बना ही रहेगा। तो सबसे पहले जो हमें काम करना है, आर्मी को मजबूत करना है और कंट्री के रेवेन्यू सोर्सेज बढ़ाने ताकि हमें दूसरे पर डिपेंडेंट ना रहना पड़े। इसके साथ ही जो इंटेलेक्चुअल्स थे मेजी गवर्नमेंट ने, उन्होंने इस बात पे भी जोर दिया कि हमें जापान के लोगों में एक राष्ट्रवाद की भावना फैलानी पड़ेगी।
तभी हम लोग किसी भी कॉलोनियल पावर के खिलाफ लड़ पाएंगे, संघर्ष कर पाएंगे। ये चीज़ आप इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में भी देखोगे, यही चीज़ आप चाइना के कॉन्टेक्स्ट में भी देखोगे। जब इंडिया को गुलाम बनाया गया तो जो सबसे पहली चीज़ हुई थी इस पूरे नेशनलिस्टिक मूवमेंट से बहुत पहले, बंगाल के रिफॉर्मर्स ने अपनी कविताओं के ज़रिए, अपनी कहानियों के ज़रिए राष्ट्रवाद फैलाना शुरू करा था, चाहे वो बंकिम चंद्र चैटर्जी हो, चाहे वो राजा राम मोहन राय हो, क्योंकि जब तक यहाँ के लोग एक राष्ट्र का हिस्सा अपने आप को नहीं मानेंगे तब तक वो ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ेंगे कैसे। यही चीज़ चाइना में भी होती है और यही चीज़ जो है जापान भी इंप्लीमेंट करने की कोशिश करता है। नेशनहुड फैलाना, कंट्री को मजबूत बनाना, और इसके साथ ही उनको ये भी पता था कि हमें एम्पेरर को भी मजबूत बनाना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया में उन्होंने देखा था कि कोई एक सेंट्रल अथॉरिटी नहीं थी, इसलिए यूरोपियन पावर्स ने इसका पूरा बंदरबाट कर दिया। जब तक औरंगजेब था तब तक किसी की हिम्मत नहीं हुई, उसके बाद जैसी ही अथॉरिटी कमज़ोर पड़ती है ये आके टेक ओवर कर जाते हैं। तो सबसे पहले जो उन्होंने किया, एम्पेरर को मजबूत किया। एक एम्पेरर सिस्टम लाया गया जिसमें कहा गया कि emperor will be the supreme power और उसके साथ ब्यूरोक्रेसी और मिलिट्री जो है वो मिलकर काम करेंगे। एम्पेरर को एक रेवरेंस की दृष्टि से देखा जाने लगा कि ये जो है ये भगवान है, ये सन गॉडेस का डिसेंडेंट है, वंशज है। एम्पेरर जो है उसको एक वेस्टर्नाइजेशन का लीडर बनाया गया। अब यहाँ पे समझो किस तरीके से जापानीज़ अपना ना साइकोलॉजिकल गेम खेलना। जापानीज़ ने कहा था कि भाई हमें वेस्टर्नाइजेशन करना है और हमें वेस्टर्न आइडियाज़ अपने लोगों को सिखाने हैं क्योंकि ये बहुत फ्रूटफुल है। अब लोग वेस्टर्न आइडियाज़ को वेस्टर्न पावर से सीखें या वेस्टर्न लीडर से सीखें तो होगा क्या कि वो उनसे प्रभावित हो जाएंगे और कल को अगर वेस्टर्न पावर्स हम पे इन्वेड करती है तो फिर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा। इस कारण से एम्पेरर को ही लीडर ऑफ वेस्टर्नाइजेशन बना दिया गया। इसका मतलब ये हुआ कि एम्पेरर के जो बर्थडेज थे उनको नेशनल हॉलीडे बना दिया गया। एम्पेरर जो कपड़े पहनता था, खास तौर पे जो मिलिट्री यूनिफॉर्म होता था, वो वेस्टर्न स्टाइल के होते थे। तो मतलब यहाँ के लोग वेस्टर्नाइजेशन सीख रहे हैं, पश्चिमीकरण अडॉप्ट कर रहे हैं, बट वो अपने एम्पेरर से के ज़रिए सीख रहे हैं। तो उनके लिए जो वेस्टर्नाइजेशन का हीरो है वो उनका एम्पेरर है, वो कहीं और का फ्रांस का एम्पेरर नहीं है या ब्रिटेन की महारानी नहीं है। इससे क्या हुआ कि यहाँ के लोग वेस्टर्नाइज भी हुए और साथ ही साथ जापान के प्रति लॉयल भी रहते हैं। So that was the emperor system and how they westernize their population. इसके बाद इन्होंने रिफॉर्म्स करने शुरू किए। सबसे पहला काम जो इन्होंने किया वो किया कि भाई हमें एजुकेशनल सेक्टर में रिफॉर्म करना है, हमें कंट्री मजबूत बनानी है, हमें आर्मी मजबूत बनानी है, बट अपने लोगों को पढ़ाना लिखाना भी है, नहीं तो ये ऐसे ही गुलाम बन जाएंगे। जब तक पॉपुलेशन आपकी अनपढ़ रहेगी तब तक आप गुलाम गुलामी के डर के अंदर ही जियोगे। एजुकेशनल रिफॉर्म में जो पूरी की पूरी स्कूल सिस्टम है उसको बदल दिया गया। एटीन सेवेंटीज़ से नया स्कूल सिस्टम लाया गया जिसमें 1872 में कंपलसरी कर दिया गया कि सारे बच्चे और बच्चियां जो है वो स्कूल जाएंगे ही जाएंगे। और ये इतना काम करता है कि ऑलमोस्ट तीस चालीस साल के अंदर it became universal, मतलब जापान में कोई बच्चा बचा ही नहीं था जो स्कूल नहीं जाता था। कारण ये था कि एक तो पॉलिसी ऐसी लाई गई और उसके बाद ट्यूशन फीस बहुत मिनिमल कर दी गई, हर कोई अफोर्ड कर सकता। तो जिस चीज़ की अभी इंडियन गवर्नमेंट टारगेट कर रही है कि हमें स्कूल में हंड्रेड परसेंट इनरोलमेंट रेट चाहिए, ठीक है, वो चीज़ जापान ने सौ साल पहले इंप्लीमेंट कर दी है।
इसके बाद जो करिकुलम था initially that was based on the western model, लेकिन जो करिकुलम था इसको जो जापान की मिनिस्ट्री है मेजी गवर्नमेंट की क्लोजली मॉनिटर करती थी। उन्होंने देखा कि हमारे लोग वेस्टर्न आइडियाज़ तो सीख रहे हैं बट साथ ही साथ हमारी हिस्ट्री को इग्नोर कर रहे हैं, वो पढ़ाई नहीं जाती, जापानीज़ मॉडल्स नहीं पढ़ाए जाते। तो इन्होंने क्या किया, जापानीज़ हिस्ट्री को इनकलकेट किया अपने करिकुलम में, जापानीज़ कल्चर को एम्फेसाइज किया और साथ ही साथ मोरल कंडक्ट इनरिच करने पे जोर दिया कि हमें मोरल कंडक्ट सिखाना चाहिए बच्चे को। और इसका फ़ायदा आप देखोगे जब जापान जब जब गिरा है, चाहे अब बात करें वर्ल्ड वॉर सेकेंड की, चाहे आप बात करें अभी जो सुनामी आई थी अर्थक्वेक के बाद 2011 में, उसमें तो जापान पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका था। इमेजिन करें एक देश ऐसा जो इतना मॉडर्न है, उसमें तीन चार दिनों के लिए बिजली ही गायब हो जाती है। न्यूक्लियर रिएक्टर उनका फेल कर गया तो वहाँ पे विस्फोट हो गया था और पूरा जो उनका सिस्टम है बिजली का वो ख़त्म हो गया। इसके बाद उन्होंने उसको रिक्रिएट करना शुरू करा, अपना अपनी डिपेंडेंसी हटाई न्यूक्लियर पावर से, उसको रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ शिफ्ट किया। तो ये सारी चीज़ें तब पॉसिबल है जब जापान का जो मोरल कंडक्ट है ना, जो एथिक्स है ना, वो बहुत हाई है। और इसको आप देखेंगे जब मैं बताऊंगा वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद कैसे इन्होंने अपने देश को रिक्रिएट किया है तो पता चलेगा। साथ ही साथ एजुकेशन रिफॉर्म में उन्होंने ये भी किया कि अपने लैंग्वेज को बहुत सिंपल कर दिया। पहले जो अल्फ़ाबेट होते थे ना वो सब लोग नहीं सीख सकते थे, अब इन्होंने दो नए अल्फ़ाबेट लाए, हिरागना और कताकना। ये अल्फ़ाबेट में क्या है ना, फोनेटिक्स का व्यवहार ज़्यादा था। फोनेटिक्स मतलब जैसे कोई नाम है तनुश्री, ठीक है, तो इसमें अगर आप देखोगे तो त, न और श्र, ये तीनों जो हैं ये आपके अक्षर हैं, और ये जो ह्रस्वकार है और ये जो दीर्घकार है ये आपका फोनेटिक्स है। तो इन्होंने फोनेटिक्स की संख्या बढ़ा दी। इससे क्या हुआ, फोनेटिक्स सीखना आसान है किसी भी नॉर्मल आदमी के लिए। तो अब अल्फ़ाबेट बहुत सारे लोग सीख सकते थे, यानी कि साक्षरता बढ़ गई, ठीक है, जो लिटरेसी रेट है वो बढ़ गया। पहले एलीट ही ये सब जानते थे, अब एलीट से वर्किंग क्लास पे आया, फिर बहुत जो पॉवर्टी वाले लोग थे वो भी अब साक्षर हो रहे थे। इसके बाद उन्होंने मिलिट्री रिफॉर्म करना शुरू करा। मिलिट्री को मजबूत बनाने के लिए एक मॉडर्न मिलिट्री फोर्स डेवलप करनी ज़रूरी थी। इन्होंने कहा कि देश के जितने भी 20 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चे हैं उन सब के लिए मिलिट्री सर्विस कंपलसरी कर दो। एक कॉन्स्क्रिप्शन मिलिट्री इसको कहते हैं कि जब मिलिट्री सर्विस किसी खास पीरियड के लिए कंपलसरी हो जाती है, that is the conspiration, that is the conscription military. तो इस तरीके से मिलिट्री को इन्होंने मॉडर्नाइज किया। इसके बाद कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स किए। इसमें सबसे पहले इन्होंने किया कि जो पुराने डोमेन्स थे उनकी बाउंड्रीज बदल दी, नए डोमेन्स, नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट सेटअप किए, और ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स थी ये अलग अलग जिम्मेदारी संभालती थी। पहला काम ये था कि भाई आप लोकल स्कूल्स इंप्रूव करो, उसके संचालन में उसको पूरा देखो, उसके बाद हेल्थ फैसिलिटीज़ पे ध्यान दो, उसको अच्छे अच्छा करो। एंड तीसरी चीज़ जो है कि आप मिलिट्री रिक्रूटमेंट्स करो, आपके एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट से जितने भी बीस साल से ज़्यादा उम्र के बच्चे हैं, मेक श्योर कि वो सभी लोग जो है वो आर्मी में कुछ पीरियड के लिए सर्व ज़रूर करें। इसके बाद इन्होंने मिलिट्री और ब्यूरोक्रेसी को एम्पेरर के डायरेक्ट कमांड में डाल दिया, क्योंकि जापान को ये पता था कि कल को डेमोक्रेसी के लिए आवाज़ उठेगी, लोग कहेंगे कि पार्लियामेंट बनाओ, क्योंकि ये मॉडर्न आइडिया जो है बहुत पॉपुलर हो रहा था डेमोक्रेसी का, पार्लियामेंट का। इवन तो एम्पेररशिप रहेगी ही, मोनार्की रहेगी, बट पार्लियामेंट रहेगा जैसा ब्रिटेन में था। तो इन्होंने क्या करा कि अगर पार्लियामेंट बनेगा तो फिर मिलिट्री और ब्यूरोक्रेसी जो वो पार्लियामेंट के अंदर आ जाएगी, फिर एम्पेरर कमज़ोर पड़ जाएगा। इन्होंने एम्पेरर के अंदर इन दोनों को डाल दिया। इसका मतलब ये हुआ कि पार्लियामेंट अगर चाहे भी, संविधान अगर चाहे भी, तो इन दोनों के ऊपर दबाव नहीं डाल सकते, क्योंकि ये दोनों डायरेक्ट कमांड में आते हैं एम्पेरर के, एंड एम्पेरर हमेशा पार्लियामेंट और संविधान के ऊपर ही रहेगा। इस प्रकार का उनका पार्लियामेंट था।
एंड एक लीगल सिस्टम भी क्रिएट किया गया, क्योंकि अब जब मेजी सत्ता में इतना रिफॉर्म हो रहा था, इतने कॉन्फिडेंट थे वो, तो उनको लग रहा था कि भाई हमें ही कंटिन्यू करना चाहिए, हम किसी और को सत्ता क्यों दें। तो उन्होंने पॉलिटिकल ग्रुपिंग्स को रेगुलेट करना शुरू करा, सेंसरशिप लगाई छापने वापने पे, जर्नलिज्म पे। फिर जो मीटिंग्स थी उनको मॉनिटर किया जाने लगा। कहीं भी कोई मीटिंग होती थी तो उसको प्रॉपर मॉनिटर किया जाता था कि कहीं कुछ ऐसा तो नहीं किया जा रहा है जो मेजी गवर्नमेंट के खिलाफ हो या सेडिशन के केस में आ जाए। अब एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स के बाद कुछ संवैधानिक बदलाव भी किए गए, जिसमें सबसे पहले एक संविधान लागू किया गया। बहुत प्रेशर था मेजी गवर्नमेंट के ऊपर कि एक संविधान लाओ, तो 1889 में फाइनली इन्होंने एक संविधान इनैक्ट किया। इस संविधान के साथ एक पार्लियामेंट भी क्रिएट किया गया, जिसको डाइट कहते हैं, क्योंकि ये जर्मन वर्ड है फॉर द पार्लियामेंट। इस डाइट को एक लिमिटेड पावर दी गई, क्योंकि ये जो डाइट है इसमें जो पहले तो मेंबर जो चुन के आते थे वही लिमिटेड फ्रेंचाइज मॉडल पे चुन के आते थे। लिमिटेड फ्रेंचाइज मतलब सारे लोग इन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लिए वोट नहीं दे सकते थे, ठीक है, एक लिमिटेड तबका होता था जो ही वोट देता था। तो ये मकसद ये था कि लोगों की जो डिमांड है पार्लियामेंट बनाने की और संविधान बनाने की, ये भी पूरी हो जाए और पार्लियामेंट को हम इतनी ताकत भी ना दें जिससे वो कल को एम्पेरर अगर कोई फैसला लेता है उसको चैलेंज कर सके या किसी भी प्रकार से मिलिट्री या ब्यूरोक्रेसी पे कोई दबाव बना सके। So that was a purpose basically. अब हम ये देखते हैं कि जो भी इन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव, कॉन्स्टिट्यूशनल या मिलिट्री रिफॉर्म्स किए, इसके इम्पैक्ट क्या पड़ते हैं। तो बेसिकली जो इम्पैक्ट है उनको दो तरीकों से देख सकते हैं, एक तो पॉजिटिव इम्पैक्ट और दूसरा नेगेटिव इम्पैक्ट। पॉजिटिव इम्पैक्ट में ये हुआ कि जापान इंपीरियलिस्टिक हो गया, अब एम्पेरर को रोकने वाला कोई नहीं था, तो एम्पेरर भी, जैसा हमने कहा था ना कि अब जो जापान का डर है कॉलोनिज्म का, वो तो हट गया। अब इस डर की जगह ले लेगा जापान की सनक कि हमें भी ब्रिटेन की तरह इंपीरियलिस्टिक बनना, हमें भी कॉलोनीज बनानी है। तो इन्होंने धड़ाक धड़ाक अपनी कॉलोनीज बनानी शुरू की, क्योंकि मिलिट्री जो है एम्पेरर के कमांड में, इस पर किसी भी प्रकार का दबाव कोई नहीं डाल सकता है। और इसी सिलसिले में इन्होंने चाइना और रशिया को भी हराया, which was big deal. Russia बहुत बड़ी पावर थी, चाइना एक बहुत सेंट्रलाइज अथॉरिटी थी, इनको हराना किसी भी देश के लिए ख्वाब ही होता था। और जापान जितने छोटे देश के लिए जो यहाँ से यहाँ तक आया, उनके लिए तो ये बियॉन्ड द ड्रीम है। इसके अलावा कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ते हैं। सबसे पहला जिसमें है कि एग्रेसिव मिलिट्री पॉलिसीज़ के कारण इनको अपोजिशन का सामना करना पड़ता है, क्योंकि ये जो लोग हैं ये अपने स्कूल्स में वेस्टर्न आइडियाज़ पढ़ रहे हैं, जिनमें लिबरलिज्म ये पढ़ते हैं, जिनमें ये इंडिविजुअल राइट्स के बारे में पढ़ते हैं। और जब ये देखेंगे कि इनके इंडिविजुअल राइट्स का हनन हो रहा है और वो हनन करके जो गवर्नमेंट अपने मर्जी से एक्सपेंशन कर रही है, तो अपोजिशन तो करेगी ही करेगी। तो लोगों का अपोजिशन झेलना पड़ा। और जहाँ भी डेमोक्रेसी की डिमांड होती थी कि भाई आप पार्लियामेंट को और एम्पावर करो, कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव करो, तो इन सबको दबा दिया जाता था, इनको क्रश कर दिया जाता था। इसके साथ ही कुछ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स भी होते हैं जो कि ऑब्वियसली ज़रूरी है। तो जिसमें सबसे पहले तो एग्रीकल्चरल टैक्स लगाया गया। यहाँ पे आप देखेंगे सोलहवीं शताब्दी में जो बदलाव किए गए थे, जिसमें लैंड सर्वे कराया गया था, उसका बहुत बड़ा रोल था। इसके साथ ही जापान की जो पहली रेलवे लाइन है from the Tokyo to port of Yokohama, वो बनाई गई 1870 से बहत्तर के बीच। रेलवे लाने में थोड़ा सा मांगे आठ दस साल इनसे।
इसके बाद इन्होंने टेक्सटाइल मशीनरी इंपोर्ट करनी शुरू की यूरोप से, अपने टेक्नीशियंस को बोला कि ये टेक्नोलॉजी आप अडॉप्ट करो और यहाँ पे जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है उसको बढ़ाओ। इसके बाद इन्होंने मॉडर्न बैंकिंग यहाँ पे लाई, जिसके कारण से जो अब कंपनीज़ को क्रेडिट मिल सकता था और ऑब्वियसली जो मैन्युफैक्चरिंग है वो इनका बढ़ेगा। और जो बड़े बड़े मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज थी, कॉन्ग्लोमरेट्स थे, जैसे मित्सुबिशी हो गया या सुमितोमो हो गया, इन सबको बहुत फेवर किया मेजी गवर्नमेंट, क्योंकि इनसे पैसा बहुत आता था। तो इनको क्या कहा कि आपको हम लोग सब्सिडीज़ देंगे, टैक्स में छूट देंगे, आप लोग प्रोडक्शन करो और जापान को आगे बढ़ाओ। इसके साथ ही जापान में अगर बात करें मैन्युफैक्चरिंग की, तो ऐसा नहीं था कि सभी लोग आगे बढ़ रहे थे, कुछ फैमिलीज थी जिनके पास बहुत बड़े बड़े एंटरप्राइज थे, जिनको ज़ैबत्सु कहते हैं, ऐसे फैम ऐसे एंटरप्राइज जो फैमिली द्वारा रन किए जाते हैं और जो बहुत बड़े होते हैं। So they dominated the economy till after second world war. So second world war तक अगर देखेंगे तो देश में मैन्युफैक्चरिंग की स्पेशली अगर बात करें तो जितनी भी कंपनियाँ थी they were the family enterprises. और यही बदलाव करते हैं जब यूएसए ने ऑक्यूपाई किया जापान को, so they started changing the system. उन्होंने कहा कि ये जो इनकी इकॉनमी है इनमें सबसे पहला बदलाव ये करना पड़ेगा कि अपॉर्चुनिटीज़ को डेमोक्रेटाइज करना पड़ेगा। सारी की सारी अपॉर्चुनिटीज़ अभी तक इन्हीं तीन चार फैमिलीज़ को मिलती थी, अब ऐसा नहीं होगा, ठीक है, अब सभी को ये अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए। So that is basically the economic reforms during the Meiji era. इसके अलावा इंडस्ट्रियल सेक्टर में क्या बदलाव आए, आगे Daily life में क्या बदलाव आए, उन सबको अगले स्लाइड्स में देखते हैं। Till then if you are liking the explanation, make sure you hit the subscribe button and don't forget to share this video, क्योंकि Paths To Modernisation की डिमांड बहुत आ रही थी और मेरा नहीं ख्याल कि इस प्रकार का एक्सप्लेनेशन किसी ने प्रोवाइड कराया है पूरे यूट्यूब कम्युनिटी की अगर बात करें। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें एंड अपने you know student group पे, स्कूल ग्रुप पे भी इसको डाल सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, जापान के इंडस्ट्रियल ग्रोथ को देखने की कोशिश करते हैं। सो, मेजी के इकोनॉमिक रिफॉर्म से आगे बढ़ते हुए ये समझने की कोशिश करते हैं कि जापान में मेजी इरा में किस तरीके से इंडस्ट्रियल ग्रोथ हो रहा था। बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर उस ज़माने में बहुत एक हाई राइजिंग सेक्टर था और अगर इकॉनमी आगे बढ़ रही है तो मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट भी आगे बढ़ेगा, तो इसीलिए इंडस्ट्रियल सेक्टर में वर्कफोर्स की बढ़ोतरी होती है। अगर स्टैट्स आप देखें तो 1870 में जहां मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में 7 लाख लोग काम करते थे, वही आंकड़ा 1913 में 40 लाख हो गया, मतलब इंडस्ट्रियल सेक्टर बढ़ रहा था। एक ख़ास बात ये थी इसके डेवलपमेंट में कि अभी भी ज़्यादातर जो वर्कर्स है वो महिलाएं थी और ये स्ट्रैटेजी मैंने आपको इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन में भी पढ़ाई है। जब यूरोप में इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हुआ था तो शुरू में पुरुषों को रिक्रूट किया गया था, बाद में देखा गया कि पुरुष जो हैं उनको हमें ज़्यादा पैसा भी देना पड़ता है उसी काम के लिए और वो नखरा भी बहुत करते हैं, प्रोटेस्ट वगैरह करते हैं वर्किंग कंडीशन के लिए। उसके बाद वहाँ के जो मिल ओनर्स थे, कैपिटलिस्ट क्लास थी, उन्होंने महिलाओं को और बच्चों को फैक्ट्रीज में एम्प्लॉय करना शुरू करा। फ़ायदा ये होता था कि उसी काम के लिए उनको कम पैसे देने पड़ते थे और ये चुपचाप अपना काम करते थे। यही चीज़ जापान भी इमिटेट करता है, क्योंकि जापान पूरी तरीके से वेस्टर्न मॉडल को इमिटेट करने की कोशिश कर रहा था। और लेकिन यहाँ पे भी महिलाओं ने लेबर स्ट्राइक की, जैसा यूरोप में होता था। Women organise the first strike in 1886। इसका कारण बेसिकली था कि उस ज़माने में ज़्यादातर जो वर्कफोर्स थी उनमें महिलाओं का ही आंकड़ा था और भाई वर्किंग कंडीशन उस ज़माने में भी ख़राब थी, लो वेज का इशू उस ज़माने में भी था। जापान की इंडस्ट्रियल सेक्टर में एक और बहुत पेक्यूलर चीज़ आपको देखने को ये मिलेगी कि जापान में जो ज़्यादातर ज़्यादातर वर्कशॉप्स थे, छोटी छोटी फैक्ट्रीज, उनमें पाँच से कम लोग एम्प्लॉयड होते थे, फाइव या लेस देन फाइव पीपल। इसका मतलब ये है कि ऐसा नहीं था कि जापान में बहुत बड़े बड़े एंटरप्राइजेस थे, थे बट इनकी संख्या बहुत कम थी, जिनको ज़ैबत्सु कहते हैं।
ज़्यादा जो संख्या थी वो ऐसे छोटे मोटे फैमिली एंटरप्राइज की थी जहाँ पे लोग अपने घर के बैकयार्ड में कुछ प्रोड्यूस करना शुरू कर देते थे अपने परिवार वालों की मदद से, फ्रेंड की मदद से। और यही स्ट्रैटेजी जब माओ की सरकार आती है चाइना में तो उन्होंने अपनाई। उन्होंने भी इंडस्ट्रियल बूम के लिए लोगों को प्रेरित किया कि भाई आपके पास जो भी स्किल सेट है आप उसका यूज़ करके अपने बैकयार्ड में जैसे आप गार्डनिंग वगैरह करते हो वैसे ही कुछ प्रोड्यूस करना शुरू करो। तो this was all about the industrial sector in Japan. इसके साथ चूंकि जो उस ज़माने का इंडस्ट्रियल सेक्टर था उस पर पूरी तरीके से कैपिटलिस्ट क्लासेस का डोमिनेंट था और वो उस हिसाब अपने हिसाब से ही चीज़ों को चलाने की कोशिश करते थे, तो इसके कुछ निगेटिव इम्पैक्ट भी हमें देखने को मिलते हैं in the terms of environmental destruction. एक एग्जाम्पल है एशियो माइन का, जहाँ पे भारी मात्रा में जो आसपास के वाटर रिसोर्सेज थे वो गंदे हो रहे थे, जिससे हज़ारों लोगों को परेशानी झेलनी पड़ रही थी। तो अंत में तनाका शोजो करके एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे जापान के, वो आगे आते हैं और 1897 में 800 विलेजर्स के साथ उन्होंने एक एजिटेशन लॉन्च किया, जिसके चलते बाद में फिर कुछ सुधार भी हुए। लेकिन अभी भी जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो कैपिटलिस्ट क्लासेस के द्वारा ही डोमिनेंट है, उनकी आइडियोलॉजी जो जैसा वो चाहते हैं वैसा ही हो रहा था। तो that was all about the industrial growth in Japan. अब यहाँ पे जापान का थोड़ा सा ना अब बैकग्राउंड देखें। पहले जापान के पास एक डर था कि भाई हमें कोई उपनिवेश बना लेगा। अब जापान के पास वो डर नहीं रहा, उनके दिमाग से ये डर चला गया क्योंकि उस उन्होंने एजुकेशनल रिफॉर्म कर लिया है, उन्होंने अपनी मिलिट्री मजबूत कर ली है, उन्होंने अपने इकॉनमी में रिफॉर्म किए हैं, इंडस्ट्रियल सेक्टर उनका बहुत आगे बढ़ रहा है। तो अब ये डर नहीं है, बल्कि अब उस डर की जगह एक सनक ने जापान के दिमाग में घर कर लिया है कि हमें भी ब्रिटेन की तरह अपनी कॉलोनीज बनानी है, हमें भी ब्रिटेन की तरह अपने गुलाम बनाने हैं, ताइवान को, कोरिया को, चाइना को। और जब वो इस प्रकार की कॉलोनियल एफर्ट करेंगे तो उनको अपनी जनता के असंतोष का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि जनता तो तभी भी जब वो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कर रहे थे, मिलिट्री मजबूत कर रहे थे, तभी भी जनता डिससेटिस्फाइड थी। तो अब तो जनता ऑब्वियसली डिससेटिस्फाइड होगी जब वो किसी दूसरे कंट्री को कॉलोनाइज करेंगे, क्योंकि एक तरफ तो वो अपनी जनता को डेमोक्रेसी सिखा रहे हैं, फ्रीडम ऑफ इंडिविजुअल सिखा रहे हैं, इंडिविजुअल राइट सिखा रहे हैं, और दूसरी तरफ वो किसी और देश के लोगों के अधिकारों का हनन करेंगे, ये उसकी जनता कैसे बर्दाश्त करेगी। तो इसको इस अपने कॉलोनियल एफर्ट के एक्सक्यूज़ के तौर पे उन्होंने सहारा लिया Aggressive Nationalism का। Aggressive Nationalism एक पुराना कार्ड था, ऐसा नहीं था कि जापान ने इसको ईजाद किया, ये चीज़ पहले इंप्लीमेंट हो चुकी थी यूरोपियन कंट्रीज़ के दौरान। जैसा आपने देखा कि जापान यूरोपियन कंट्रीज़ को पूरी तरीके से इमिटेट करता था, जापान ये कार्ड यहाँ खेलता है। जैसे ब्रिटेन में आप देखेंगे वहाँ की जनता को बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं है कि ब्रिटेन ने बहुत सारे देशों को अपनी कॉलोनी बनवाया, क्योंकि ब्रिटेन ने अपनी जनता को ये विश्वास दिलवाया था कि हम जो ये कॉलोनीज़ बनाते हैं इंडिया के तौर पे, या हम जो चाइना में अपनी मोनोपोली क्रिएट करके रखते हैं, ये सब हम आपके बेनिफिट के लिए ही तो करते हैं, क्योंकि अगर इंडिया से कॉटन नहीं आएगा तो आपके टेक्सटाइल मिल्स के प्रोडक्ट बनेंगे कैसे, या अगर चाइना से हम लोग ओपियम ट्रेड नहीं करेंगे, उनको फंसा के नहीं रखेंगे, तो चाइना से जो आप इतना सामान मंगाते हो आप मंगा कैसे पाओगे। सो इस तरीके से वहाँ की जनता अभी भी इंडिया के पूरे, ब्रिटेन के पूरे कॉलोनियल पीरियड को एक स्वर्णिम इतिहास मानती है, उनको कोई रिग्रेट नहीं है इस बात पे। यही चीज़ जापान भी इंप्लीमेंट करवाना चाह रहे थे, अपनी जनता को विश्वास दिलवाना चाह रहे थे कि हम जो ये सारी चीज़ें कर रहे हैं और अलग अलग देशों को कॉलोनी बना रहे हैं, ये आपके लिए तो कर रहे हैं, आपके बेनिफिट में ही तो कर रहे हैं, और इसको कहते हैं Aggressive Nationalism.
इसको जापान ने अलग अलग फेजेस में इंप्लीमेंट करने की कोशिश की और इसकी शुरुआत मेजी एरा के रिस्टोरेशन के साथ ही हो गई। सबसे पहले क्या हुआ, मेजी जब आ, सरकार में आते, जब राजा बनते हैं तो उनके उनकी कैबिनेट बनाई गई। उनकी कैबिनेट में उन्हीं लोगों को जगह दी गई जिन्होंने मेजी को सपोर्ट किया था रिस्टोरेशन में। उसके बाद जो एम्पेरर था उसको फोर्सेस का कमांडर बना दिया, सुप्रीम कमांडर बना दिया गया और ये सारी जो फोर्सेस थी, चाहे वो आर्मी हो गई चाहे वो नेवी हो गई, इनको इंडिपेंडेंट कंट्रोल दिया गया कि ये केवल और केवल एम्पेरर के लिए लायबल है, इनको कॉन्स्टिट्यूशन के जरिए आप किसी तरीके से कंट्रोल नहीं कर सकते। यानी कि पार्लियामेंट अगर चाहे भी तो आर्मी और नेवी पे कोई दबाव नहीं डाल सकती है। 1899 में एक बहुत स्ट्रेंज रूल वहाँ के तत्कालीन प्राइम मिनिस्टर ने इशू किया कि भाई हमारे मिनिस्टर केवल सर्विंग जनरल्स एंड एडमिरल्स ही बन सकते हैं, मतलब जो देश की हमारी जितनी भी पॉलिसीज़ हैं अब मिलिट्री के पर्सपेक्टिव से वो देखी जाएंगी, मिलिट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से वो अफेक्टेड रहेंगे। और इनका इन सब का एक ही मकसद था कि भाई हमें मिलिट्री स्ट्रेंथ बढ़ानी है, हमें मिलिट्री को और स्ट्रॉन्ग करना है। This aggressive nationalism was promoted because of the two reasons, क्योंकि जापान की जनता डिससेटिस्फाइड ना हो, क्योंकि जापान की जनता, जापान की गवर्नमेंट चाहती थी कि हमें जापान की जनता का सपोर्ट मिले अपने कॉलोनियल एफर्ट में, हमें जापान की जनता का सपोर्ट मिले अपने सारे मिलिट्री कैंपेन्स में, जिसके ज़रिए हम चीन में, ताइवान में, कोरिया में जापानीज झंडे को फहराना चाहते हैं। That's why this card was played by the Japanese government, Meiji government particularly. अब आगे बढ़ते हैं, जापान में दबा के वेस्टर्नाइजेशन हो रहा है और इस वेस्टर्नाइजेशन के कारण हमने देखा कि सारी चीज़ों में वो वेस्टर्न आइडियाज़ को कॉपी कर रहा है, चाहे वो Aggressive Nationalism हो, चाहे वो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हो, सारी चीज़ें वहीं से आ रही हैं। अब वेस्टर्नाइजेशन और ट्रेडिशन के बीच एक लंबी डिबेट होती है कि भाई हमें पूरी तरीके से क्या वेस्टर्न आइडियाज़ को कॉपी करना चाहिए या हमें अपने ट्रेडिशन पे ही स्टिक रहना चाहिए, हमें दोनों को मिला के चलना चाहिए, हमें बेसिकली अपना फ्यूचर किस तरीके से करना चाहिए। उस पर अलग अलग जनरेशन के अलग अलग मत थे। जो सबसे पहला जनरेशन था जिसने Tokugawa Shoguns के ज़माने की निराशा देखी थी और जिसने फिर मेजी इरा में जो रिफॉर्म हुई उसको देखा था, उनका ये मानना था कि यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज़ जो हैं they are at the highest point of civilization और हमें पूरी तरीके से उन्हें इमिटेट करना चाहिए और हम अभी तक उपनिवेशवाद से बचे हैं या हमने इतनी तरक्की हासिल की है तो वो इसी के बदौलत की है। कुछ इंटेलेक्चुअल्स थे जैसे फुकुजावा युकिची, उन्होंने यहाँ तक कह दिया था कि जापान को अपने सारे एशियन कैरेक्टरिस्टिक हटा देने चाहिए, वो सारे बैरियर्स हटा देने चाहिए जो इसे एक सुपर पावर बनने से रोकता है। उनके शब्द थे कि Japan must expel Asia from its history. उसके बाद जो सेकेंड जनरेशन थी, उसके बाद की जनरेशन जिन्होंने ग्रोथ देखी थी, उन्होंने नेगेटिव एस्पेक्ट भी देखे थे। तो they question this total acceptance of western ideas. उन्होंने देखा था कि भाई जैसे जैसे ग्रोथ हुई है, इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ हुई है, वैसे वैसे हमारी आवाज़ों को भी दबाया गया है, डेमोक्रेसी कम हो गई है, इंडिविजुअल राइट्स कम हो गए, हमारे पास पार्लियामेंट तो है बट उसके पास पावर ही नहीं है, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके पास ही बहुत लिमिटेड पावर दी गई है। तो इन्होंने इस टोटल एक्सेप्टेंस का क्वेश्चन किया। उन्होंने यहाँ तक कहा कि हमारे यहाँ जो नेशनल प्राइड है वो कोई वेस्टर्न वैल्यूज़ पे बिल्ड नहीं होना चाहिए, हमारे खुद के इंडिजिनस वैल्यूज़ पे बिल्ड होना चाहिए, हमारा कल्चर डोमिनेट करे। एक इंटेलेक्चुअल थे आपके मियाकी सिसुराई, उन्होंने कहा था कि हर कंट्री को, ना केवल जापान को बल्कि हर कंट्री को अपना एक स्पेशल टैलेंट डेवलप करना चाहिए in the interest of world civilization, ताकि वो किसी न किसी तरीके से दुनिया के तरक्की में योगदान दे पाए। और जापान को ये ये जो टैलेंट है वो डेवलप करना पड़ेगा, वो इमिटेट नहीं कर सकते, कॉपी नहीं कर सकते वेस्ट से। फिर एक तबका था जिसने बहुत लिबरल ओपिनियन सजेस्ट किया। उन्होंने कहा कि जापान को जो है ग्रोथ करनी चाहिए on the basis of democracy, not on the basis of military, कि हम किसी को कॉलोनी बना दे रहे हैं, ठीक है, वहाँ पे जुल्म कर रहा है, ऐसा नहीं, हमें डेमोक्रेटिकली आगे बढ़ना चाहिए। उन्होंने कहा, एक इंटेलेक्चुअल थे उसी तबके के, उन्होंने कहा कि जापान में अभी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट की। अभी हमारे पास एक गवर्नमेंट है, कहने को तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट है, बट कॉन्स्टिट्यूशन के पास कोई पावर ही नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन जिस संस्था को इम्प्लीमेंट करवाना है उसके पास कोई पावर नहीं है, सारी की सारी जो अथॉरिटी है वो एम्पायर और ब्यूरोक्रेसी मिलिट्री के पास है। यूए मोरी ने यह भी कहा कि हमें लिबरल एजुकेशन प्रमोट करने की ज़रूरत है। उन्होंने एक बहुत अच्छा स्टेटमेंट दिया था कि freedom is more important than order, कि हमें मिलिट्री के ज़रिए एक ऑर्डर तो मिल गया कि हमें कैसे चलना चाहिए, बट लोगों के पास आज़ादी अभी भी नहीं है, वो कुछ भी नहीं बोल सकते। हमने देखा था कि कैसे मेजी एरा में सेंसरशिप लगाए गए, मीटिंग्स को रेगुलेट किया जाता था, पॉलिटिकल पार्टीज, पॉलिटिकल ग्रुपिंग्स को रेगुलेट किया जाता था। सो ही एम्फेसाइज्ड कि भाई फ्रीडम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर कुछ लोग थे जिन्होंने वोटिंग राइट्स की डिमांड की फॉर द वुमेन, और ये वो एरा है, आप गौर करिए, जहाँ पे अभी सारे लोगों के पास भी वोटिंग राइट्स नहीं है। हमने कहा था ना कि जब ये कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट बनी थी तो इलेक्शंस भी होते थे और वो इलेक्शन लिमिटेड फ्रेंचाइज के बेसिस पे होते थे, सभी को वोट देने का अधिकार नहीं था। वहाँ पे ये जो तबका था इंटेलेक्चुअल्स का, वो ये कह रहा है कि सबके पास तो हो ही, उसमें महिलाओं के पास भी हो। और ये चीज़ इंप्लीमेंट होती है बहुत बाद में जाके, जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड में जापान मुँह की खाता तब। यहाँ तक हमने देखा कि जापान अभी भी, ये तो अलग अलग मत थे, अब कौन सा रास्ता जापान अख्तियार करता वो भी आपको बता देते। जापान अभी भी पूरी तरीके से वेस्टर्न वैल्यूज़ पे बेस्ड ही आगे बढ़ रहा था और इस कारण से जो है उसके Daily life में, वहाँ के लोगों के सोशल लाइफ में बहुत बदलाव आ रहे थे। जैसे अगर Daily life की बात करें तो जापान में मेजी एरा से पहले ज्वाइंट फैमिली प्रेवलेंट थी, अब न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम जो है वो प्रेवलेंट हो गया। अब न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम में होता क्या था, एक परिवार है जिसमें पति है, हस्बैंड, जो कि ब्रेड विनर होता था, मतलब कमाने वाला, और वाइफ होती थी जो कि घर का काम करती थी, फिर एक आध दो बच्चे होते थे। ज्वाइंट न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम के कारण नए सामानों का भी डिमांड क्रिएट होता है, क्योंकि पहले क्या होता था, बहुत सारी महिलाएं होती थी हाउस होल्ड में और वो मिलजुल के काम करती थी, तो मशीनों पर उतना डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ता था। अब एक ही महिला है सारे हाउस होल्ड कोर के लिए, तो ऐसी मशीनों का ईजाद होना शुरू हुआ जो टाइम बचाती थी, मेहनत बचाती थी। जैसे राइस कुकर हो गया, इससे चावल बनाने में कम समय लगता है, ग्रिल हो गया, टोस्टर हो गया, जिससे तुरंत आप जो है ब्रेड को टोस्ट में बदल के उसको कंज्यूम कर सकते हो। इसके अलावा चीप हाउसिंग अवेलेबल हो गया। अब जब ज्वाइंट फैमिली सिस्टम है नहीं तो बड़े बड़े बंगलोज में, कोठी में तो रहेंगे नहीं, दो तीन बेडरूम के अपार्टमेंट्स बनने लग गए, उसको बड़ी बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनियां बनाती थी और वो इंस्टॉलमेंट के जरिए इतना अफोर्डेबल कर देती थी कि आसानी से कोई भी नॉर्मल एम्प्लॉय जाके उसको खरीद सकता था। उसके बाद सोशल स्फेयर्स में भी चेंज होते हैं। सबसे पहले ट्रांसपोर्ट सिस्टम बहुत इंप्रूव हो गया, कार्स आ गए थे, ट्राम्स आ गए थे। इसके बाद अगर बात करें public parks were open from 1878। Tokyo में एक जगह थी गिंजा करके, वो गिनबरा के लिए बहुत फेमस हो गई। गिनबरा मतलब गिंजा के आसपास ट्रोल करना, इसका अगर साधारण शब्दों में मैं मतलब बताऊँ तो घूमना फिरना। तो Ginza is basically a kind of shopping centre जो आज भी बहुत फेमस है। इसके अलावा रेडियो स्टेशन खोले गए उन्नीस सौ पच्चीस में फॉर द पब्लिक एंटरटेनमेंट, क्योंकि अब है क्या ना, पुरुष तो चला जाता है कमाने, वाइफ जो है वो घर में बैठती है, हाउस होल्ड कोर्स करती है, और इसमें भी बहुत स्मूथनेस आ गई है, घर के काम में अब ज़्यादा वक्त नहीं लगता, मेहनत भी कम लगता है। तो अब उनके पास बहुत आइडल टाइम होता है, तो वो करेंगे क्या, क्योंकि पहले तो ज्वाइंट फैमिली सिस्टम था, तो आसपास लोग रहते थे, you know entertainment होता था, तो मज़ा लगता था। अभी इनके पास एंटरटेनमेंट का कोई साधन नहीं है, तो रेडियो स्टेशंस बन गए, इसके रेडियो प्रोग्राम्स आने लगे एंटरटेनमेंट के, मूवीज़ बननी शुरू हो गई एटीन नाइन्टी नाइन में, कुछ ही समय बाद सैकड़ों मूवियाँ बननी शुरू हो जाती है। तो these means of entertainment were developed ताकि जो अब की लाइफ है वो आसान हो सके। और जब लोगों ने इतनी आसान लाइफ देखी कि भाई हमारे यहाँ तो अब ट्रांसपोर्ट की दिक्कत नहीं है, हमें एंटरटेनमेंट बहुत ज़्यादा मिलता है, नए नए इक्विपमेंट्स आ गए हैं, अब अपनी आज़ादी से हम लोग रह रहे हैं, तो लोगों ने पुराने ढर्रे पे क्वेश्चन लगाने शुरू किए कि हम लोग ये ट्रेडिशनल नॉर्म्स और बिहेवियर्स क्यों फॉलो कर रहे थे। तो that is basically happening in the Japan. अब जापान में दौर आता है नाइनटीन थर्टीज़ के बाद, जब जापान एक्सटेंसिवली अपना एक्सपेंशन करता है। नाइनटीन फोर्टीज़ में तो बहुत ज़्यादा जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड में पार्टिसिपेट कर रहे थे, उस दौरान एक नया डिलेमा जापान के सामने आया और इस डिलेमा का कारण नहीं था जापान का मिलिट्री एक्सपेंशन। डिलेमा क्या था उसको देखते हैं। जापान का जो मिलिट्री एक्सपेंशन था वो नाइनटीन थर्टीज़ नाइनटीन फोर्टीज़ में एट इट्स पीक, उसने इस मिलिट्री एक्सपेंशन के दौरान चाइना रशिया जैसे अंपायर्स को हराया। They were conquering the parts of China, they were conquering the parts of Asia. During this Japan exercise greater control of society. अगर आपको इतना ज़्यादा मिलिट्री एक्सपेंशन करना है तो ऑब्वियसली अपने अंदर की डेमोक्रेसी की आवाज़ या फ्रीडम राइट्स की आवाज़ों को आपको दबाना पड़ेगा। That was happening. ये जो बहुत सारे डिसिडेंट्स से जो सड़कों पर उतर के प्रोटेस्ट वगैरह करते थे उन सबको जेल में डाल दिया गया, और ये जो लिबरलिज्म और डेमोक्रेसी की फिलोसफी थी इन सबको क्रश कर दिया गया, इन सबको मानने वाला कोई नहीं था। तो अब जापान इन, इन सब के करने के पीछे बहाना क्या दे रही है कि हम क्यों इन सारे आवाज़ों को क्रश करना है या हम क्यों इतना मिलिट्री एक्सपेंशन कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने अपने पब्लिक में डर बैठा हुआ था कि अगर हम लोग ये चीज़ नहीं करेंगे ना तो ब्रिटेन और जो वेस्टर्न पावर है वो हम पे कंट्रोल जमा लेगी। अब लोगों में ये डिबेट शुरू होती है कि हम कैसे ब्रिटेन और जितने भी वेस्टर्न पावर्स हैं उनको हराए वाइल बीइंग मॉडर्न। एक डिबेट शुरू हुई ओवरकमिंग मॉडर्निटी की 1943 में सोसाइटी ने डिबेट की, एक इंटेलेक्चुअल सोसाइटी थी कि how to fight the West while being modern. हमें इन वेस्टर्न पावर्स को हराना है मॉडर्न रहते हुए, मॉडर्न रहते हुए मतलब इन वैल्यूज़ को बिना इग्नोर करते हुए। हम लिबरल भी रहना चाहते हैं, हम डेमोक्रेटिक भी रहना चाहते हैं, हमारे इंडिविजुअल राइट्स का भी हनन ना हो, और इसके साथ कैसे हम अमेरिका और ब्रिटेन जैसी पावर से लोहा ले सकते हैं, उसके ऊपर डिबेट होता है। तो कुछ इंटेलेक्चुअल्स आए, उन्होंने अपने ओपिनियंस दिए। एक इंटेलेक्चुअल थे निशितानी काजी, उन्होंने जापान के इस एक्सपेंशन को सपोर्ट किया कि भाई जापान ने जो अभी तक सक्सेस हासिल की है, सबसे बड़ी सक्सेस तो यही थी कि उपनिवेशवाद से हम लोग बच गए। वो इसलिए क्योंकि जापान की मॉरल एनर्जी बहुत हाई है, और इसी मॉरल एनर्जी के कारण जापान की जिम्मेदारी बनती है कि जापान एक नया वर्ल्ड ऑर्डर स्थापित करे। ये जो वेस्टर्न वर्ल्ड ऑर्डर है ये बहुत ज़्यादा ख़राब है, इसने दुनिया भर में कॉलोनीज़ बनाई है, बहुत गंद फैलाया है। अब एक ग्रेटर ईस्ट एशिया की डिमांड बननी चाहिए और ग्रेटर ईस्ट एशिया का जो लीड है वो जापान करेगा। निशितानी केजी बेसिकली इस चीज़ को आर्ग्यू कर रहे थे। तो यहाँ पे ये जापानीज़ मिलिट्री एक्सपेंशन को सपोर्ट करना है, बट ये फेवर क्या देना है कि ये एक ग्रेटर गुड में इनको करना चाहिए। और इन्होंने कहा कि हम ये जो नया वर्ल्ड ऑर्डर बनाए उसमें साइंस और रिलीजन को भी स्थापित करें, ताकि जो है आने वाली दुनिया हमसे इंस्पायर हो सके, हम आने वाली दुनिया को इंस्पायर कर सके। So he was basically suggesting कि हम इन सब का मुकाबला इसलिए करें ताकि हमें एक ग्रेटर गुड एशिया बनाना है, ग्रेटर ईस्ट एशिया बनाना है, एक सुपर पावर ईस्ट एशिया से इमर्ज होगी जिसका जो लीड है वो जापान के पास रहेगा। एक म्यूजिशियन थे, उन्होंने कहा, बहुत सारे डिबेट ओपिनियंस आ रहे थे, उसमें एक म्यूजिशियन साहब थे, उन्होंने कहा कि भाई हुआ क्या है कि जापानीज़ म्यूज़िक अब इतनी ज़्यादा वेस्टर्नाइज्ड वेस्टर्न तरीके से इन्फ्लुएंस हो चुकी है कि वो जापानीज़ म्यूज़िक हम लोग वेस्टर्न इंस्ट्रूमेंट में बजा रहे हैं। हालांकि वो कमर्शियल पर्पज़ से बहुत ज़्यादा सही है क्योंकि इसको बहुत सुन बहुत लोग सुन सकते हैं, बट इससे जापानीज़ म्यूज़िक की ग्रोथ रुक रही है। तो हमें इन सबको भी ध्यान में देना पड़ेगा, इन छोटे छोटे पहलुओं पर भी ध्यान में देना पड़ेगा, नहीं तो हम पूरी तरीके से वेस्टर्नाइज हो जाएंगे। We will not be having identity of our own. This was a new dilemma. और ये इमर्ज क्यों हो रहा है? क्योंकि जापान भारी तरीके से मिलिट्री एक्सपेंशन कर रहा है। जापान के सारे मिलिट्री एक्सपेंशन और उसके एक super power greater East Asia बनने के मंसूबे पे 1944 में पानी पड़ जाता है, जब जापान के नागासाकी और हिरोशिमा पे यूएसए ने बॉम्बार्डिंग कर दी न्यूक्लियर बॉम्ब्स की। इसके बाद तथाकथित तौर पे वर्ल्ड वॉर भी ख़त्म हो जाता है और जापान पे यूएस ऑक्यूपेशन शुरू हो गया। बेसिकली जापान एक्सिस पावर का ऐसा था और एलाइड पावर जीत जाते हैं वर्ल्ड वॉर सेकंड। तो एलाइड पावर ने जितने भी एक्सिस पावर की मेन कंट्रीज थी, चाहे वो जर्मनी हो गया, चाहे वो ऑस्ट्रिया हो गया, चाहे वो जापान हो गया, इन सब के ऊपर ऑक्यूपेशन स्थापित कर ली, कब्जा कर लिया एक तरीके से। जर्मनी पे भी बहुत ह्यूमिलिएशन किया, ऑस्ट्रिया को ह्यूमिलिएट किया और जापान को भी ह्यूमिलिएट किया। और जापान पे जो ऑक्यूपेशन था उसमें यूएसए लीड कर रहा था, क्योंकि यूएसए की पर्सनल खुन्नस थी जापान के साथ, जापान के कारण ही वो आया था वर्ल्ड वॉर सेकंड में। तो पहला जो फेज़ था इस यूएस ऑक्यूपेशन के फेज़ को अगर आप देखें तो तीन फेज़ में बांट सकते हैं। पहला जो फेज़ था उसमें इन्होंने दबा के पनिशमेंट दी जापान को। ये ये जो यूएस ऑक्यूपेशन उन्नीस सौ पैंतालीस से उन्नीस सौ सैंतालीस तक चला था, ऑफिशियली ये उन्नीस सौ बावन में ख़त्म हुआ। एक treaty of San Francisco sign की जाती है, उसके बाद जापानीज जो ऑक्यूपेशन है वो ख़त्म होता है। आपके किताब में सैंतालीस दिया हुआ है, इसलिए मैंने सैंतालीस ही लिखा है। पहले फेज़ में पनिशमेंट होती है जिसके ज़रिए जापान को डिमिलिटराइज कर दिया गया, उनको एक नया संविधान बना के दिया गया जिसमें कहा गया कि एक आर्टिकल नाइन है जिसके अंतर्गत आप कभी भी वॉर इनिशिएट नहीं कर सकते और कोई ऐसे मिलिट्री मेंटेन नहीं कर सकते जिसका पर्पस वॉर के लिए हो। इंटरनल सिक्योरिटी तक तो ठीक है, आप कोई वॉर नहीं इनिशिएट कर सकते। So this was basically how Japan was punished. Punishment खत्म हुई, इसके बाद यूएसए ने जापान के साथ रिफॉर्म शुरू किया, क्योंकि पहला फेज था पनिशमेंट का, उसके बाद रिफॉर्म करते हैं। रिफॉर्म में सबसे पहले क्या किया इन्होंने, ट्रेड यूनियन स्थापित किया। वेस्टर्न पावर्स ने ये देखा था कि जापान के इस अंधाधुंध ग्रोथ के पीछे फंडिंग किसकी थी, कैपिटलिस्ट क्लासेस की। और कैपिटलिस्ट क्लासेस इतना अंधाधुंध पैसा कमा क्यों रहे थे, क्योंकि उनको फैक्ट्रीज में अपोजिशन नहीं मिल रहा था। तो ट्रेड यूनियन स्थापित किए गए ताकि ये जो अनरेगुलेटेड ग्रोथ थी ना, इसको रोका जा सके। इसके बाद पॉलिटिकली जापान को मजबूत करना था, इसीलिए अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ को रिवाइव करा गया ताकि एक डेमोक्रेसी आए और प्रॉपर पोजीशन बन सके। डेमोक्रेसी बहाल करने के लिए उन्नीस सौ छियालीस में इलेक्शंस भी हेल्ड करवाए गए जिसमें महिलाओं ने पहली बार वोट दिया था। This is also an important year for Japan.
आफ्टर डिफीट रिफॉर्म्स में हुआ क्या, उसके बाद यूएसए ने ये मेक श्योर किया कि गवर्नमेंट, ब्यूरोक्रेसी और इंडस्ट्री वगैरह जो साथ मिलकर काम कर सके। ये चीज़ मेजी एरा में भी हालांकि हुई थी उस टाइम में, लेकिन पर्पस अलग था कि हमें वर्ल्ड पावर बनना है, सुपर पावर बनना है। अभी पर्पस यही कि हमें वापस से चीज़ें रिक्रिएट करनी है, इसको ही सेलेक्ट कराना। यहाँ पर मैं आपको ले जाना चाहूँगा जापान के एजुकेशनल रिफॉर्म पे, जहाँ पे मैंने बात की थी कि जापान के स्कूल्स में मोरल टीचिंग्स पढ़ाई जाती थी, जापान की हिस्ट्री पढ़ाई जाती थी, और इसका असर आपको यहाँ देखने को मिलेगा कि जापान यहाँ कैसे एकदम फर्श से अर्श पे जाता है। कुछ भी नहीं है, एक ऐसी कंट्री आप इमेजिन करें जो कल तक ये मान रही थी कि हम भी ब्रिटेन जितना बड़ा पावरफुल बन जाएंगे, इंपीरियलिस्टिक कंट्री बन जाएंगे। अब उस कंट्री पे यूएसए का कब्जा है, ठीक है, पूरी कंट्री पे सारी चीज़ें वही लोग कंट्रोल करना। अब आप मानसिक हालत देखो क्या होगा, वहाँ पे कहानी ऐसी ऐसी है कि एक तरफ पूरी तरीके से कंस्ट्रक्शन का ढेर पड़ा हुआ है, बम्बार्डिंग होती है, ऑब्वियसली घर वगैरह टूट जाते हैं। तो जो छोटे छोटे बच्चे थे उन सबको साइड करके वहाँ पे गार्डन लगा रहे थे ताकि पॉजिटिविटी फैले, लोग इस होपलेसनेस से आगे बढ़े, ठीक है, और हम लोग आगे फ्यूचर की तरफ देखना शुरू करें, ना कि पास्ट की तरफ हमने क्या गंवाया है। तो ये जो मोरल थॉट है ना, उनका जो मोरल स्टेमिना है वो इतना हाई है कि ये इस पोस्ट वॉर डिफीट से भी आगे बढ़ते हैं और ग्रो करते हैं, जिसको पोस्ट वॉर मिरेकल कहा गया। और एक एग्जाम्पल मैंने इस चैप्टर के शुरू में ही आपको बताया था कि 2011 में क्या होता है, एक सुनामी आती है। पहले अर्थक्वेक आया और उससे एक सुनामी आई जो कि अभी तक की सबसे बुरी सुनामी मानी जाती है। सुनामी तो अपने आप में ही बहुत बुरी चीज़ है। इसके बाद क्या होता है, उस सुनामी के कारण जो जापान का न्यूक्लियर रिएक्टर था वो उसमें ब्लास्ट हो जाता है, बहुत लोग मरते हैं। सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि 2 से 3 दिन तक पूरे जापान की बिजली नहीं रही। जापान ने उसके बाद क्या किया, पूरी कोशिश की कि कैसे करके हम न्यूक्लियर पावर पे अपनी डिपेंडेंसी कम करें। Japan is one of the countries जो अभी बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करता है रिन्यूएबल पावर एनर्जी, जो कि फ्यूचर है हमारा, solar energy, wind energy, thermal energy, आ, वो जो नीचे आ, वाला क्या बोलते हैं उसको, जियो थर्मल एनर्जी, तो इन सब पे भी जापान बहुत इन्वेस्ट करता है। इसका बेनिफिट आप फ्यूचर में देखोगे जापान को मिलता। So this is the moral stamina of people of Japan, जिससे वो इन सिचुएशन से निकल के अपने आप को इतना आगे ले जाते हैं। डिफीट के बाद अगर जापान की ग्रोथ की बात करें तो सबसे पहले जापान में पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन बढ़ाया गया, अलग अलग लोगों की तादाद बढ़ी, चाहे वो इलेक्शंस लड़ने के लिए हो, वोट देने के लिए हो। इसके बाद जापान की इकॉनमी को बूम मिलता है कोरियन और वियतनाम वॉर के जरिए, क्योंकि जापान अब यूएसए का अलाई बन चुका था और यूएसए इन वॉर्स में एक्टिवली इन्वॉल्व था, they are the part of cold war era. तो जापान सप्लाईज प्रोवाइड करवाता था यूएसए को, यूएसए को डिमांड क्रिएट हुई मिलिट्री सप्लाईज की, फूड सप्लाईज की, और इससे जापान इकॉनमी को बहुत ग्रोथ मिलती है, बूम मिलता है। इसके बाद जापान के लिए उन्नीस सौ चौंसठ बहुत एक खास साल था, क्योंकि इस साल इन्होंने ट्रांसपोर्ट की दुनिया में एक बहुत बड़ा कदम रखा, बुलेट ट्रेन इंट्रोड्यूस किया, और उन्नीस सौ चौंसठ में इन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स भी हेल्ड करवाया। इन बड़े इवेंट को हेल्ड करवाने से क्या होता है, आपकी इकॉनमी बहुत आगे बढ़ती है, क्योंकि बहुत सारे लोग आएंगे ओलंपिक्स देखने की डिमांड क्रिएट होगी, एंड then आपकी इकॉनमी में प्रोडक्शन बढ़ेगा। ऐसे ही अभी जैसे वर्ल्ड कप हुआ हाल ही में इंडिया में, तो कहा गया कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इंडिया को करीब करीब एक बिलियन डॉलर का फ़ायदा होगा। तो ये क्रिकेट वर्ल्ड कप है जो कि बहुत बड़ा इवेंट नहीं माना जाता। फीफा अगर आप कराएंगे बहुत ज़्यादा पैसा आता है, ओलंपिक कराएंगे तो उससे भी ज़्यादा पैसा आता है। जापान की ग्रोथ के साथ यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि जापान ने अब केवल ग्रोथ पे नहीं ध्यान रखा, वो प्रॉपर डेवलप करने की कोशिश कर रहे थे कि हमारे यहाँ ग्रोथ हो, बट हम साथ ही साथ जो उसके नेगेटिव एस्पेक्ट है उसको कम से कम रखें। जैसे फॉर एग्जाम्पल एनवायरमेंटल जो कंसर्न्स है जापान में हमेशा से रहे हैं। जापान का जो टेरेन है वो ऐसा है कि वहाँ पे रहेंगे ही। नाइनटीन सिक्सटीज़ से क्या होता है, बहुत सारे सिविल सोसाइटी मूवमेंट्स शुरू होते हैं। उनका मकसद बेसिकली ये था कि जो नेगेटिव इंडस्ट्रियल इम्पैक्ट है उसके खिलाफ आवाज़ उठाना, और कारण ये था कि भारी पैमाने पर इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण कैडमियम पॉइजनिंग हो रही थी, मरकरी पॉइजनिंग हो रही थी, जिसको लेकर आगे बहुत कन्वेंशंस भी साइन किए जाते हैं। तो ये सारा काम मूवमेंट्स वगैरह लोग खुद ही आके सड़कों पर प्रोटेस्ट करते थे और फिर जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है उसको कुछ कदम लेना पड़ता था। जापान की गवर्नमेंट ने यहाँ पे बहुत बड़ा कदम किया नाइनटीन एटीज़ में। उन्होंने कहा कि आपको सड़कों पर उतरने की ज़रूरत नहीं है, हम खुद ही इन सबको रेगुलेट करेंगे और कुछ ऐसा करने ही नहीं देंगे जिससे ये एनवायरमेंटल कंसर्न्स जो है वो रेज हो। So this is how Japan not only grew after the post war era, बल्कि एक प्रॉपर कंट्री में डेवलप होता है जो कि ग्रो भी कर रहा है और साथ साथ अपने फ्यूचर जनरेशन के बारे में भी सोच रहा है। अगर मॉडर्न जापान की बात करें, अभी उनके पास क्या क्या मेजर चैलेंजेस हैं, तो सबसे पहला चैलेंज तो ये है कि भाई वो ग्लोबल लीडर के पोजीशन पे पहुंच चुके हैं, उसको मेंटेन कैसे करना है, क्योंकि एशिया में अब और भी बहुत सारी पावर्स उभर के सामने आ रही है। दूसरा और आई थिंक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है एजिंग ऑफ पॉपुलेशन। उनकी पॉपुलेशन बहुत जल्दी बूढ़ी होती जा रही है क्योंकि फर्टिलिटी रेट उनका बहुत स्लो था, और सोशियोलॉजी में आप देखेंगे कि एवरेज एज का क्या कॉन्सेप्ट होता है, एजिंग ऑफ पॉपुलेशन कैसे होता है। और तीसरी जो समस्या है that is growing income inequalities. सारी कंट्री समस्या से जूझती है जो भी कैपिटलिस्ट मॉडल पर अपनी सोसाइटी बिल्ड कर रही है कि हमारे इनकम डिस्पैरिटी बहुत ज़्यादा है, इसको कैसे भी करके हमें कम करना है। So that was all the story of Japan. हमने देखा जापान किस तरीके से क्लासिकल एरा से फ्यूडल एरा में जाता है, उसके बाद Meiji restoration हुआ, वहाँ पे कैसे ग्रोथ हुआ, कैसे जापान एक सुपर पावर बना जिसने चाइना और रशिया जैसे सुपर पावर को हराया। उसके बाद वर्ल्ड वॉर सेकेंड में यूएसए द्वारा मिली डिफीट के बाद कैसे जापान ने खुद को रिक्रिएट किया। अब देखते हैं चाइना की स्टोरी। होप कि आप सभी को ये पार्ट जो पसंद आया होगा। व्हाट यू कैन डू, आप एक छोटा सा ब्रेक ले सकते हैं, उसके बाद वापस से चाइना की स्टोरी को रिज्यूम कर सकते हैं। सो होप कि आप सभी ने ले लिया होगा ब्रेक एंड अब वापस से लेक्चर को रिज्यूम करते हैं जिसमें हम लोग देखेंगे चाइना की स्टोरी। शुरुआत करते हैं चाइना के Physical features से, जिसमें सबसे पहले देखेंगे ज्योग्राफी को। China is a continental country. कहा जाता है कि चाइना का साइज़ इतना बड़ा है जितने में एक कॉन्टिनेंट आ जाता है। अगर आप ऑस्ट्रेलिया की बात करेंगे इंक्लूडिंग न्यूजीलैंड, तो वो शायद इससे थोड़ा ही बड़ा होगा या छोटा होगा। चाइना इतना बड़ा है कि इसमें बहुत सारे क्लाइमेटिक जोन्स भी हैं और टाइम जोन्स भी ऑब्वियसली बहुत सारे होंगे। क्लाइमेटिक जोन से मतलब ये है कि बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहाँ पे बहुत ठंड पड़ती है, फिर कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे दिन में बहुत गर्मी होती है, रात में बहुत ठंडी होती है। अगर चाइना के टेरेन की बात करें तो जो लार्ज पोर्शन है वो पहाड़ी है, जैसा हमने जापान में भी देखा था। और जो वाटर मैनेजमेंट है उसमें तीन रिवर्स का बहुत बड़ा रोल है। ये आप सबसे पहले देख रहे होंगे यहाँ पे येलो रिवर, यांगसे रिवर और पर्ल रिवर। इन तीनों के जरिए ही पूरे चाइना का वाटर मैनेजमेंट सिस्टम चलता है। अगर बात करें यांगसे रिवर की, जिसको चांग जियांग भी बोलते हैं, तो ये जो है दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी नदी है लेंथ वाइज। आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि दुनिया की सबसे बड़ी नदी कौन सी है length wise. That you should tell me in the comment box. That was all about the geography of China. इसके बाद अगर बात करें चाइना के एथनिसिटी की एंड लैंग्वेज की, तो चाइना में जो हान कम्युनिटी के लोग हैं वो डोमिनेंट है, मतलब मेजॉरिटी में। इसके अलावा कुछ माइनॉरिटीज़ भी है जिसमें मांचू आते हैं, तिब्बतन आते हैं, हुई एंड जिनको उइगुर्स भी कहते हैं वो आते हैं। माचू कम्युनिटी के लोग ही क्विंग डायनेस्टी को चलाते थे, तो Qing rulers were Manchu ethnicity. And Uyghurs बहुत ज़्यादा अभी ट्रेंडिंग में है क्योंकि जो उइगुर कम्युनिटी के ज़्यादातर लोग हैं वो मुसलमान हैं और चाइना ने अभी state sponsored crackdown Uyghur Muslims पे किया हुआ है। स्टेट स्पॉन्सर्ड क्रैकडाउन मतलब सरकार जुल्म करती है वहाँ पे उइगुर मुसलमानों पे, कोई एक प्रॉपर रिलीजियस इंस्टीट्यूशन या पॉलिटिकल ग्रुप नहीं है। इसके अलावा अगर लैंग्वेज की बात करें तो जो मंडारिन है, जिसको ट्रेडिशनली पुतनगुआ कहते हैं या क्लासिकल चाइनीज़ कहते हैं, that is a major language. इसके अलावा कुछ रीजनल बोलियाँ हैं जो अलग अलग शहरों में बोली जाती है। उसके बाद आते हैं चाइना के सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट पे, that is the Chinese food. दुनिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो चाइनीज़ फूड है that is a Cantonese cuisine. बहुत सारे जगहों पे कैंटनीज कुजीन पॉपुलर है। इसका कारण ये है, सबसे पहले अगर मुझे कैंटोन को लोकेट करना हो तो Canton is located in this portion, ये जो साउथ ईस्ट ऑफ चाइना है, आज का ग्वांगझू जिसे कहते हैं। If I am not wrong तो 2009 या 2008 में यहाँ पे एशियन गेम्स भी हुए थे। तो जो कैंटनीज कुजीन है इसलिए ज़्यादा पॉपुलर है क्योंकि वह यहाँ से बहुत सारे लोगों ने अलग अलग देशों को माइग्रेट किया, चाहे वो सब कॉन्टिनेंट हो, फिर चाहे वो अमेरिका हो, यूरोप हो, एंड फिर वो अपने साथ अपने खानों को भी ले गए और पूरे दुनिया में पॉपुलर कर दिया। इसके अलावा अगर बात करें नॉर्थ चाइना की तो वहाँ पर वीट बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, एक प्राइमरी फूड माना जाता है। उसके बाद जो सेंट्रल प्रोविंस है शेजवान का, वहाँ का जो खाना है बहुत मसालेदार है और शेजवान की भी बहुत सारे जो रेसिपीज़ है वो आपने खाए होंगे। शेजवान राइस है, शेजवान की चटनी आती है और इसके मसालेदार होने के पीछे भी एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है। होता क्या था, ट्रेडिशनली चाइना जो है सिल्क रूट से कनेक्टेड था, तो चाइना में इंडिया से, टर्की से बहुत सारे मसाले जो है ना वो शेजवान में आके ट्रेड होते थे, यहाँ पे व्यापार होता था उनका। तो चूंकि वहाँ पे उन मसालों का व्यापार होता था तो धीरे धीरे वहाँ के खान पान में भी इन मसालों ने अपना घर कर लिया एंड वहाँ का खाना फिर मसालेदार बनने लग गया। So that is basically the story behind fiery cuisines of Sichuan. फिर अगर बात करें ईस्टर्न चाइना की, जो ये पोर्शन है यहाँ पे राइस और वीट दोनों कंज्यूम किया जाता है। राइस कंज्यूम करने का कारण एक ये भी है कि चाइना, चाइना की यहाँ ईस्टर्न चाइना की जो जापान से प्रॉक्सिमिटी है, मतलब बहुत नज़दीकियाँ हैं geographically. So that was all about the physical features of China. अब आगे बढ़ते हैं, ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर चाइना का जो मॉडर्न इतिहास है, आधुनिक इतिहास है, वो शुरू कैसे हुआ। तो चाइना का जो मॉडर्न हिस्ट्री है वो शुरू होता है यूरोपियंस के आगमन के साथ। सोलहवीं शताब्दी में क्विंग डायनेस्टी का शासन था और उसी ज़माने में कुछ जेसुइट मिशनरीज जो है वो यूरोप से चाइना आते हैं। जेसुइट संगठन के बारे में हमने बात की थी रेनेसा वाले चैप्टर में, जिसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे रेनेसा के बाद क्रिश्चियनिटी के प्रचार प्रसार के लिए इग्नेशियस ऑफ लोयोला एक संत थे, उन्होंने इस संगठन की शुरुआत की और फिर यहाँ से इस संगठन ने बहुत सारे ऐसे देशों में क्रिश्चियनिटी को फैलाया जहाँ पे क्रिश्चियनिटी का नामो निशान भी नहीं था। और इसी सिलसिले में ये चाइना आते हैं। ये जब चाइना है तो ये अपने साथ western science, western astronomy, western mathematics को भी लेके आते हैं और ये चीज़ें वहाँ के लोगों को बहुत इंटरेस्टिंग लगती है। ऐसा नहीं था कि ये चीज़ यहाँ के लोग पहले जानते नहीं थी। चाइना और यूरोप का बहुत ज़माने से व्यापार और जो एक इंटरेक्शन है वो होता रहा था, बट अभी रिसेंटली सोलहवीं शताब्दी से ठीक पहले हुआ क्या था, रेनेसा हुआ था। इसमें वापस से उन सारे स्किल सेट्स को, उन सारे एस्ट्रोनॉमिकल कॉन्सेप्ट को रीडिस्कवर किया इन लोगों ने एंड फिर उसको जाके जब चाइनीज़ लोगों को बताते हैं तो Chinese found them very interesting. और कहा यह जाता है कि जेसुइट से इतने ज़्यादा पॉपुलर हो गए कि इनको क्विंग राजा ने अपने दरबार में जगह दे दी, इनसे सलाह मशवरा करते थे अलग अलग मुद्दों पे।
और फिर इन पादरियों के पीछे पीछे आते हैं यूरोपियन व्यापारी, जैसा कि हर जगह होता था। कहीं पे व्यापारी पहले जाते थे तो पादरी बाद में आते थे, यहाँ पे पादरी पहले गए तो व्यापारी बाद में आए। व्यापारियों ने व्यापार में मोनोपोली के लिए धाक जमानी शुरू की और इसी सिलसिले में होता है ओपियम ट्रेड एंड फिर ये लोग लड़ाई कर लेते हैं क्विंग डायनेस्टी से, जिसे दो लड़ाइयाँ लड़ी जिसको कहा गया collectively opium war, first opium war और सेकंड ओपियम वॉर। इन ओपियम वॉर के बाद जो चाइना का अभी जो परिप्रेक्ष्य बैकग्राउंड है वो पूरी तरीके से चेंज हो जाएगा। चाइना कहने को कॉलोनाइज नहीं है बट गुलाम ही है on the paper. So that is basically हम लोग पूरे ओपियम वॉर का एक कॉन्टेक्स्ट देखते हैं वर्ल्ड मैप के जरिए। यहाँ पर हमारे पास एक वर्ल्ड मैप है। अब ओपियम वॉर की कहानी समझते हैं कि आखिर ओपियम वॉर होता क्यों है। तो यहाँ पे आपको तीन प्लेयर्स के बारे में जानना पड़ेगा। सबसे पहला यूरोप, यूरोप में आप समझ लें ब्रिटेन, फ्रांस, नीदरलैंड वगैरह, स्पेन। उसके बाद दूसरा जो प्लेयर है दैट इज़ इंडिया और तीसरा जो प्लेयर है दैट इज़ चाइना. होता क्या था, ट्रेडिशनली चाइना से बहुत सारे सामान यूरोप जाते थे, जैसे पोर्सेलिन हो गया, सिल्क हो गया, मसाले वगैरह हो गया। मसाले तो इंडिया से भी जाते थे, चाइना से भी जाते थे। तो चाइना से बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो यूरोप जा रही है। यूरोप से कुछ भी चाइना नहीं आता था क्योंकि यूरोप के आइटम्स उतने ज़्यादा अच्छे होते ही नहीं थे कि चाइना वाले उसको मंगाए। तो हो गया ना यहाँ पे यूरोपियंस चाइनीज़ गुड्स को इम्पोर्ट कर रहे हैं, एक्सपोर्ट तो कुछ करते नहीं है। तो क्या होगा, चाइना से गुड्स आएंगे और यूरोप से यूरोप का पैसा जाएगा, बुलियंस जाएगा, गोल्ड जाएगा, सिल्वर जाएगा, ठीक है। इसको रोकने के लिए यूरोपियंस एक तरकीब लगाते हैं। उन्होंने तब तक, अगर बात करें अठारहवीं शताब्दी की, जब ये उन्नीसवीं शताब्दी की, जब ये ओपियम वॉर होता है, तो इन्होंने इंडिया को कॉलोनाइज कर लिया था एटीन सेंचुरी के अंत तक आते आते। प्लासी हटाते हैं, बंगाल को कंट्रोल करते हैं, फिर अवध को हटा देते हैं, मराठाओं को हटा देते हैं, सिखों को हटा देते हैं, सब कुछ कर लिया था कंट्रोल में। इंडिया इनके प्रॉपर कंट्रोल में है। इन्होंने कहा कि भाई हमें चाइना अपने गोल्ड और सिल्वर नहीं भेज रहे। तो किया क्या इन्होंने, चाइनीज़ लोगों को अफीम की लत लगवाई, ठीक है। अब चाइनीज़ लोगों को जब अफीम की लत लग गई, चाइना में तो अफीम उगता नहीं था, तो इन्होंने इंडिया में अफीम की खेती करवानी शुरू की। अवध की कॉन्क्वेस्ट या बंगाल की कॉन्क्वेस्ट इसीलिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी इनके लिए, क्योंकि यहाँ से ये लोग इन सारे गुड्स को प्रोड्यूस कर सकते थे जिसके ज़रिए अपने ट्रेड डेफिसिट को मैनेज करते थे। तो अफीम इंडिया में उगने लगा, ठीक है, बंगाल के इलाके में, अवध के इलाके में, जो कि बहुत फर्टाइल था। और ये अफीम कहाँ जाता था, चाइना। तो अब ये कॉन्टेक्स्ट है कि इंडिया से अफीम जाता है चाइना, बहुत सारे लोग यहाँ चाइनीज़ कंज्यूम करते हैं अफीम को, और फिर चाइनीज़ जो अफीम का पेमेंट करते हैं ना, वो यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी के एजेंट्स रिसीव कर लेते हैं और फिर उन्हीं पेमेंट से चाइना से सामान खरीद के यूरोप भेज देते हैं। अब क्या हो रहा है, चाइना से सामान तो यूरोप जा रहा है, बट चाइना को यूरोप से पेमेंट नहीं आ रहा है। उन सामानों की पेमेंट चाइनीज़ खुद कर रहा है। वो अफीम खरीदते हैं, जो पैसा उनको मिलता है यूरोपियंस को, उसी पैसे से वो चाइनीज़ सामान खरीद के वापस भेज देते हैं। इससे क्विंग डायनेस्टी को बहुत नुकसान हो रहा था इकोनॉमिकली, क्योंकि बाहर का पैसा आ नहीं रहा। और दूसरा कि भाई यहाँ की जनरेशन ख़राब हो रही थी क्योंकि अफीम गलत लगवा रहे थे। तो क्विंग राजा ने क्या कहा कि भाई तुम लोग अब ओपियम की ट्रेड नहीं कर सकते, कुछ भी करो बट अफीम की जो अफीम का जो व्यापार है वो मत करो। इसको लेके यूरोपियंस ने बगावत कर दी और फिर पहला ओपियम वॉर होता है, सेकेंड ओपियम वॉर होता है। पहला ओपियम वॉर जो है वो 1839 से लेके 1842 तक चला। इसमें अकेले ब्रिटेन की फोर्सेस ने क्विंग डायनेस्टी का सामना किया और अंततः जो है क्विंग डायनेस्टी की इसमें हार होती है। इसमें भी बहुत ह्यूमिलेटिंग ट्रीटीज़ क्विंग डायनेस्टी के साथ साइन की गई। उसके बाद सेकेंड ओपियम वॉर अगेन उसी के कारण होती है। फिर जो है ट्रेड को लेके इसमें, इसके बाद फर्स्ट ओपियम वॉर में हार के बाद क्विंग डायनेस्टी ने कहा कि ठीक है तुम ट्रेड वगैरह करो। फिर कुछ समय बाद आके ये मुकर गए एंड फिर जो है सेकेंड ओपियम वॉर होती है। इसमें ब्रिटेन के फोर्सेस का साथ दिया फ्रांस की सेना ने भी, एंड अल्टीमेटली इन दोनों फोर्सेस ने कलेक्टिवली क्विंग डायनेस्टी को हरा दिया। और फिर उसके बाद क्या इंपैक्ट पड़ते हैं, सबसे पहले तो जो ओपियम ट्रेड है वो लीगलाइज हो गया। अब इसकी खेती आराम से और व्यापार आराम से हो सकता था। खेती तो इंडिया में करते थे, व्यापार की बेसिकली बात है। दूसरी चीज़ जो ये हुई, क्योंकि क्विंग डायनेस्टी ने लगातार दो बैक टू बैक वॉर्स हार हार चुके थे ये लोग, तो ये पूरी तरीके से अब अंडरमाइन हो गए। इनको एक पपेट की तरह अब ये यूज़ करने लगा यूरोपियंस। इन्होंने चाइना को कॉलोनाइज नहीं किया, इंटीरियर में कभी नहीं गए। इन्होंने कहा कि भाई कुछ पोर्ट्स हैं जो हमें दे दो और इस पोर्ट को वो अपनी मर्जी से मैनेज करेंगे, जिनका व्यापार हमें करना होगा वो हम करेंगे, तुम कुछ नहीं बोलोगे। क्विंग डायनेस्टी जो कि दो वॉर्स लगातार हार चुकी थी, उसके पास कोई चारा था नहीं, उन्होंने हाँ कर दी। इन्होंने इंटीरियर में कभी भी दखल अंदाजी नहीं की, क्योंकि ये जानते थे कि चाइना बहुत बड़ा है, इसको हम शासन नहीं कर सकते, इंडिया से बहुत बड़ा है, दो गुना तीन गुना बड़ा है, तो इसको हम लोग बैकडोर से रेगुलेट करेंगे क्विंग डायनेस्टी को पपेट बना के। और तीसरी चीज़ जो हुई इस वॉर के बाद वो था फ्रीडम ऑफ रिलीजन। इससे पहले हालांकि जीसस पहुंच तो गए थे चाइना, बट अभी भी क्रिश्चियनिटी को प्रचार प्रसार के लिए प्रॉपर स्पेस नहीं मिल रहा था। बट इस वॉर के बाद चूंकि अब सारी चीज़ें यूरोपियंस ही कंट्रोल कर रहे हैं, तो एक फ्रीडम ऑफ रिलीजन भी स्थापित हो गया। फ्रीडम ऑफ रिलीजन मतलब मिशनरीज को अनुमति मिल गई कि आप जिस तरीके से चाहे उस तरीके से क्रिश्चियनिटी का प्रचार प्रसार कर सकते हैं। अब जो है ओपियम वॉर के खात्मे के बाद अलग चैलेंजेस चाइना के सामने आते हैं। सबसे पहला जो चैलेंज था that was कि हमें अपनी सॉवरेनिटी वापस से रीगेन करनी है। अभी जो हम यूरोपियंस के चंगुल में फंस गए हैं उस चंगुल से हमें निकलना है। उसके बाद जो दूसरा चैलेंज था that was to remove the foreign government. Basically ये जो यूरोपियंस इनको तो निकालना ही था, इसके अलावा जो चाइनीज़ थे ना वो क्विंग डायनेस्टी को भी एक तरीके से फॉरेन गवर्नमेंट ही मानती थी, क्योंकि क्विंग डायनेस्टी के लोग मांचू एथनिसिटी के हैं और मांचू माइनॉरिटी है, तो इनको ये लोग बाहर का समझते थे। तीसरा जो चैलेंज था that is to remove inequality and focus on the development, ये कि हमेशा से ही चैलेंज रहा है। सो ये तीन मेजर चैलेंजेस थे, इसको अलग अलग टाइम पीरियड पे अलग अलग लोगों ने सॉल्व करने की कोशिश की। इसको एक बार देख लेते हैं कैसे इसका इसके सॉल्यूशन अलग अलग लोगों ने दिए। सबसे पहले आते हैं अर्ली रिफॉर्मर्स, जो कि क्विंग डायनेस्टी के शासनकाल के ही दौरान थे, ऐसे इंटेलेक्चुअल्स जिन्होंने कहा कि हम लोग जो हमारे ट्रेडिशनल आइडियाज़ हैं, चाहे वो कन्फ्यूशनिज्म हुआ चाहे वो ताओइज्म हुआ, इसको ही अलग तरीके से यूज़ करके इन चैलेंजेस का सामना करेंगे जो अभी हमारे सामने प्रस्तुत किए गए। इसमें लियांग किचाओ वगैरह थे। उसके बाद ये तरीका फेल हो गया, हालांकि इसमें बहुत सारे रिफॉर्म हुए। फिर आते हैं रिपब्लिकन्स, सन यात सेन की आर्मी आती है, उनकी पूरी की पूरी पलटन आती है। उन्होंने कहा कि हम चाइना को सुधारेंगे अपने तरीके से, पहले इसको यूनिफाई करेंगे और वेस्ट और जापान के मॉडल पे इसको सुधारने की कोशिश करेंगे। वेस्ट से यहाँ पे मतलब है जर्मनी, सोवियत यूनियन, क्योंकि ये भी सोशलिज्म से प्रभावित थे। इसके बाद आते हैं कम्युनिस्ट, ये थोड़े से और रेडिकल थे और अगर मैं कहूँ क्लियर थे तो गलत नहीं होगा, very clear in their mind.
वो इन दोनों चीज़ों पे फोकस कर रहे थे कि भाई हमें इनइक्वालिटीज़ हटानी है, रूरल इलाकों में डेवलपमेंट करना है और फॉरेनर्स को हटाना है, ठीक है, ये क्विंग डायनेस्टी को हटाना है, ये यूरोपियंस को हटाना है, जापानीज़ को हटाना है। सो अलग अलग टाइम पीरियड पे अलग अलग लोगों ने अलग अलग सॉल्यूशंस दिए। सबसे पहले बात करेंगे अर्ली रिफॉर्मर्स की कि उन्होंने किस प्रकार से प्रयास किए, उसके बाद रिपब्लिकन्स को देखेंगे, कुओमिंतांग, सन यात सेन की पार्टी, एंड then last में देखेंगे कम्युनिस्ट पार्टी का क्या रोल आया चाइना के रिफॉर्मेशन में, ये जो मॉडर्नाइजेशन हुआ उसमें। तो अर्ली रिफॉर्मर्स का अगर एफर्ट्स की बात करें तो ये जितने भी इंटेलेक्चुअल्स थे ये सबसे ज़्यादा डर रहे थे एक चीज़ से, that was a fear of colonialism. उन्होंने हाल ही में इंडिया का एग्जाम्पल देखा था और पोलैंड का भी एग्जाम्पल देखा था। इंडिया के बारे में तो आप सब लोग जानते हैं। पोलैंड के बारे में क्या होता है, पोलैंड पे भी ये सोवियत यूनियन और उस ज़माने में कंट्री होती थी प्रशिया, इन लोगों ने इस पर कब्जा जमा लिया और इसको डिवाइड कर दिया प्रॉपर। तो ये चाइनीज़ भी इस बात से डर रहे थे कि भाई ये लोग कॉलोनी तो बनाते हैं, इसके अलावा उसको तहस नहस भी कर देते हैं, हमें ऐसा नहीं चाहिए। अगर हमें कॉलोनियलिज्म से बचना है तो हमें सबसे पहले अपने जो जन, अपनी जो जनता, अपने जो नागरिक हैं उसमें सेंस ऑफ नेशनलिज्म फैलाना पड़ेगा कि चाइना एक नेशन है, चाइना एक कंट्री है एंड आप उसके नागरिक हैं, आपको उसके प्रति लॉयल रहना चाहिए। जो कि आप देखेंगे जापान के भी कॉन्टेक्स्ट में हो रहा था, जो कि आप देखेंगे इंडिया के भी कॉन्टेक्स्ट में हो रहा था। जब रेनेसा होता बंगाल का तो सबसे पहले नेशनलिज्म ही फैलाया गया कि भाई जब तक हम लोग एक राष्ट्र के तौर पे लोगों को तैयार नहीं करेंगे तब तक ये लोग राष्ट्र के लिए लड़ेंगे कैसे, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ेंगे कैसे। उसके बाद रिफॉर्म्स किए गए, जिसमें सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स किए गए, इसमें लोकल असेंबलीज वगैरह सेटअप की गई, रेवेन्यू मॉडल्स बनाए गए एंड then कुछ ऐसी पॉलिसीज़ बनाई गई जिसके ज़रिए हम लोग एक कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट बना सकते थे। हालांकि ये बहुत ज़्यादा सफल नहीं रही। इसके बाद इन्होंने एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ की। इन्होंने क्या किया, ये जो अर्ली रिफॉर्मर्स थे लियांग कीचाओ वगैरह, ये क्या करते हैं, अभी तक जो ट्रेडिशनल नॉर्म्स चले आ रहे थे उनको क्वेश्चन करना शुरू करते हैं, उनको ब्लेम करते हैं कि यही वो बैरियर्स है जिनकी वजह से हम लोग आगे नहीं बढ़ पा रहे। वो नॉर्म्स क्या थे, उनमें सबसे बड़ा रोल था कन्फ्यूशियनिज्म का। दरअसल चाइना में एंशिएंट चाइना से लेके classical China and the modern China 2000 सालों तक कन्फ्यूशियनिज्म का बहुत ज़्यादा बोलबाला रहा for the period of 2000 years. और कन्फ्यूशियनिज्म जो है वो एक तरीके का आइडियलिस्टिक प्रिंसिपल है जो मोरल कंडक्ट पे जोर देता है, जो कहता है कि आपको ओबीडियंट रहना चाहिए। As a kid you have to be obedient to your parents, to your teacher, to your master. महिलाओं को कहता है कि आप हर के प्रति ओबीडियंट रहो, आप अपने पिता के प्रति ओबीडियंट रहो, आप अपने बच्चे के प्रति ओबीडियंट रहो, अगर वो एडल्ट हो गया तो आप अपने पति के प्रति तो ऑब्वियसली ओबीडियंट रहो। तो ये जो कन्फ्यूशियनिज्म है ये बहुत ज़्यादा आइडियलिस्टिक था और इस कारण से लोग जो है एक सर्टेन पैटर्न ऑफ लाइफ जीते थे। इन्होंने बहुत सालों तक साइंस नहीं सीखा था, जो नए कॉन्सेप्ट्स दुनिया सीख रही थी, चाहे वो एस्ट्रोनॉमी हो गया, इंडिया तो बहुत हालांकि पहले से ही इन सब चीज़ों में माहिर था, यूरोप हाल ही में ये सब सीखना शुरू करता है रेनेसा के बाद। तो इन्होंने कहा कि ये कन्फ्यूशनिज्म के कारण ही हम लोग ग्रो नहीं कर पा रहे हैं एंड ये सारी चीज़ें सीख नहीं पा रहे और इसी कारण से हम लोग वेस्ट से पीछे हैं और इसी वजह से हमारे पीछे ये डर रहता है कि कहीं ये हमें कॉलोनाइज ना कर दे। तो सबसे पहले हमें इन पुराने ढर्रे को ढाना पड़ेगा और नए तरीके से चीज़ें शुरू करनी पड़ेगी। और इसी कड़ी में इन्होंने कुछ शैक्षिक सुधार भी किए, एजुकेशनल रिफॉर्म भी किए, जिसमें सबसे पहले क्या कहा कि हमारे लड़कों को यहाँ पे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इनको ब्रिटेन भेजो, फ्रांस भेजो, जापान भेजो। जापान से भी वो लोग बहुत इंस्पायर्ड थे क्योंकि वो भी उस समय बहुत तरक्की कर रहा था।
about to be the super power of Asia. तो यहाँ भेजा स्टूडेंट्स को पढ़ने के लिए और फिर वहाँ से कहा कि आप वहाँ के आइडियाज़ लेके आ जाओ, जो कि आपने जापान में भी देखा होगा। तो वहाँ से इनके स्टूडेंट्स वेस्टर्न आइडियाज़ लेके आते हैं, लिबरलिज्म का कॉन्सेप्ट लेके आते हैं, वहाँ की टेक्निक सीखते हैं, टेक्नोलॉजी सीखते हैं। एंड इनमें से बहुत सारे स्टूडेंट्स जो थे ना वो रिपब्लिकन हो रहे थे, क्योंकि उस ज़माने में मोनार्की उतना ज़्यादा यूरोप में इन्वॉल्व थी नहीं। तो इन्होंने गणतंत्र के बारे में सोचना शुरू किया कि हमारे यहाँ जो अभी सत्ता है वो एक मोनार्की है, क्विंग डायनेस्टी की है, इसको हटा के हम लोग जनता का शासन स्थापित करें। एजुकेशनल रिफॉर्म में एक चीज़ ये भी हुई कि इन्होंने सदियों पुराने चाइनीज़ एग्जामिनेशन सिस्टम को ही हटा दिया। ये काइंड ऑफ यूपीएससी था चाइना का, ठीक है। और इस ये एग्जामिनेशन बहुत अजीब था, ठीक है, इसके जरिए बहुत एलीट पोस्ट पर रिक्रूटमेंट होती थी। इसमें इन्होंने किया क्या और इसको एबॉलिश क्यों कर दिया, क्योंकि इसमें जो है ना साइंस और टेक्नोलॉजी के सवाल आते ही नहीं थे। The examination was completely based on the literary skill. आप ऐसा इमेजिन करो कि यूपीएससी में केवल इंग्लिश, हिंदी या लैंग्वेज पेपर हो तो कैसा होगा कि सारे सवाल लैंग्वेज का आएंगे, तो सारे बच्चे केवल लैंग्वेज ही पढ़ेंगे, वो कभी भी आर्ट एंड कल्चर के बारे में नहीं पढ़ेंगे, एनवायरनमेंट के बारे में नहीं पढ़ेंगे, साइंस एंड टेक के बारे में नहीं पढ़ेंगे, पॉलिटी के बारे में नहीं पढ़ेंगे। तो इसीलिए कहा कि ये जो एग्जामिनेशन सिस्टम है जिसको लेकर सारे लोग ऑब्सेस्ड रहते हैं, यही एक मेजर बैरियर है कि हमारे लोग मॉडर्न चीज़ों को सीख नहीं रहे, तो हम लोग इसको ही हटा देते हैं। अब जो है बच्चे एस्ट्रोनॉमी वगैरह पढ़ेंगे, मैथमेटिक्स वगैरह पढ़ेंगे। So this was basically the educational reform. So early reformers ने बहुत सारी कोशिशें की, एजुकेशनल रिफॉर्म्स की, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स की, बट अब ये ज़रूरत महसूस हुई कि हम लोग आगे नहीं बढ़ सकते जब तक इस क्विंग डायनेस्टी को ही ना हटाया जाए। तो उसके बाद एक रिवोल्यूशन होता है जिसके बाद इस डायनेस्टी को ख़त्म कर दिया जाता है। उस रिवोल्यूशन के बारे में थोड़ा सा समझते हैं। सो रिपब्लिक स्टैब्लिश किया गया, एक रिवोल्यूशन होता है 1911 में जिसको कहा गया चाइनीज़ रिवोल्यूशन, एंड इसको जिनहाई रिवोल्यूशन भी कहते हैं क्योंकि जो साल था 1911 का, as per the Chinese calendar ये जिनहाई ईयर था। इस रिवोल्यूशन के बाद पूरी तरीके से क्विंग डायनेस्टी खत्म हो गई थी। जैसे रशियन रिवोल्यूशन के बाद ज़ार का शासन खत्म हो गया, ऐसे ही इस रिवोल्यूशन के बाद भी क्विंग डायनेस्टी खत्म हो जाती है। एंड इसके बाद आता है रिपब्लिक जिसको लीड कर रहे थे Sun Yat Sen. So Republic was established in 1911 under Sun Yat Sen. अब सन यात सेन ने रिपब्लिक स्थापित कर दी, ऑफिशियली कह लें तो एक डेमोक्रेसी स्थापित करने का प्रयास यहाँ पे शुरू हो चुका है। लेकिन इस मोनार्की से डेमोक्रेसी का सफ़र अभी भी बहुत लंबा है, बहुत सारे चैलेंजेस अभी बीच में आएंगे, उसको एक एक करके देखते हैं कैसे कम्युनिस्ट पार्टी पिक्चर में आती है और फिर मॉडर्नाइजेशन होता है। इन सबको एक कड़ी के साथ समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आप समझे सन यात सेन के बारे में। ये बंदा एक लीडर है, ये बंदा चाहता तो बहुत लग्जीरियस लाइफ जी सकता था क्योंकि इसकी अपब्रिंगिंग बहुत लग्जीरियस हुई थी, एक अमीर किसान परिवार से आता था, but he chose to live an extraordinary life. He is considered to be the founder of modern China. एक लीडर थे रिपब्लिकन रिवॉल्यूशन के। एंड इनके जो तीन प्रिंसिपल्स थे उनसे इनकी साइकोलॉजी का आपको अंदाज़ा लगेगा। सबसे पहले बात करते थे नेशनलिज्म की, भाई राष्ट्रवाद फैलाना पड़ेगा, अगर हमें लोगों को यूनाइट करना है तो एक आ, वो होना चाहिए, भावना इनके अंदर होनी चाहिए राष्ट्रवाद की। फिर डेमोक्रेसी की बात करते थे, आ, फिर सोशलिज्म की बात करते थे क्योंकि अगेन ये जो रिवोल्यूशन था Chinese revolution, that was inspired by the Russian revolution, जो कि अगेन सोशलिस्ट मॉडल पे बेस्ड था। इन्होंने चार ग्रेट नीड्स की बात की कि भाई अगर हम लोग चार इन चीज़ों को सॉल्व कर दे, इन समस्याओं का निपटारा कर दे, फूड की समस्या का, क्लॉथिंग की, हाउसिंग की, ट्रांसपोर्टेशन की, तो जो आम जनमानस है वो सुखी संपन्न जिएंगे। इसके बाद हम लोग जो है मॉडर्नाइजेशन कर सकते हैं।
अब ये जो सन यात सेन की रिपब्लिक थी ये स्थापित तो हो चुकी थी, बट इसमें अब किस तरीके से डेवलपमेंट है उसको देख लेते हैं। तो इसको हमने प्रॉपर पीरियड बांटा। पहले 1912 से 26 के बीच क्या होता है उसको देखेंगे, फिर 1926 के से आगे क्या होता है उसको देखेंगे। सो, सबसे पहले होता क्या है, सन यात सेन तो बने थे प्रेसिडेंट 1911 में, बट उनको रिजाइन देना पड़ा फरवरी 1912 में from the post of president. ये इसलिए क्योंकि कहानी ये है कि सन यात सेन जब प्रेसिडेंट बने थे तो उन्होंने हराया किसको था, क्विंग डायनेस्टी को हराया। बेसिकली लड़ाई तो नहीं लड़ी थी, प्रोटेस्ट लीड किया था और इनको सपोर्ट किया था बियांग आर्मी ने। बियांग आर्मी एक यूनिट थी क्विंग डायनेस्टी की जिसके लीडर थे Yuan Shikai. He was the supporter of Sun Yat Sen. Yuan Shikai ने कहा कि सन यात, अगर तुम हमें प्रेसिडेंट नहीं बनाओगे तो मेरी आर्मी अपना सपोर्ट वापस ले लेगी। और सन यात इस बात को जानते थे कि अगर युआन शिकाई की आर्मी हमारा सब, अपना सपोर्ट वापस ले लेगी तो कंट्री में हमारे पास कोई मिलिट्री सपोर्ट रहेगा नहीं, और क्विंग डायनेस्टी पहले ही खत्म हो चुकी है, तो कंट्री एक तरीके से वैक्यूम बन जाएगी, यहाँ पे पावर वैक्यूम हो जाएगा और उसके बाद क्या होगा, यूरोपियन पावर यहाँ पे आके रूल करना शुरू कर देंगे। तो इन्होंने सूझबूझ से काम लेते हुए युआन शिकाई को प्रेसिडेंट बना लिया। युआन शिकाई 4 साल शासन करते हैं 1912 से लेकर 1916 तक। इनके शासनकाल को बियांग पीरियड कहा गया। पूरी तरीके से एक मिलिट्री रूल था, जैसा मिलिट्री रूल होता है प्रॉपर डिक्टेटरशिप वैसा ही था। एंड इनके ज़माने में जो बहुत सारे इनके कमांडर्स थे वो अलग अलग प्रोविंस में एक्टिव थे, तो उस प्रोविंस में उनका बहुत प्रभुत्व था, तो वो वहाँ के अपने को राजा मानते थे। तो वह क्या कि युआन की डेथ हो जाती है जब 1916 में। इसके बाद सन यात सेन ने सोचा कि वापस से मैं टेक ओवर करता हूँ एज ए प्रेसिडेंट। तो इनके जो कमांडर्स थे युआन शिकाई के, उन्होंने कहा कि आप तो हमारे लीडर हो ही नहीं, हमारे लीडर कौन है, हमारे लीडर युआन शिकाई है और वो तो चले गए हैं, तो हम आपको सपोर्ट नहीं देंगे। और उन्होंने करना क्या शुरू किया, जिस प्रोविंस में वो एक्टिव थे उस प्रोविंस का अपने आप को राजा मान बैठे और उस प्रोविंस को अपना मालिकाना हक मान बैठे। तो अब चाइना जो कि इतनी बड़ी टेरिटरी थी टिल 1916, ठीक है, युआन शिकाई के ज़माने में या क्विंग डायनेस्टी के ज़माने में भी वो कभी फ्रैगमेंटेड नहीं नहीं वो एक यूनिफाइड अथॉरिटी थी और इसी कारण से उपनिवेशवाद से वो बचा रहा। अब वो जो है छोटे छोटे टुकड़ों में बट गया था, जहाँ पे एक वॉरलॉर्ड दो वॉरलॉर्ड मिलकर सत्ता चलाते थे। That was the situation of China on the eve of 1916। Sun Yat Sen के सामने कुछ भी नहीं, क्योंकि मिलिट्री सपोर्ट तो है नहीं। अब जब मिलिट्री सपोर्ट नहीं है तो इन वॉरलॉर्ड को हटाएंगे कैसे? सबसे बड़ा चैलेंज अभी यही है कि वॉरलॉर्ड को हटाना है, इन सारे कमांडर्स को कंट्रोल करना है। अब क्या होता है, चाइना अलग अलग फ्रैगमेंट्स में बटा हुआ है, कोई एक यूनिफाइड अथॉरिटी नहीं है, सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है। कुछ वॉरलॉर्ड्स जो थे वो बहुत ज़्यादा पावरफुल थे, तो वही सारी डीलिंग्स करते थे, वही चाइना को हर जगह रिप्रेजेंट करते थे। तो वर्ल्ड वॉर वन शुरू हो जाता है, आप सभी को पता है 1914 में। और जब वर्ल्ड वॉर वन शुरू हुआ तो चाइना ने एंड दिस पीरियड ऑफ 1912 से लेकर 1926 तक ऑफिशियली कहते हैं, 1916 से लेकर 1927 तक ऑफिशियली कहते हैं कि वॉरलॉर्ड पीरियड है, जिसमें चाइना अलग अलग फ्रैगमेंट में बटा हुआ था और अलग अलग वॉरलॉर्ड जो है अलग अलग प्रोविंसेस को, अलग अलग रीजन्स को रूल करते थे। वर्ल्ड वॉर वन की शुरुआत में चाइना ने एलाइड पावर से संधि कर ली। चाइना मतलब कुछ वॉरलॉर्ड्स ने जो बहुत ज़्यादा प्रभावशाली थे और जो चाइना को हर जगह रिप्रेजेंट करते थे, ठीक है। सन यात सेन भी एक्टिव है बट बहुत छोटे से रीजन में, उनके पास कोई आर्मी तो है नहीं।
तो उन्होंने अलाइड पावर से डीलिंग कर ली, अलाइड पावर ने इन्हें धोखा दे दिया और इसके बाद शुरू होता है मई फोर्थ मूवमेंट, जो कि 4 मई 1919 को शुरू हुआ था। ये ठीक वैसा ही मूवमेंट है जो हमने सत्याग्रह शुरू किया था, रॉलेट सत्याग्रह। हमें भी अंग्रेज़ों ने वादा किया था कि अगर आप हमें अपनी आर्मी देंगे, इंडियंस को कहा, तो हम आपको आज़ादी दे देंगे। आज़ादी की तो बात नहीं थी, डोमिनियन स्टेटस देंगे, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन देंगे, जो कि उन्होंने नहीं दिया और रॉलेट एक्ट लागू कर दिया। तो इसके बिहाफ में रॉलेट सत्याग्रह होता है, फिर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट भी होता है। ऐसे ही इनके साथ क्या धोखा हुआ चाइनीज़ के साथ, इन वॉरलॉर्ड ने एक संधि कर ली थी अलाइड पावर से कि हम आपको अपनी आर्मी देंगे, बदले में आपको क्या करना पड़ेगा, आपको हमारी जो सीज्ड टेरिटरीज है, जो जापान ने ली है, जो रशिया ने ली है, जो आपने ली है, ब्रिटेन की स्पेसिफिकली बात करें, वो सब लौटानी पड़ेगी। तो जो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट खत्म हुआ, उसके बाद पोस्ट वॉर पीस कॉन्फ्रेंस हुआ, सम्मेलन हुआ, उसमें यूरोपियंस ने कहा, अलाइड पावर ने कहा कि हम आपको कुछ भी नहीं देंगे। They did not give back the territories they seized from China. अब इसके बाद जो जनरल लोग हैं, सिविलियंस हैं, वो सड़कों पर उतर गए। इसमें स्टूडेंट्स थे, इसमें इंटेलेक्चुअल्स थे, इसमें वर्कर्स थे, एंड उन्होंने ये डिमांड करनी शुरू की कि भाई हमने अपनी आर्मी क्यों भेजी थी आखिर। और यहाँ से फिर मई फोर्थ मूवमेंट से ही आप देखेंगे तो सीसीपी शुरू होती है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना। इसकी जो बुनियाद है मई फोर्थ मूवमेंट में ही रखी गई है। मई फोर्थ मूवमेंट की आप अगर डिमांड्स को समझेंगे ना तो आपको सीसीपी का पूरा आइडियोलॉजिकल बेस समझ में आएगा। मई फोर्थ मूवमेंट की डिमांड क्या थी? सबसे पहला कि हमें रियलिस्टिक ट्रेडिशन को अडॉप्ट करना है, इसको समझने की कोशिश करो। ये ये क्या कह रहे हैं कि चाइना के वॉरलॉर्ड्स ने ऐसा क्यों नहीं सोचा कि ये हमें धोखा दे देंगे कल को? कि इसलिए नहीं सोचा क्योंकि ये बहुत हमारी जो दिमाग है, हमारा जो पूरी अपब्रिंगिंग है वो कन्फ्यूशनिज्म की आइडियोलॉजी पे होता है, जो एक आइडियलिस्टिक आइडियोलॉजी है, जो सोचता है कि सारी दुनिया सही है और जैसे हम हैं वैसे ही सारी दुनिया है। ऐसा बिल्कुल नहीं है, दुनिया में रियलिस्टिक होकर जीना पड़ेगा, नहीं तो हम भी पीछे रह जाएंगे। तो अगर इन लोगों ने ये सोचा होता कि कल को हमें अलाइड पावर धोखा देंगे तो इनके पास कोई प्लान भी तैयार होता, बट चूंकि ये कन्फ्यूशनिज्म के द्वारा बड़े हुए हैं और हमारी पूरी जो 2000 सालों की हिस्ट्री है वो इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित रही है, इस वजह से जो है इन्होंने ऐसा सोचा ही नहीं और हम इस मुहाने पे आ गए हैं कि हमने इनको तन मन धन से सपोर्ट किया, बट ये अब धोखा दे देते हैं। उसके बाद इन्होंने ये डिमांड की कि हमें वेस्टर्न साइंस सीखने की ज़रूरत है, हम अपने यहाँ डेमोक्रेसी लाने की ज़रूरत है, राष्ट्रवाद फैलाने की ज़रूरत है, नहीं तो हम इनके ही मर्जी पे चलते रहेंगे, इनके इशारों पे चलते रहेंगे। फिर उन्होंने कहा कि हमें फॉरेनर्स को हटाना पड़ेगा, अपने यहाँ से जितने भी फॉरेन ऑक्यूपेशन है, जो भी इन्वॉल्वमेंट है, सबको हटाना। Then they talked about use of simple language in writing, जिस कारण से जो लैंग्वेज है वो सब सीख पाए और लिटरेसी बढ़ पाए। ये चीज़ जापान ने भी की थी। जापान ने जब अपने अल्फ़ाबेट को बहुत सिंपल कर दिया तो अब बहुत सारे लोग साक्षर हो रहे थे क्योंकि अब सीखना आसान था। उसके बाद इन्होंने बात की बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट के बारे में कि भाई फुट बाइंडिंग एबॉलिश करो। इसके बारे में थोड़ा सा आप सीखेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत दयनीय कॉन्सेप्ट। होता क्या था, चाइना में महिलाओं के पैर बांध देते थे। वो कहते थे कि जितने पैर आपके छोटे रहेंगे, जितने शेप में रहेंगे, ठीक है, पैरों का भी शेप होता था, वो उनकी फेमिनिन ब्यूटी का एक सिंबल था, वो आपकी ब्यूटी में ऐड ऑन होगा, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ होता है ना कि गाल ऐसे होने चाहिए, नाक ऐसे, आँख ऐसे होने चाहिए, ठीक है, तो वैसे चाइना में पैर भी एक फेमिनिन ब्यूटी का सिंबल था। एंड उस वजह से एडोलसेंस से ही जो है बच्चों के जो बच्ची बच्चियाँ होती थी उनके पैर बांध दिए जाते थे, उनको बहुत छोटे जूते जानबूझ के पहनाए जाते थे ताकि पैरों की ग्रोथ रुक जाए और एक स्पेसिफिक ग्रोथ हो। इस कारण से जो है पैर उनके दो भागों में कभी कभी कट भी जाते थे, एक मार्क आ जाता था, कट जाते थे प्रॉपर। स्क्रीन पे आपकी इमेज आ रही होंगी।
इसको करने की दो वजह थी। एक तो इसको ब्यूटी का सिंबल माना जाता था, ठीक है, जिसके पैर जितने ज़्यादा छोटे रहेंगे, यू नो आपने सुना भी होगा, चाहे चीनी गुड़िया के पैर या जापानीज़ गुड़िया के पैर, तो उन, उनको उनको उतना ज़्यादा पसंद किया जाएगा। और दूसरा रीज़न ये दिया जाता है कि पैर जब आप बांध देते हो, उनकी ग्रोथ को रोक देते हो, तो पैर पूरी तरीके से फ्लैट बन जाता है। जैसे आप जब पाइलिंग करते हो तो जो इक्विपमेंट आपके सामने होता है बहुत फ्लैट होता है, जिससे आप मिट्टी को पाइल करते हो, वैसे ही आपका पैर पूरी तरीके से फ्लैट होगा। ऐसे जनरली हमारा पैर ना थोड़ा सा ऐसे ऐसे ऊपर से उठा होता है, ठीक है, थोड़ा गैप रहता है उसमें। तो जब आप फ्लैट पैर के साथ काम करते हो ना, तो आप ज़्यादा देर तक खड़े रह सकते हो, ज़्यादा देर तक एग्रीकल्चरल फील्ड्स में काम कर सकते हो, खेतों में काम कर सकते हो। तो इसीलिए ये फुट बाइंडिंग की जाती थी। इन्होंने कहा कि जो फुट बाइंडिंग है एक सब्जुगेशन, महिलाओं के सब्जुगेशन को दिखाता है, जो कि अगेन कन्फ्यूशनिज्म का ही कॉन्सेप्ट है कि महिलाओं को ओबीडियंट रहना चाहिए अपने जब पिता के प्रति, अपने पति के प्रति, एंड जब बच्चे बड़े हो जाए तो बच्चों के भी प्रति। सो इस फुट बाइंडिंग को भी अबॉलिश करने की बात की गई, मैरिज में इक्वालिटी लाने की बात की गई, और यहाँ से जो है सीसीपी का इमरजेंस होता है। इन्हीं स्टूडेंट्स यूनियन ने बाद में एक पार्टी बना ली। सो अब हम लोग चाइना में जो भी होता है इस दस सालों में 1916 से लेकर 1927 तक, क्योंकि 1912 से 16 तक तो युआन शिकाई भाई साहब का शासन रहा, इसके बाद वॉरलॉर्ड पीरियड आ गया। तो इस पूरे वॉरलॉर्ड पीरियड में दस सालों में क्या क्या हुआ उसको समराइज्ड मैनर में समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले के एम टी, के एम टी एक पार्टी है सन यात सेन की, जिसको किमिंतांग कहते हैं, कहीं कहीं पे इसे जी एम टी भी कह, कह, कहा जाएगा, यानी कि क्योमिंतांग। उसके बाद आती है सी सी पी। सीसीपी इमर्ज होती है इसी मई फोर्थ मूवमेंट से, और तीसरी पार्टी है वॉरलॉर्ड्स। अब इन दोनों को पता है कि हमारे सामने जो सबसे बड़ी समस्या है, सबसे बड़ा चैलेंज है, वो है वॉरलॉर्ड्स, क्योंकि जब तक इन्हें हम हटाएंगे नहीं तब तक चाइना यूनिफाई नहीं होगा और तब तक कुछ हम ग्रोथ कर नहीं सकते, जो भी हमारे दिमाग में वो नहीं इंप्लीमेंट कर सकते। सो अब ये दोनों मिलकर इन दस सालों में वॉरलॉर्ड्स के खिलाफ लड़ाई लड़ते हैं। So this is called a period of turmoil. ये जो दस सालों का पीरियड था उसको पीरियड ऑफ टर्मोइल कहते हैं, जिसमें ये दोनों मिलकर वॉरलॉर्ड से लड़ रहे थे। अब 1927 तक बहुत हद तक वॉरलॉर्ड्स कंट्रोल में आ जाते हैं। फिर केएमटी के जो तत्कालीन लीडर हैं चियांग केशेक, जिनके बारे में आगे हम पढ़ेंगे, उनको ऐसा लगने लगा कि हमें तो सीसीपी की ज़रूरत ही नहीं है, ये तो एक छोटा सा ग्रुप है स्टूडेंट्स का, यंग रिवोल्यूशनरीज हैं, मनचले लोग हैं, इनको हम लोग हटा देते हैं, इनके बिना भी हमारा काम हो जाएगा। फिर केएमटी के लोगों ने सीसीपी को निकालना शुरू कर दिया, ठीक है, और केएमटी धीरे धीरे जो अभी तक लेफ्ट विंग पार्टी मानी जाती थी, धीरे धीरे राइट विंग पार्टी बन गई। चियांग केशेक थोड़े से मिलिटराइज ग्रोथ पे ज़्यादा फोकस रहता था उनका, कैपिटलिस्ट माइंडसेट के हो गए। तो जो सोवियत फोर्सेस अभी तक केएमटी को सपोर्ट करती थी, उन्होंने कहा कि अब हम केएमटी को सपोर्ट नहीं करेंगे क्योंकि इसकी आइडियोलॉजी तो वेस्टर्न पावर से मिलती जुलती है, यूरोप से मिलती जुलती है। तो उन्होंने फिर सपोर्ट करना शुरू कर दिया सीसीपी को। तो अब केएमटी और सीसीपी, सीसीपी जो कि बहुत छोटी पार्टी थी, वो अब सीसीपी और केएमटी से लड़ेंगे 1927 से लेकर उन्नीस सौ उनचास तक। That is basically the civil war of China, जिसके बारे में भी थोड़ा सा Intro मैं आपको दूंगा इस चैप्टर में। अब आगे बढ़ते हैं, 1912 से उन्नीस सौ उनचास के बीच क्या क्या हुआ पूरे रिपब्लिक ऑफ चाइना में, उसको देखेंगे। 12 से 26 के बीच हमने देख लिया, पहले सन यात सेन आते हैं, उनको हटा दिया गया, युआन शिकाई है, युआन शिकाई चार सालों तक शासन करता है। उसके बाद वॉरलॉर्ड पीरियड आया और उस दौरान जो है अलग अलग चीज़ें होती है, जैसे मई फोर्थ मूवमेंट हुआ, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हो गया। अब चियांग केशेक आते हैं। चियांग केशेक बेसिकली आते कब है, सन यात सेन की डेथ हो गई and he was considered to be the right hand of Sun Yat Sen. तो इन्होंने टेक ओवर कर लिया पार्टी को after the death of Sun Yat Sen in 1925।
इनके सामने जो सबसे बड़ी समस्या थी वो थी हमें वॉरलॉर्ड को कंट्रोल करना है, ठीक है। सो इन्होंने एक नॉर्दर्न एक्सपेडिशन लॉन्च किया था 1926 में with the help of CCP and with the help of Soviet forces, Soviet resources also. वही पैसे से सपोर्ट कर रहे थे, आर्म्स वगैरह सब वही प्रोवाइड कराते थे। इन वॉरलॉर्ड्स को कंट्रोल करना इसलिए जरूरत था, ज़रूरी था क्योंकि ये जो वॉरलॉर्ड्स हैं ये रिपब्लिकन तो थे नहीं, ये थोड़े से कैपिटलिस्ट माइंडसेट के थे और इनका यूएसए और यूरोप से अच्छा खासा रिश्ता होता था। तो सोवियत ने कहा कि भाई इसको कंट्रोल करो और हम तुम्हारे इसमें मदद करते हैं। नॉर्दर्न एक्सपेडिशन सक्सेसफुल रहा एंड कहा जाता है कि बहुत हद तक वॉरलॉर्ड्स कंट्रोल भी हुए। इनके बारे में खास बात ये है, अब इनकी साइकोलॉजी को आप समझने की कोशिश करो, ये एक मिलिट्री लीडर है, ठीक है, एंड इनका जो माइंडसेट है प्रॉपर मिलिट्री वाला है, जैसे युआन शिकाई का था वैसा ही इनका भी है। इन्होंने कहा कि भाई हमें रैशनल कन्फ्यूशनिज्म अपनाना पड़ेगा, आइडियल नहीं, रैशनल, ठीक है, जो चीज़ें अभी के ज़माने में रेलेवेंट है वही हम इंप्लीमेंट करेंगे। एंड ये ऑपरेट करते थे वहाँ से, एक छोटी सी टेरिटरी है, अभी कोरोना वायरस के ज़माने में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई थी वुहान जो पूरा प्रोविंस था, वहाँ से ये ऑपरेट करते थे। उस ज़माने में कहा ना कि किसी के पास प्रॉपर चाइना का एक्सेस नहीं था, सब छोटे छोटे अपने इलाके में बटे हुए हैं एंड सब अपने अपने इलाके से रूल करते हैं। हालांकि धीरे धीरे जो है रिपब्लिक ऑफ चाइना इतना बड़ा होगा कि इसके पास एक मेजोरिटी ऑफ इलाका चाइना का आएगा एंड then फिर सीसीपी उसको टेक ओवर कर लेगी एंड फिर ये जो है people's Republic of China ultimately उन्नीस सौ उनचास में बनता है, जो अभी आप मैप देखते हो। इन्होंने महिलाओं पे फोकस किया, उन्होंने कहा कि भाई चार चीज़ें महिलाओं को डेवलप करनी पड़ेगी। सबसे पहले तो प्योरिटी उनके दिमाग में होनी चाहिए, चेस्टिटी जिसको कहते हैं, अपीयरेंस पे काम करना पड़ेगा, स्पीच पे, बोली वाणी पे काम करना पड़ेगा एंड then work में उनको डेडिकेटेड होना पड़ेगा। चियांग कैशेक के सामने तीन बड़े चैलेंजेस है। सबसे बड़ा चैलेंज कि भाई हमें वॉरलॉर्ड को कंट्रोल करना, फिर जो कुछ रीजनल लीडर्स उभर के सामने आ रहे हैं जो रिपब्लिक की बात करते हैं, जो थोड़ा सा कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी के, उनको हटाना है, एंड तीसरी चीज़ सीसीपी। हमने आपको कहा ना कि धीरे धीरे चियांग कैशेक का जो माइंड है पूरी तरीके से कैपिटलिस्ट हो जाएगा एंड वो सीसीपी को हेट करना शुरू कर। तो ये तीन चैलेंजेस थे, इनको इन्होंने टैकल किया, ठीक है। पहले तो वॉरलॉर्ड को कंट्रोल किया और फिर सीसीपी को हटाया, जिसके बहुत बुरे परिणाम होते हैं। एंड इन द माइंडसेट ये एक मिलिटराइज्ड डिक्टेटर ही थे, तो इन्होंने उस प्रकार से ही अपनी डेवलपमेंट रखी। तो इस पूरे रिपब्लिक में क्योंकि सन्यास सेन के ज़माने, सन्यास सेन को बहुत कम टाइम मिला, 1911 में आते हैं बेचारे, और फिर 1916 में जो है युआन शिकाई की डेथ हुई, उसके बाद 10 सालों तक इन्होंने संघर्ष ही किया। इनके पास तो कोई कुछ टाइम रहा ही नहीं कि वो कुछ ग्रोथ कर पाए, कुछ डेवलपमेंट कर पाए। तो जो ज़्यादातर डेवलपमेंट हुई है वो चियांग कैशेक के ज़माने में ही हुई है। उसमें हम लोग बात करते हैं इंडस्ट्रियल ग्रोथ की, तो इंडस्ट्रियल ग्रोथ बहुत स्लो था, लिमिटेड था, क्योंकि इनका फोकस पूरी तरीके से मिलिट्री पे है। अभी इन्होंने सन्यासन के प्रिंसिपल को पूरी तरीके से इग्नोर किया हुआ है। वो जो प्रिंसिपल था कि हमें पॉवर्टी हटानी है, वो जो प्रिंसिपल था कि सोशलिज्म लाना है, एक डेमोक्रेसी स्थापित करनी, इन सब पे कोई भी तवज्जो ही देते नहीं, जो कि एक बहुत बड़ा कारण बना इस कम्युनिस्ट, इस, इस केएमटी पार्टी के फॉल का। Industrial growth was slow and limited. कुछ एक शहर थे जैसे शंघाई, वहाँ पे अच्छा अच्छी खासी ग्रोथ हो रही थी, बाकी जो है शहर वगैरह शिथिल ही पड़े थे। बहुत कम मॉडर्न इंडस्ट्रीज़ होती थी, जैसे शिप बिल्डिंग वगैरह हो, ये सब बहुत कम थे। तो इंडस्ट्रीज़ के नाम पे होता क्या था, छोटी छोटी दुकानें होती थी जो छोटा मोटा कुछ प्रोड्यूस करके देती थी, that's all. So that was all the industrial growth. Working hours बहुत लंबे होते थे, कंडीशन बहुत ख़राब होती थी काम करने की, और इसके कारण से जो वर्कर्स बहुत ज़्यादा नाराज़ होते थे, डिससेटिस्फाइड होते थे। और इनके ज़माने में अगर बात करें चियांग कैशेक के, रिपब्लिक ऑफ चाइना के ज़माने में, तो कुछ सोशल और कल्चरल चेंज भी हुए। सबसे पहले तो इन्होंने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस खोलना शुरू किया, स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़ जगह जगह पे ओपन की जाती है। जो यूनिवर्सिटीज़ पहले ओपन थी उनको अच्छे से रिफॉर्म किया जाता है, रिस्ट्रक्चर करके पढ़ाई शुरू होती है।
जर्नलिज्म का ग्रोथ हुआ, अब लोग पेपर पढ़ रहे थे, अखबारात पढ़ रहे थे, इसमें कुछ मैगजीन्स बहुत पॉपुलर होती है, जैसे एक लाइफ वीकली करके मैगजीन थी जो ज़िया तैफ़न करके एक जर्नलिस्ट थे वो एडिट करते थे, वो बहुत पॉपुलर थी। फिर आ, लोगों ने चूँकि अब वो अखबार पढ़ते थे तो वो ग्लोबल लीडर्स के बारे में जानने लगे, वो गांधी के बारे में इंटरेस्ट रखने लगे, वो कमाल अतातुर्क तुर्की के बारे में जानने लगे। तो इस तरीके से लोगों में अवेयरनेस का कॉन्शियसनेस ऑफ अवेयरनेस जो डेवलप हुई है वो चियांग किशेक के ज़माने में डेवलप हुई है। अब जो है लोग ये देख रहे हैं कि भाई हम लोग चीज़ों को जो पढ़ रहे हैं वो चीज़ें तुम्हारे यहाँ लागू हो नहीं रही है, हमारे यहाँ पॉवर्टी नहीं हट रही, हमारे यहाँ जिस डेमोक्रेसी की बात कमाल अतातुर्क कर रहे हैं या गांधी कर रहे हैं वो तो इम्प्लीमेंट हो नहीं रहा है। इन सब कारणों की वजह से के एम टी जो है अल्टीमेटली फॉल कर जाती है। उन्नीस सौ उनचास में इसको वाइंड अप करना पड़ा, चाइना से हट के उसको ताइवान शिफ्ट होना पड़ा और सी सी पी जो है सत्ता में आ जाती है। ये उन्नीस सौ बारह से उन्नीस सौ छब्बीस तक आपने देखा ना कि सी सी पी के एम टी साथ में लड़ रहे थे, फिर उन्नीस सौ छब्बीस से उन्नीस सौ उनचास तक ये दोनों आपस में लड़ेंगे और अल्टीमेटली कम्युनिस्ट पार्टी विजयी होती है अपने रिफॉर्म्स के कारण भी, और रिपब्लिक ऑफ चाइना यानी कि जो के एम टी है वो हारती है इस इन गलतियों के कारण भी। तो कौन सी गलतियाँ? सबसे पहली गलती कि भाई इनका सोशल बेस बहुत नैरो था, ये ज़मीन पे उतरते नहीं थे। खास करके चियांग किशेक के ज़माने की बात करें तो पूरा फोकस इनका मिलिट्री डेवलपमेंट पे था। लिमिटेड पॉलिटिकल विजन, सन यात सेन के बाद जो है पॉलिटिकल विजन पूरी तरीके से ब्लैंक था कि हमें आगे कैसे बढ़ना है। इनको लगता था कि हम लोग वॉरलॉर्ड को कंट्रोल कर लेंगे और कम्युनिस्ट को हटा देंगे तो चाइना पूरा स्टेबल हो जाएगा। ऐसा तो होने वाला नहीं था। जो स्थिति पाकिस्तान में होती है, जैसे जिन्ना की डेथ हो जाती है पाकिस्तान बनने के ठीक एक साल बाद, और जिन्ना ही सुप्रीम लीडर थे, उनका तो कोई राइट हैंड या लेफ्ट हैंड लेफ्ट हैंड था ही नहीं, सारे तो उनके चमचे थे, ठीक है। तो जब उनकी डेथ हो जाती है तो पाकिस्तान पूरा ब्लैंक था कि हमें क्या बनाना है। जैसे कि स्पीच कोट की जाती है कि जिन्ना ने एक स्पीच दी थी कि भाई पाकिस्तान एक सेकुलर नेशन बनेगा जहाँ पे सब सभी धर्मों को आज़ादी रहेगी। क्या बनाना था पाकिस्तान को ये केवल जिन्ना को पता था, शायद उनको भी नहीं पता था। तो जब उनको ही नहीं पता है तो बाकियों को कैसे पता रहेगा। सो एक पॉलिटिकल ब्लैंकनेस के कारण पाकिस्तान यहाँ पे पहुँचा है। यही ब्लैंकनेस जो है रिपब्लिक ऑफ चाइना यानी कि के एम टी पार्टी को ख़त्म कर देती है, क्योंकि पॉलिटिकल विजन ही खत्म हो गया। लैंड रिफॉर्म्स जिसकी जिसका वायदा सन यात सेन ने किया था वो इम्प्लीमेंट नहीं किए जा रहे थे। फिर मिलिट्री ऑर्डर एम्फेसिस किया जा रहा था, इसको जोर जोर शोर से इसको इम्पोज कर रहे थे ये लोग, ठीक है, क्योंकि मिलिट्री डिक्टेटर ही थे चियांग कैशेक, ये मिलिट्री कमांडर थे जो कि सपोर्ट करते थे सन यात सेन को। इनइक्वालिटीज़ रिमूव करने में कोई इंटरेस्ट नहीं था इनका, हर उस सोशलिज्म के एस्पेक्ट में इंटरेस्ट नहीं था जो सन यात सेन ने कोशिश की थी करने की। So these were the reason. Price hikes बहुत ज़्यादा हो गया, प्राइस बढ़ बहुत ज़्यादा गया। जैसे एक चार्ट आप यहाँ पे देखो तो उन्नीस सौ सैंतीस में जितने पैसों में दो जोड़ी एक जोड़ी बैल मिलता था, ठीक दो साल बाद उतने पैसों में एक सोर मिलने लगे। ठीक उन्नीस सौ इकतालीस में दो साल बाद एक बोरा चावल मिलने लगे। ठीक दो साल बाद उतने ही पैसों में अब मुर्गी बिक रही थी, दो अंडे, फिर एक piece of coal and then फिर एक शीट ऑफ पेपर। मतलब आप समझो कि इस बारह सालों में पैसे की वैल्यू कितनी कम हो गई, इन्फ्लेशन कितना ज़्यादा बढ़ गया। सो इन सब कारणों की वजह से अल्टीमेटली जो है Republic Republic of China, Republic of China मतलब वो जो पूरा उन्होंने सेटअप स्थापित किया था उसको इन्होंने रिपब्लिक ऑफ चाइना नाम दिया। एंड जो पार्टी थी वो थी क्योमिंतांग, जिसको के एम टी कहते हैं। तो इन सब कारणों की वजह से के एम टी का पूरा सोशल बेस गड़बड़ा गया, लोगों ने सपोर्ट खींच लिया। जिस तरीके से दो हज़ार चौदह में अल्टीमेटली कांग्रेस से बहुत ज़्यादा सपोर्ट खींच लिया गया और बीजेपी में सारे लोगों ने इन्वेस्ट कर दिया, वैसे यहाँ से सपोर्ट खींच के सारे लोग अब सीसीपी को सपोर्ट करने लगे। और क्यों करने लगे उसके पीछे भी कारण। तो अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और सीसीपी की कहानी को समझने की कोशिश करेंगे। उसके पहले समराइज मैनर में देख लेते हैं कि आखिर इस पूरे 1916 से उन्नीस सौ उनचास के बीच हुआ क्या क्या। तो इसको दो पीरियड में हमने बांटा, 1916 से 1927 एंड then 1927 से उन्नीस सौ उनचास। इस पीरियड में के एम टी सी सी पी साथ मिलकर इनसे लड़ रहे थे, ठीक है। सो एंड ये जो पीरियड है उन्नीस सौ सत्ताईस से उन्नीस सौ उनचास का, इसमें के एम टी आ जाते हैं, सी सी पी आ जाते हैं, वॉरलॉर्ड्स खत्म हो चुके थे, उनकी जगह पे जापानीज आ गया। वो क्या रहा है, पहले तो के एम टी और सी सी पी आपस में लड़ रही क्योंकि इनको सत्ता चाहिए। बीच में जापानीज भी जब देखते हैं कि के एम टी भी कमज़ोर है क्योंकि सोवियत ने इनसे अपना सपोर्ट कम कर लिया है, खींच लिया, और सीसीपी जिनको सोवियत सपोर्ट कर रहा है उनका उनकी चाइना में अच्छी खासी इन्फ्लुएंस है ही नहीं, तो इनको एक वैक्यूम दिखा और ये चाइना में उतर जाते हैं। इन्होंने कॉलोनीज बनानी शुरू की, चाइना पे जुल्म करना शुरू किया। तो फिर कुछ समय के लिए सीसीपी और के एम टी जो है जापानीज वॉर, सीनो जापानीज वॉर में साथ मिलकर लड़ते हैं। हालांकि कॉपरेशन बहुत कम था, बट कुछ समय के लिए साथ मिलकर जापानीज से लड़े। अल्टीमेटली जो जापानीज वॉर खत्म होता है, वर्ल्ड वॉर सेकंड भी खत्म हुआ, उसके बाद फिर लड़ाई होती है शुरू एंड then CCP ने के एम टी को हरा दिया and K M T fled to Taiwan और सीसीपी ने पूरे चाइना पे कब्जा कर लिया, जो कि आज का पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है और ताइवान रिपब्लिक ऑफ चाइना कहा जाता है ऑफिशियली, जहाँ पे के एम टी का शासन। So that is basically the summary. अब आगे बढ़ेंगे, कम्युनिस्ट पार्टी की चीज़ों को पढ़ना शुरू करेंगे कि इसका कैसे इमरजेंस हुआ एंड कैसे इन्होंने जो है पूरे के पूरे चाइना को टेक ओवर किया है। के एम टी की कहानी से आगे बढ़ते हुए अब शुरू करते हैं कम्युनिस्ट पार्टी की कहानी। So here we have Communist Party of China. सबसे पहले समझेंगे कि इसका आखिर उदय कहाँ से होता है। So the root of emergence lied on May fourth movement. ये जो चार मई को मूवमेंट शुरू हुआ था अगेंस्ट पीस कॉन्फ्रेंस, वहाँ से इस पार्टी का उदय होता है। बेसिकली क्या हुआ, ऑफिशियली तो ये एक जुलाई उन्नीस सौ इक्कीस को फाउंड हुआ। ये शुरुआत में कुछ स्टूडेंट्स का ग्रुप था जो कि बहुत रेडिकल आइडियोलॉजी, मतलब बहुत एक्सट्रीम कम्युनिज्म को मानने वाले थे और ये इन लिबरल विचारधाराओं को सपोर्ट करते थे, सारे ट्रेडिशन के खिलाफ थे और उनका ये मानना था कि हम इतने दिनों से इस कन्फ्यूशनिज्म को और इस और ये आइडियलिस्टिक मॉडल को मानने के कारण ही इस कगार पे पहुँचे कि हमने एलाइड पावर का साथ दिया और वर्ल्ड वॉर वन में वो विजयी हुए, फिर भी हमें जो है हमारी छीनी हुई टेरिटरीज वापस नहीं मिली। सो, ये कहानी है बेसिकली। तो ये जो ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स था ना, इनको बेसिकली मोटिवेशन मिली थी रशियन रिवॉल्यूशन से। It was inspired by Russian revolution, communist ideology. शुरुआत में बहुत छोटी पार्टी थी, इसको सोवियत यूनियन सपोर्ट किया करते थे। उस टाइम सोवियत यूनियन केएमटी को मेजरली सपोर्ट करती थी क्योंकि केएमटी एक वेल ऑर्गेनाइज्ड पार्टी थी। सीसीपी बहुत छोटी पार्टी है, एक आप ग्रुप ऑफ पीपल मान ले स्टूडेंट्स का, इंटेलेक्चुअल वगैरह का, अभी ये इतने बड़े नहीं हुए टिल नाइनटीन थर्टीज़ I think, ठीक है, जब ये स्प्लिट होता है इनका केएमटी से, उसको भी देखेंगे। तो रशिया का क्या रोल रहा इस कम्युनिस्ट पार्टी के उदय में? सबसे पहले रशिया ने क्या करा, जब रशियन रिवोल्यूशन होता है बोल्शेविक वाला, उसके बाद उन्होंने एक संगठन बनाया कॉमिंटर्न करके, शॉर्ट फॉर्म में कॉमिंटर्न, एक्चुअल में नाम है कम्युनिस्ट इंटरनेशनल, जिसको थर्ड इंटरनेशनल भी कहा गया क्योंकि इससे पहले दो और कम्युनिस्ट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बन चुके थे अलग अलग टाइम पीरियड पे। इसको मार्च उन्नीस सौ अठारह में स्थापित किया गया। इसका काम क्या था कि दुनिया भर में जो अलग अलग जगह हैं वहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टीज़ को सपोर्ट करना। इंडिया में भी जो एम एन रॉय थे वो इससे एसोसिएटेड थे। फिर दुनिया भर में चाहे क्यूबा की बात करें, वियतनाम की बात करें, हर जगह पे जहाँ पे भी कम्युनिस्ट पार्टीज आती थी उनको ये पैसे से, अपने रिसोर्सेज से सपोर्ट दिया करते थे। अब ये जो है सोवियत यूनियन ये अभी मेजरली केएमटी को सपोर्ट कर रही है, क्योंकि सन यात सेन की भी जो आइडियोलॉजी है वो सोशलिस्ट आइडियोलॉजी ही है। और ये जो सीसीपी है तो भी बहुत छोटी पार्टी है, ठीक है, अभी एक प्रॉपर पार्टी के तौर पे इवॉल्व हुई भी नहीं है। लेकिन 1927 तक जैसा हमने देखा था चियांग किशेक के ज़माने में स्प्लिट हो जाता है। 1927 तक ये दोनों साथ लड़े अगेंस्ट द वॉरलॉर्ड्स, बट 27 तक वॉरलॉर्ड्स बहुत कंट्रोल में आ गए थे क्योंकि 26 में जो नॉर्दर्न एक्सपेडिशन लॉन्च किया गया था दैट वाज क्वाइट सक्सेसफुल। इसके बाद क्या होता है, चियांग किशेक को लगा कि हमारे हमें इनकी ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ज़्यादा रेडिकल थे, तो इन चियांग किशेक को लगता था कि ये हमारा काम बिगाड़ेंगे, सो इनको हटा दिया। सीसीपी को पूरी तरीके से जितने भी इनके मेंबर्स इनको ब्रूटली अप्रेस करना शुरू किया और ऑफिशियली निकाल भी दिया, ठीक है। इसके बाद केएमटी में क्या होता है ना, एक छोटी सी बैकग्राउंड स्टोरी में आपको बता देता हूँ, हालांकि किताब में तो नहीं है। केएमटी में क्या हुआ, जब चियांग किशेक ने ये कदम उठाया, सीसीपी के मेंबर्स को निकालना शुरू किया, तो केएमटी में खुद स्प्लिट हो गया। एक तबका वो हो गया जो चियांग किशेक को सपोर्ट करता था, जिसको इंटेलेक्चुअल्स कहते हैं कि they were quite right right winger, और एक तबका जो लेफ्ट विंगर था जो सन यात सेन को सपोर्ट करता था, ठीक है। और सन यात सेन को सीसीपी वाले भी अपना आइडल मानते हैं, वो अपना फोर फादर मानते हैं कि भाई इनकी ही आइडियोलॉजी पे, और चियांग किशेक को सपोर्ट नहीं करते क्योंकि कहा जाता है कि वो लास्ट में जो है कैपिटलिस्ट माइंडसेट के हो गए थे, राइट विंगर हो गए थे। तो केएमटी में भी स्प्लिट होता है, केएमटी में जो लेफ्ट विंग था ये भी जाके फिर सीसीपी से मिल जाता, तो सीसीपी का साइज उसके बाद से बढ़ जाता है जब से स्प्लिट होता है। अब हम लोग चाइनीज सिविल वॉर के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि उस दौरान क्या क्या चीज़ें हो रही थी, तब आपको पता चलेगा कि सीसीपी एक्चुअली में कैसे पावर में आई है। एक छोटा सा स्टूडेंट यूनियन जिसमें चंद इंटेलेक्चुअल्स थे, एक रेडिकल आइडियोलॉजीज थी, कोई प्रॉपर आर्मी की बैकिंग नहीं है, रिसोर्सेज भी बहुत कम है, तो ये कैसे सत्ता पे कंट्रोल पाते इतने पूरे चाइनीज टेरिटरी की, उसको देखते हैं। तो सिविल वॉर का समझना उसमें बहुत ज़रूरी है। सिविल वॉर शुरू होता है 1927 से, उससे पहले का जो दस बारह साल है उसको हम लोग पीरियड ऑफ टर्मोइल कहते हैं, जिसमें अलग अलग फ्रैगमेंट में चाइना बटा हुआ है। 1927 से 1937 तक हमारा 10 सालों का जो पीरियड है उसमें केएमटी और सीसीपी ने डायरेक्ट लड़ाइयाँ की हैं। केएमटी के पास बहुत बड़ी आर्मी थी तो डायरेक्ट तो मुकाबला हो नहीं सकता था सीसीपी का, डायरेक्ट मतलब आमने सामने। तो सीसीपी वाले गुरिल्ला वॉरफेयर करते थे, छिप छिप के लड़ाइयाँ लड़ते थे। इसके बाद 1927 आ, उसी कड़ी में जो है एक लॉन्ग मार्च भी होता है, आपकी किताब में मेंशन है लॉन्ग मार्च। ये देखो जो आपके यहाँ पे पीले मार्क्ड एरियाज है, दे आर कम्युनिस्ट एरियाज, ठीक है। तो चूंकि केएमटी के पास आर्मी बहुत ज़्यादा थी तो इन्होंने मजबूर किया कि ये जाके जो है यहाँ से मार्च करके येनान में अपनी शरण ले, ठीक है, इतना इनको भगाया। और इस इसी पूरी जर्नी को जो इनकी माइग्रेशन की जर्नी थी, ठीक है, फोर्स्ड माइग्रेशन की, इसको ये लोग कहते हैं लॉन्ग मार्च। इस दौरान इन्होंने जहाँ जहाँ भी वेस्टलैंड था वहाँ पे इसको कल्टीवेबल बनाया बहुत, क्योंकि देखो माओ की जो फिलोसफी थी और जो कम्युनिस्ट पार्टी का सक्सेस है उसके पीछे जो सोशल प्रॉब्लम्स उन्होंने सॉल्व करने की कोशिश की उसका बहुत बड़ा हाथ है। क्योंकि चाइना जो है अब क्विंग डायनेस्टी से उसको छुटकारा मिल चुका है, चाइना में वॉरलॉर्ड्स भी लगभग ख़त्म हो चुके हैं, <coughs> कहते तो चाइना यूनिफाइड भी है, बट केएमटी क्या है, इसको सत्ता की ललक है, तो ये चाहते हैं हम लोग सीसीपी को पहले ख़त्म करें फिर चाइना की डेवलपमेंट की बात करेंगे। सीसीपी ने कहा कि नहीं, हम तो केएमटी से लड़ ही नहीं सकते, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ के सोशल प्रॉब्लम को सॉल्व करके यहाँ के लोगों का ट्रस्ट जीतना पड़ेगा। और ये चीज़ सीसीपी ने बखूबी की है, इसीलिए सीसीपी इतने छोटे सोशल बेस से इतना बड़ा सोशल बेस गैदर करती है। और केएमटी जो कि you know ही वो they were the leader of revolution, Chinese revolution, वो सिमट के रह जाते हैं और 1949 में completely they were abolished from the China. तो ये हमारा लॉन्ग मार्च की हिस्ट्री है। इसके बाद क्या होता है, चाइनीज़ ने देखा कि भाई केएमटी और सीसीपी लड़ाई लड़ रहे हैं, सोवियत यूनियन भी कंफ्यूज है भाई केएमटी को सपोर्ट करे सीसीपी को सपोर्ट करे, इस बीच जापानीज अटैक कर देता है। तो सैंतीस से पैंतालीस तक सेकंड सीनो जापानीज वॉर, सीनो मतलब चाइन, चाइना, ठीक है। इससे पहले एक सीनो जापानीज वॉर हो चुका था 1894-95 में। इसमें क्या होता है, केएमटी और सीसीपी दोनों साथ मिलकर चाइनीज से लड़ते हैं, हालांकि कॉपरेशन तब भी कम था। चाइनीज जब चले जाते हैं 1945 में अल्टीमेटली, क्योंकि इनको हार मिलती है सेकंड वर्ल्ड वॉर में, इसके बाद तो उनके सारे मंसूबे खत्म हो जाते हैं। उसके बाद फिर तीन सालों तक बहुत कड़ी लड़ाई लड़ी केएमटी और सीसीपी ने, और इसके बाद फैसला ये हो गया कि केएमटी की पूरी की पूरी सत्ता खत्म है चाइना में, इनको माइग्रेट करके भगा देते हैं ताइवान। और सीसीपी जो है अभी का जो मॉडर्न चाइना है जिसको कहते हैं पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, उसको सीसीपी ऑफिशियली स्थापित कर देती है माओ की leadership. So that was basically the story of Chinese civil war. अगर हम लोग चाइनीज सिविल वॉर के दौरान जो क्लैशेस है उसको समराइज़ करें तो तीन पार्टी है, केएमटी, सीसीपी, जापानीज। जैसे इससे पिछले पीरियड में केएमटी, सीसीपी और वॉरलॉर्ड्स थे, इसमें जापानीज है। जापानीज आ जाते हैं, पहले तो ये दोनों आपस में लड़ते हैं, फिर बीच में जापानीज आ गए तो इन्होंने देखा कि भाई फॉरेन जो हमारा इंट्रूडर, इंट्रूजर है उसको हटाना पहले ज़्यादा ज़रूरी है, तो ये दोनों साथ में मिलके जापानीज से लड़ते हैं। हालांकि कॉपरेशन बहुत कम था, सीसीपी अपनी मर्जी का करते थे, केएमटी अपनी मर्जी का करते थे, और रशियन जो है दोनों को सपोर्ट करते थे। हालांकि सीसीपी पे ज़्यादा सपोर्ट था क्योंकि प्रॉपर जो है कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी वो सीसीपी ही रिफ्लेक्ट करती थी तभी तक, और चियांग कैशेक की डेथ अभी तक नहीं हुई है, this you should mind. So that was the story between 1927 to 1949। Ultimately Japanese जाते हैं, केएमटी और सीसीपी में फिर लड़ाई हुई तीन साल तक, और सीसीपी बिकेम विक्टोरियस। एंड इसके बाद जो है चाइना, मेन लैंड चाइना, जो अभी का चाइना इसको मेन लैंड चाइना कहते हैं, उस पर इनकी हुकूमत बनती है जिसको कहा जाता है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। तो उसको पढ़ेंगे। इससे पहले जो माओ ने जो अपने सीड्स बीज डाले इस पूरे पीरियड के दौरान, जब सीसीपी महज एक छोटा सा ग्रुप था, वो क्यों इतना बड़ा हो गया, इनिशियल क्या अप्रोच था माओ का, वो सारी चीज़ें देखते हैं। सो इनिशियल अप्रोच ये था कि जब ये गुरिल्ला वॉरफेयर करते थे, गांव में रहते थे। देखो केएमटी और सीसीपी में सबसे बड़ा फ़र्क ये है कि केएमटी जो है वो एक अर्बन पार्टी थी, वो शहरों में ज़्यादा ऑपरेट करती थी, और सीसीपी गाँव में ज़्यादा ऑपरेट करती थी, गाँव के सोशल प्रॉब्लम्स को ही सॉल्व करते थे। एक पीजेंट काउंसिल बनाई। माओ का ये बेसिकली फोकस ही था कि हमें इनइक्वालिटीज़ हटानी है, हमें वर्कर्स को इनेबल एम्पावर करना, हमें पीजेंट्स को एम्पावर करना, हमें महिलाओं को एम्पावर करना। पीजेंट्स काउंसिल बनाई, लैंड्स को रीडिस्ट्रीब्यूट किया जहाँ पे भी उनकी हुकूमत चलती थी छोटे खित्ते में, जहाँ पे जिस भी रीजन में, खित्ता मतलब रीजन।
उसके बाद इन्होंने एक इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट और आर्मी के नीड के ऊपर जोर दिया। इसकी इसकी ग्रेविटी को समझे। उस ज़माने में चियांग किशेक की गवर्नमेंट ही आर्मी को कंट्रोल करती थी। इन्होंने कहा कि चियांग किशेक के ज़माने में जो भी रायता फैला वो इसलिए फैला है क्योंकि आर्मी और गवर्नमेंट इंडिपेंडेंट नहीं है। आर्मी भी चियांग किशेक चलाते हैं और गवर्नमेंट भी चियांग किशेक चलाते हैं, इसलिए सोशल वेलफेयर नहीं हो पाता है। इसके बाद रूरल चाइना में बहुत इन्फ्लुएंस था एज़ कंपेयर टू के और आबादी ज़्यादातर जो है गाँव में ही बसती है, इंडिया की भी चाइना की भी। सबसे ख़ास बात थी कि वुमेन एसोसिएशन बनवाने पे जोर दिया, वुमेन एम्पावरमेंट पे जोर दिया। बहुत सारे ऐसे इन्होंने रिफॉर्म्स के जैसे अरेंज मैरिज को बैन कर दिया। अरेंज मैरिज को बैन करने से मतलब ऐसा नहीं था कि लव मैरिज को प्रमोट कर रहे थे। अरेंज मैरिज में बेसिकली होता क्या था, उस टाइम का जो कॉन्सेप्ट था, लड़कियों की मंजूरी नहीं ली जाती थी। लड़कियों को पैसे के आधार पर उनके पेरेंट्स जो है शादी करा देते थे किसी से, या कभी किसी लड़की पे सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन हो गया तो उस बेसिस पे भी उसको जिस जो जो कल्प्रेट है उसके साथ शादी करनी पड़ती थी। तो बहुत हद तक इनको उत्पीड़ित किया जाता था, इसलिए अरेंज मैरिज को ही बैन कर दिया। कहा कि भाई कोई भी मैरिज कॉन्ट्रैक्ट से नहीं होगा। ये खास करके जब ये सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन किसी प्रकार का होता था तब ये कॉन्ट्रैक्ट बन जाते थे और शादी एक तरीके से कराना हो जाती थी। तो इन सबको बैन कर दिया। इसके बाद डाइवोर्स को बहुत सिंप्लीफाई कर दिया। जब इन्होंने डाइवोर्स को सिंप्लीफाई कर दिया तो महिलाओं को थोड़ी सी you know आवाज़ उनकी उठी कि भाई अब हमारे पास, क्योंकि डाइवोर्स बहुत लेंदी प्रोसेस था। अगर आप आपके रिलेशनशिप अच्छे नहीं चल रहे अपने पति के साथ तो भी आप डाइवोर्स ले सकते हैं। इसमें बहुत टाइम लगता था और बहुत ज़्यादा हेक्टिक प्रोसेस था। इसको उन्होंने जब शॉर्ट किया तो एक्चुअल में that was a women empowerment. और इससे इनको इंडायरेक्टली बेनिफिट ये मिला कि बाद में जब one China one child policy launch करते हैं तो अब महिलाओं के पास एक आवाज़ है कि भाई हमें अगर कोई दिक्कत हो गई तुम डिवोर्स दे सकते हो। तो ये one child policy, divorce rate तो हालांकि धीरे धीरे बढ़ ही रहे थे, तो उसमें ये वन चाइल्ड पॉलिसी बहुत काम आती है कि शादी हो रही थी, बच्चा हुआ, एक ही बच्चा हुआ, कोइंसिडेंटली, कानून तो था ही, कोइंसिडेंटली एक ही बच्चा हुआ और फिर पति पत्नी में नहीं बनी। डाइवोर्स का प्रोसेस इतना सिंप्लीफाइड था कि थोड़ा डाइवोर्स होता है, पॉपुलेशन वहीं पर हो गई। That is basically the impact of Mao. Mao के बारे में किताब में दिया भी है कि वो प्रॉपर जहाँ भी जाते थे, जैसे गाँव है उन्नीस सौ तीस में उन्होंने देखा कि वहाँ पे सर्वे कराया, सोयाबीन्स का सर्वे कराया, ट्रेडर्स का सर्वे कराया, क्राफ्ट्समैन का सर्वे कराया। डेटा पे बहुत निर्भर होते थे। जो भी बड़े लीडर होते हैं उनकी खास बात होती है कि डेटा पे बहुत रिलाई करते हैं। तो इनको पता चला कि भाई यहाँ के जो पेरेंट्स हैं वो अपने लड़कों को बेच देते हैं सौ से दो सौ युआन के बदले, और ये बच्चे जाते कहाँ हैं तो इनको खदानों में, खेतों में काम करने के लिए, मजदूरी करने के लिए बेचा जाता है। सो इस लेवल की जो है गरीबी थी कि बच्चों को बेच के अपना घर चलाना पड़ता था, अपने बच्चों को लोग बेच रहे हैं। तो इन सब के ऊपर इन्होंने काम किया। He was basically focused on solving social problem, इसीलिए इनका बेस इतना बड़ा हो जाता है। और के एम टी इन सोशल प्रॉब्लम्स को इग्नोर कर रही थी। That's why they shrink and they were completely abolished till 1949। इसके बाद पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की स्थापना हो जाती है ऑफिशियली 1949 में। And this new country was based on the principle of new democracy, जिसमें कहा गया कि ये सारे सोशल क्लासेस का एक अलायंस है। इस सेंटेंस को स्पेसिफिकली पढ़ाने का मतलब ये है कि उस ज़माने में दो एक बहुत बड़ी कम्युनिस्ट गवर्नमेंट थी, तो सोवियत गवर्नमेंट और ये China, mainland China. Soviet government में डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटेरिएट का कॉन्सेप्ट था। डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटेरिएट मतलब प्रोलेटेरिएट मतलब होता है वर्किंग क्लास। तो सोवियत में था कि जो प्रोलेटेरिएट चाहेगी, जो वर्किंग क्लास चाहेंगे, मजदूरों का शासन मजदूरों के लिए, वही होगा। इन्होंने कहा कि हम लोग कम्युनिज्म तो स्थापित कर रहे हैं, but that is a new kind of democracy जिसमें हम लोग हर एक सोशल क्लास का पार्टिसिपेशन चाहते हैं, चाहे वो महिला हो, पुरुष हो, चाहे वो अमीर हो, गरीब हो। So this was slight difference. और इसके बाद ही जो है चाइनीज कम्युनिज्म और सोवियत कम्युनिज्म में थोड़ी सी डिफरेंस होती है और थोड़ा सा मतभेद भी होता है, और फिर थोड़े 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 करके दोनों अलग होते जाते हैं। So Mao was the chairman of CCP और यही प्रेसिडेंट भी होते हैं। जो भी कम्युनिस्ट पार्टी का चेयरमैन होगा वही प्रेसिडेंट भी होगा। इसके बाद जो प्रीमियर थे वो ज़ो एनलाई थे, जिन्होंने जो कि वन ऑफ द फाउंडर हैं कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के। यहाँ पे आप तस्वीर देख सकते हैं ज़ो एनलाई की। तो जो प्रीमियर होता है वो काइंड ऑफ प्राइम मिनिस्टर हो गया, सेकंड इन कमांड। अब माओ के इनिशियल रिफॉर्म्स की बात करते हैं। जब इनके पास प्रॉपर चाइना की हुकूमत आ जाती है, पूरा का पूरा जो भी मेनलैंड देख रहा है चाइना का, वो माओ के कंट्रोल में, he is the president of China. कोई वॉरलॉर्ड नहीं है, कोई फॉरेन इन्वेजन का खतरा नहीं है, कोई क्विंग डायनेस्टी नहीं है, कोई केएमटी नहीं है। अब ये क्या करते हैं, सबसे पहले इन्होंने क्या करा कि भाई हमने प्राइवेट एंटरप्राइज और प्राइवेट ओनरशिप को भी ख़त्म कर दिया। अब कोई भी प्राइवेट ओनरशिप रहेगी नहीं, किसी के पास प्राइवेटली ज़मीन नहीं कोई खरीद सकता, कोई प्राइवेटली कोई बिजनेस नहीं कर सकता, किसी चीज़ का प्रोडक्शन नहीं कर सकता, ठीक है। सारी चीज़ें जो प्रोड्यूस करेंगे लोग वो सरकार का होगा। एक मूवमेंट लॉन्च किया गया 1958 में, ग्रेट लीप फॉरवर्ड मूवमेंट। इसको बेसिकली फोकस था कि हमें कंट्री को एक मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना, इंडस्ट्रियलाइज करना है कंट्री को। तो इन्होंने प्रमोट किया कि भाई आप अपने घर के बैकयार्ड में स्टील फर्नेसेस लगाओ, उसमें लोहे वगैरह का प्रोडक्शन करो, ठीक है। जैसे आप बैकयार्ड में गार्डन लगा तो ऐसे ही बैकयार्ड में कुछ आप प्रोडक्शन वगैरह। फिर इन्होंने एग्रीकल्चर में भी रिफॉर्म करने की सोची, क्योंकि अब तो इनको पूरा सोशलिज्म फैलाना है, ठीक है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करना है चीज़ों का। तो इन्होंने कहा कि भाई पहले के ज़माने में क्या होता था, एक गाँव में चार आदमी, किसी के पास पच्चीस बीघा खेत है, बीघा तो चाइना में नहीं चलता होगा, किसी के पास बीस है, किसी के पास दस है, किसी के पास पाँच है। तो जिसके पास पाँच है ऑब्वियसली उसके पास अनाज कम होगा, खाने के लिए भी और बेचने के लिए भी, और जिसके पास पच्चीस है उसके पास ज़्यादा होगा। तो हम ये प्राइवेट ओनरशिप का खेल ही खत्म कर देते हैं। हमने कहा कि गाँव के जितने भी लोग हैं उनको कहते हैं गाँव की जितनी भी ज़मीन है उसको आप कलेक्टिवली कल्टिवेट करो, एग्रीकल्चर करो उस पर कलेक्टिवली, और फिर जितना भी प्रोडक्शन होगा इस तंत्र को आप समझना, ये गाँव की सारी की सारी ज़मीन है, इसको एक कम्यून में हमने तब्दील कर दिया, that is a collective farming. यहाँ की सारी प्रोडक्शन जो है सरकार के वेयर हाउस में जमा होती है, इसमें से लोग कुछ भी नहीं ले सकते, ठीक है, क्योंकि हम लोग की लोगों की तो है ही नहीं, commune is basically public property. तो ये चली जाएगी सरकार के गोदामों में, और सरकार फिर जो है परिवार के आधार पे, किस जिसका परिवार जितना बड़ा है उस आधार पे, जैसे हमारे पीडीएस शॉप्स होते हैं उस आधार पे अब राशन बांटेंगे। So that was the concept of commune. अब इसमें खामियां क्या थी उसको भी देखेंगे आगे चल के। एंड इसके साथ ही कम्यून्स के साथ ही बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस बनाए गए जिसमें स्टूडेंट्स के ऑर्गेनाइजेशंस थे, महिलाओं के थे। तो ये इन सब चीज़ों पे फ्री वॉइस पे बेसिकली माओ का फोकस रहता था कि लोग आवाज़ उठाएं, और ये चीज़ें फिर बदल जाती है। जब माओ को लोगों ने क्वेश्चन करना शुरू करा, क्रिटिसाइज़ करना शुरू करा, तो फिर ये वही करते हैं कि भाई जैसा नॉर्मल जो डिक्टेटरशिप वाले होते हैं, मैनियक होते हैं, वो वो भी ये करना शुरू कर देते हैं। इन रिफॉर्म्स का क्या इम्पैक्ट रहा? सबसे पहला इम्पैक्ट तो ये था कि ये जो कम्यून सिस्टम था बहुत सक्सेसफुल रहा इन द इम्प्लीमेंटेशन. इसके इम्पैक्ट क्या रहे, आउटकम क्या रहे, उसके बारे में आगे देखेंगे।
माओ के बातों को लोगों ने सीरियसली लिया और छब्बीस हज़ार commune by the date of 1958 China में बन गए थे। कलेक्टिव फार्मिंग बहुत पॉपुलर हो चुकी है, स्टील बहुत सारे उग रहे हैं और ये कम्यून्स का हाल ये है कि लगभग जो 98 परसेंट फार्मलैंड है चाइना का वो सारा अब कम्यून में तब्दील हो गया, कोई दो एक परसेंट ही अभी प्राइवेट लैंड ओनरशिप बची है। एंड उसके बाद ये जो कम्यूनी सिस्टम कम्यून सिस्टम था इसमें दिक्कत बहुत थी। जैसा हमने बताया कि ये आपके गांव के खेत हैं, इसमें सारे लोग खेती कर रहे हैं, इसका सारा अनाज जाता है पीडीएस में मान लेते हैं, जहाँ से सारा डिस्ट्रीब्यूशन होना है। अब क्या है, लोग जिन खेतों में जो अनाज उगा रहे हैं उनको वही अनाज लेने के लिए सरकारी प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, फिर जाके उनको अनाज मिलता है। और ऑब्वियसली सरकारी प्रोसेस वो भी किसी कम्युनिस्ट कंट्री में, आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा रेड टेपिज्म होगा। तो इस वजह से कहा यह गया, बहुत सारे आर्टिकल्स ऐसे छपे थे कि भाई अनाज रहते थे गोदामों में, लेकिन लोग जो है गोदामों के चौखट पे मर रहे थे भूख से, क्योंकि वो तंत्र इतना स्मूथ नहीं था कि तुरंत लोगों तक अनाज मुहैया करा सके। माओ ने तो ये सोचा था कि भाई सारे प्रोडक्शंस को हम एक्यूमुलेट करेंगे और जिसको जितनी ज़रूरत होगी उसको उतना देंगे, ठीक है, इससे सब लोग सभी के लिए मेहनत कर रहा है, सभी लोगों का सभी से कल्याण हो रहा। लेकिन ये जो बीच में ब्यूरोक्रेसी थी इसने बहुत मसला क्रिएट किया और इस कारण से एक ग्रेट फेमीन भी आया चाइना में, जिसको कहते हैं ग्रेट फेमीन ऑफ 1959, जिसमें हज़ारों लोग, करोड़ों लोग इसी वजह से मर गए अनाज होते हुए। प्रोडक्शन ऐसा नहीं था कि नहीं हो रहा था, प्रोडक्शन हो रहा था बट उसको डिस्ट्रीब्यूट सही से नहीं कर पा रहे थे। इसके बाद जो स्टील फर्नेस में ये लोग आयरन वगैरह उगाते थे, बनाते थे, प्रोड्यूस करते थे, उसमें प्रॉब्लम ये थी कि वो ऑब्वियसली वो जो लोग थे वो उतने स्किल्ड तो थे नहीं, प्रोफेशनल तो थे नहीं, ठीक है, अमेच्योर थे। तो उनके द्वारा जो स्टील प्रोड्यूस होता था वो इंडस्ट्रियली अनयूजेबल था, ना तो उसको डोमेस्टिकली यूज़ किया जा सकता था, ना ही उसका एक्सपोर्ट हो सकता था। कहने को तो वो कर, कोशिश कर रहे थे स्टील प्रोडक्शन करने की, but that was not as per the standard, global standard, जिसको कि बेचा जा सके या इवन अपने डोमेस्टिक प्लांट्स में भी यूज़ किया जा सके। इसको लेके बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म होता है माओ का। एंड फिर माओ ने ये देखा, एक और चीज़ उस ज़माने में होती है ग्लोबल पॉलिटिक्स में कि निकिता क्रूशेव करके एक आदमी आ जाता है रशिया में। उससे पहले स्टॉलिन भाई साहब थे। स्टॉलिन, माओ स्टॉलिन को अपना इंस्पायर इंस्पिरेशन मानते थे, लेनिन को अपना इंस्पिरेशन मानते थे। तो निकिता क्रूशेव ने क्या करा, उन्होंने कहा कि स्टॉलिन के ज़माने में जो भी हुआ ना सब गलत, हमें वापस से उसको रिवाइज करना है, उसको ठीक करना है। और सारी दुनिया के जो कम्युनिस्ट कंट्रीज थे, चूंकि वो सोवियत यूनियन को फॉलो करते थे, उन्होंने भी निकिता क्रूशेव के आधार पे पिछली गलती, पिछ, पिछले पीछे हुई गलतियों को सुधारना शुरू करा। रिविजनिज्म इसको कहा गया। माओ ने कहा कि अगर हम रिवाइज करेंगे पिछली गलतियों को, ठीक है, तो तो इससे कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी पर फर्क पड़ेगा, और ये तो होना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर हम लोग कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी ही ख़त्म कर देंगे, क्योंकि इनका निकिता क्रूशेव वगैरह का कहना ये था कि ये जो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी है ना, इसको इम्प्लीमेंट, इसको एक, इसमें इम्प्लीमेंटेशन की एक्सपर्टीज़ अभी तक नहीं आई है, इसको सही से इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है कहीं पे, ठीक है। तो हमें इम्प्लीमेंटेशन पे फोकस करना चाहिए, प्रोफेशनल इम्प्लीमेंटेशन पे, ना कि आइडियोलॉजी पे।
तो माओ ने एक कल्चरल रिवोल्यूशन लॉन्च किया इन 1966, जिसको कहा गया ग्रेट प्रोलेटेरियन कल्चरल रिवोल्यूशन। इसका मकसद ये था कि भाई हमें कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी प्रिजर्व करनी, जो चाइनीज़ कम्युनिज्म है, हम ऐसा ना हो कि निकिता क्रुशेव को फॉलो करने लग जाए और पुरानी आइडियोलॉजीज़ को भूल जाए। और दूसरा वेस्टर्न कैपिटलिज्म, जो कि इसके आड़ में अपनी जगह बनाना था। उसके बाद रशिया भी एक तरीके का कैपिटलिस्ट कंट्री ही हो जाता है, ठीक है। प्रॉपर कम्युनिज्म अभी प्रॉपर आज के ज़माने में कहीं भी एग्जिस्ट नहीं करती है, और ये तब, आ, तब के सोवियत यूनियन में एग्जिस्ट करती थी। बट जब ये कल्चरल रिवोल्यूशन आता है, जब माओ ने एहसास किया कि भाई निकिता क्रुशेव की जो पॉलिसीज़ हैं वो एंटी कम्युनिस्टिक होती जा रही है, उसके बाद से ही सोवियत यूनियन में थोड़े से बदलाव आने शुरू होता है कम्युनिज्म के, जो कि अभी यहाँ तक पहुँच गया कि अब बिल्कुल भी कम्युनिज्म वहाँ पे नहीं है। That is a state dictatorship capitalism, ठीक है। स्टेट जो जैसा चाहती है सब वैसा ही करती है। रेड गार्ड्स बनाए माओ ने, जिनमें स्टूडेंट्स को शामिल किया, कॉलेज के स्टूडेंट्स को, स्कूल के स्टूडेंट्स को, और कहा कि आप कैंपेन करो, old customs, old cultures, old habits के अगेंस्ट कैंपेन करो, कम्युनिस्ट आइडियोलॉजीज पर फोकस करो, गांव-गांव जाके बताओ, देखो क्या करते हैं वो लोग, ऑब्जर्व करो, उनसे कनेक्शंस बनाओ, उनको बताओ कि कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी आखिर है क्या, ठीक है, क्योंकि वो इस आइडियोलॉजी को बचाना चाहते थे। और एक मकसद माओ का ये भी था कि माओ को जो ये ग्रेट लीप फॉरवर्ड मूवमेंट था, जिसमें उन्होंने कम्यून्स बनवाए, स्टील फर्नेसेस का हुक्म दिया कि भाई पीछे अपने घर के प्रोडक्शन करो, वो सारी चीज़ें जब फेल हो गई थी तो माओ को क्रिटिसिज्म बहुत झेलना पड़ रहा था। और माओ के जो कॉम्पिटिटर्स थे उनकी ही पार्टी में, क्योंकि ये तो वन पार्टी सिस्टम था, उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही थी। तो इस कल्चरल रिवोल्यूशन को लॉन्च करने का एक, एक मकसद ये भी था कि मेरी जो पॉपुलैरिटी गिर रही है वो थोड़ी सी बढ़ जाए, ठीक है। सो इसमें कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी एम्फेसाइज की जा रही है। और इम्पैक्ट अगर देखें कल्चरल रिवोल्यूशन का, तो इट वीकेंड द पार्टी, क्योंकि इसमें कॉम्पिटिटर्स बहुत आ गए थे। अब सबको लग रहा था कि ये माओ का एक तरीके का पब्लिसिटी स्टंट है। इकॉनमी पूरी तरीके से डिसरप्ट हो गई थी, बहुत मैन पावर इसमें इन्वॉल्व कर दिया था। एजुकेशनल सिस्टम ऑब्वियसली डिसरप्ट होगा जब आप स्टूडेंट्स को रेड गार्ड्स बना के अपने पर्पज़ के लिए यूज़ करोगे। यही चीज़ मैंने देखा था पिछले साल मई ही में कोइंसिडेंटली हुई थी पाकिस्तान में, जब इमरान खान को जेल में डाल दिया गया था। तो उस टाइम इमरान खान भी जेल से और इमरान खान की पार्टी के लोग अपील कर रहे थे कि सड़कों पे लोग उतर आए अब इमरान खान को बचाने के लिए, ठीक है। इमरान खान से डायरेक्टली पाकिस्तान की गवर्नमेंट, पाकिस्तान के फ्यूचर को उन्होंने कल्ट कर दिया था कि भाई इमरान खान अगर ज़िंदा रहेगा तो ही पाकिस्तान का फ्यूचर है, पाकिस्तान को कोई मुस्तकबिल है। और पूरे पाकिस्तान में जो इमरान खान के सपोर्टर्स थे, पीटीआई के सपोर्टर्स थे, इवन जो डायस्पोरा पाकिस्तान का, खास करके यूके में या कनाडा, यूएसए वगैरह में, वो हैवी मात्रा में अपने सड़कों पर उतर के प्रोटेस्ट कर रहे थे कि इमरान खान को रिलीज़ करो, ठीक है। So it was also kind of publicity stunt. और इमरान खान के जो पॉलिटिक्स थी उस समय में उन्होंने जो गड़बड़ी गड़बड़ियाँ की थी, कहा जाता है कि उसको उसके ऊपर मिट्टी डालने के लिए भी ये चीज़ें करी जाती हैं। सो एक एक इम्पैक्ट कल्चरल रिवोल्यूशन का ये भी रहा कि Mao once again became the centre of power, ये बहुत पॉपुलर फिर हो जाता। लेकिन ये ज़्यादा दिनों तक चल नहीं पाता। उन्नीस सौ छियासठ में जो ये कल्चरल रिवोल्यूशन शुरू हुआ, जिसको ग्रेट प्रोलेटेरियन कल्चरल रिवोल्यूशन कहते हैं, ये उन्नीस सौ छिहत्तर में ख़त्म हो जाता है, चूँकि माओ की डेथ हो जाती है। अब पोस्ट माओ पॉलिटिक्स हम लोग देखने वाले हैं। सो पोस्ट माओ पॉलिटिक्स में सबसे पहले इस आदमी के बारे में जानना ज़रूरी है। इस आदमी का नाम है डेंग जियोपिंग। माओ की डेथ हो जाती है उन्नीस सौ छिहत्तर में, इसके बाद डेंग जियोपिंग ने इसको सक्सीड किया। माओ एक बहुत पॉपुलर पर्सनालिटी है, इन्होंने भी बहुत कोशिश की रिफॉर्म लाने की और बहुत पैशनेट पर्सनालिटी है। डेंग जो है एक ऐसी पर्सनालिटी है जो चीज़ों को एग्जीक्यूट करना जानता है, जो अब मॉडर्नाइज करना जानता है। माओ ने जो बेस क्रिएट किया है, जैसा भी बेस है, उसके बेसिस पे अब ये आगे चल के जो गलतियाँ माओ की जिसको सुधारने की कोशिश करेगा, क्योंकि इसको उतना ज़्यादा मतलब नहीं है कि हमें you know proper एक कम्युनिस्ट पोस्टर बॉय बनना है, ये सब, इन सब चीज़ों में इसका कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। तो इसने अब क्या रिफॉर्म्स करने शुरू किए 1978 के बाद। सबसे पहला रिफॉर्म ये किया कि पार्टी को कंट्रोल में लाते हैं, ठीक है, पार्टी जो बिखरी हुई थी, ठीक है, उसको कंट्रोल में लाया। उसके बाद सोशलिस्ट मार्केट इकोनॉमी लॉन्च की, इंट्रोड्यूस किया। इसका मतलब ये है कि भाई हमारे यहाँ प्राइवेट एंटरप्राइज भी रहेंगे, पब्लिक एंटरप्राइज भी रहेंगे, लेकिन ये जो प्राइवेट एंटरप्राइज है ना, ये जो भी करेंगे वो पब्लिक यानी कि गवर्नमेंट के रडार में ही करेंगे, गवर्नमेंट से अनुमति लेके ही करेंगे, गवर्नमेंट हमेशा उनको उनको मॉनिटर करती रहेगी। माओ के ज़माने में कंप्लीट एबोलिशन था किसी भी प्रकार के प्राइवेट एंटरप्राइज का, इन्होंने लेकिन उनको जगह दी थी। तो इनके क्रिटिक ये भी कहते हैं कि भाई जो प्राइवेट एंटरप्राइज है ये तो बेसिकली कोई नहीं है, तो गवर्नमेंट के पपेट्स हैं। सो ये जो socialist market economy that is nothing but a state dictatorship in capitalism, एक capitalistic society which is dictated by the government, कि गवर्नमेंट जो चाह रही है वही कर रही है, it is kind of that. But इसके कारण सुधार भी होते हैं। सबसे पहला सुधार तो ये हुआ कि जब उन्होंने प्राइवेट फर्म्स स्थापित किए तो ऑब्वियसली प्राइवेट फर्म्स तो सरकार के उस डिस्ट्रीब्यूशन चैनल का मदद लेंगी नहीं कि जो भी वो प्रोड्यूस कर रही है उसको किसी गोदाम में वो लोग रखेंगे, फिर वहाँ से उनका डिस्ट्रीब्यूशन होगा, लोगों को उनके परिवार के आधार पर मिलेगा। ऐसा नहीं था। प्राइवेट एंटरप्राइजेज जो भी प्रोड्यूस करते थे उनको एक एमआरपी पे वो बेचते थे जो भी उन्हें लगता था, ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि ये बहुत स्ट्रेंज सी चीज़ है। अब चाइनीज़ लोग जो हैं वो अपने सामानों को, जो कंज्यूमर गुड्स है, जो राशन वगैरह, जो इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान है, जो भी है, उसको डायरेक्टली दुकानों से खरीद सकते थे। पहले ये कॉन्सेप्ट नहीं था। माओ के ज़माने में सारी चीज़ें आपको उतनी मिलेंगी जितनी कि आपको ज़रूरत है, और वो गवर्नमेंट के गोडाउनों से मिलेगी, क्योंकि प्राइवेट दुकानें तो है ही नहीं। अब जो है प्राइवेट शॉप्स, प्राइवेट इंडस्ट्रीज़ खुल रही थी, तो इसका ये फ़ायदा हुआ, बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ। तो आप सोचिए कितना फंडामेंटल ये चेंज है। उसके बाद डेंग के शासनकाल में इन्होंने चार मॉडर्नाइजेशन पे भी फोकस किया, जिसमें सबसे पहले साइंस की बात करते हैं, इंडस्ट्री की बात करते हैं, एग्रीकल्चर के रिफॉर्म्स की बात की, उसके बाद डिफेंस को मजबूत करने की बात की, क्योंकि वो कोल्ड वॉर का ज़माना था तो इनको भी ख़तरा था उससे। इसके बाद डेंग के ज़माने में क्योंकि वन पार्टी सिस्टम है, कोई कंपटीशन तो है नहीं, तो डेमोक्रेसी तो अभी तक आई ही नहीं थी, क्योंकि पहला फोकस था माओ का कि भाई हम सोशल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें, लेकिन फिर उन्होंने देखा कि जो भी प्रयास उन्होंने किया उसका उसको उसका काउंटर हो जा रहा है, बेसिकली जो चाह रहा है वो नहीं हो रहा, उल्टा हो जा रहा है। तो इलेक्शंस वगैरह कभी नहीं करवाया, ठीक है। लेकिन अब लोगों ने इलेक्शंस की डिमांड शुरू की, एक पोस्टर छपने शुरू हो गए चाइना की दीवारों पर जिस जिसका टाइटल था फिफ्थ मॉडर्नाइजेशन। उन्होंने कहा कि डेंग ये जो भी प्रयास कर रहा है वो कभी सक्सेसफुल नहीं होगा जब तक हमारे यहाँ कोई डेमोक्रेसी नहीं आएगी। So we need to have a democracy. इसको लेके जो है एक मूवमेंट भी चलाया गया उन्नीस सौ नवासी में, जिसमें बहुत सारे इंटेलेक्चुअल्स स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया। उन्होंने कहा कि ऑसिफाइड डॉगमास ख़त्म करो, ये जो हमें डर है कि भाई हम लोग सरकार को अगर डेमोक्रेटिक बनाएंगे तो सरकार के ऊपर ख़तरा आ जाएगा, इन सबको हमें हटाना है। और जब तक हम लोग ये डर नहीं हटाएंगे, अपने आप को खुला नहीं छोड़ेंगे, मतलब दूसरे दुनिया के लिए नहीं, अपने लोगों के लिए खुला नहीं छोड़ेंगे, तब तक हम लोग पॉवर्टी नहीं ख़त्म कर सकते, ये जो सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था उन सब चीज़ों को ख़त्म नहीं किया जा सकता। तो first we need to have democracy in our belt, उसके बाद ही हम लोग इन चीज़ों को कर सकते हैं। सो ये हमारा पोस्ट माओ एरा है। उसके बाद जो ये रिफॉर्म्स हुए थे डेंग के ज़माने में, उसके बाद फिर आगे डेमोक्रेसी भी आती है, इलेक्शंस भी होते हैं प्रॉपर, बट वो नाम के ही होते हैं। अभी भी जो हमारे शी जिनपिंग साहब है वो भी इलेक्शंस इलेक्टेड ही थे, but that is completely a formal election. पहले सबको पता होता है कि शी जिनपिंग ही बनेंगे, अब इसके बाद क्या बने, कौन बनेगा वो भी पहले से पता होता है। इन रिफॉर्म्स के ऊपर डिबेट्स हैं। सबसे पहला डिबेट तो ये था कि इनइक्वालिटीज़ नहीं हटा पाए थे ये लोग, ना तो डेंग हटा पाए ना ही माओ हटा पाए, ठीक है। उसके बाद इनइक्वालिटीज़ एक्चुअली बढ़ी गई थी, क्योंकि जैसा हमने कहा था ना कि पहले जब प्राइवेट ओनरशिप था लैंड का, तो जितने, जितनी ज़मीन जिसके पास भी होती थी कम से कम उसके पास खाने को तो होता था। अभी तो आपने कम्यून्स जब से बना दिया तब तो लोगों के पास जो उगा रहा है वो तो उनके घर में आई नहीं ना, वो तो गोडाउन में जाके समा जा रहा है और वहाँ से फिर लोगों को उनके परिवार के आधार पे, कार्ड के आधार पे उनको मिलता है। तो that is not something which can remove inequality. इसके बाद पॉलिटिकल कंट्रोल जो है एक बहुत ज़्यादा था माओ के ज़माने में भी, डेंग के ज़माने में भी, तो इसको बराबर क्वेश्चन किया जा रहा था कि ये जो डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ हैं और इसी अगर स्टेट डिक्टेटरशिप के ज़रिए हमें, हमें चलना है तो हमने फिर ये कम्युनिस्ट ढांचा क्यों तैयार किया था। ट्रेडिशनल आइडियाज़ के रिवाइवल की बात की जा रही थी कि भाई जापान इस <clears throat> सॉरी चाइना को अगर डेवलप करना है तो इस पूरे स्टेट कंट्रोल्ड मेथड से ना करके पुराना जो हमारा ट्रेडिशन है उसको भी एक अलग वे में रिवाइव करके भी हम इसको डेवलप कर सकते हैं। हालांकि these were the debates which emerged after the politics of Deng and the politics of Mao. So that's all in the story of China. हमने देखा कि किस तरीके से चाइना जो है क्विंग डायनेस्टी गिरती है, यूरोपियंस आते हैं, उसके बाद के एम टी आती है, के एम टी ने अपना जितना भी तामझाम था वो किया, फिर जापानीज बीच में आए, सिविल वॉर हुआ, फिर सी सी पी आई, सी सी पी ने कैसे अपना बेस तैयार किया, कैसे अपने गांव के लोगों को, ग्रामीण लोगों को अपना फैन बनाया, और फिर सी सी पी ने एक पूरे बड़े मेनलैंड को अपने काबू में किया। फिर माओ कैसे आते हैं, एक पोस्टर बॉय बनते हैं कम्युनिज्म के, ईस्ट एशिया के पूरे पो-, पोस्टर बॉय थे माओ। उसके बाद डेंग आते हैं जो एग्जीक्यूशन है, एग्जीक्यूशनर है, एंड उन्होंने फिर रिफॉर्म्स करने शुरू किए। और चाइना में जो अभी, आ, हम हालात देखते हैं नाइनटीन एटीज़ के बाद जो बदले, उसमें डेंग के रिफॉर्म्स का बहुत बड़ा रोल है। So that's all about the politics of China. अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, ताइवान की कहानी को पढ़ेंगे। अभी आप एक बार फिर से ब्रेक ले सकते हैं and come to me after the break, and फिर हम ताइवान की कहानी को रिज्यूम करेंगे। And meanwhile if you have not subscribe the channel, if you like this explanation, make sure you hit the subscribe button, make sure you hit the subscribe button and इस वीडियो को आप अपने लोगों तक भी शेयर करो जो भी आपके दोस्त हैं, क्लासमेट्स हैं, क्योंकि ऐसा वन शॉट मेरे नहीं ख्याल किसी ने बनाया यूट्यूब पे। This is genuinely I am saying this. Now getting started with the story of Taiwan. सबसे पहले ताइवान को लोकेट करेंगे कि भाई मैप में ताइवान है कहाँ पे। तो ये आपका चाइना रहा, चाइना के ठीक बगल में आप अगर देखेंगे तो ईस्टर्न साइड पे आपका ताइवान पड़ता है, छोटा सा आइलैंड कंट्री है। ताइवान के अगर बैकग्राउंड की बात करें, so Taiwan had been a Japanese colony. हमने पहले भी इस चैप्टर में पढ़ा है कि ताइवान को जापान ने कॉलोनी बनाया, फिर कोरिया को कॉलोनी बनाया, उसके बारे में भी आगे इस चैप्टर में पढ़ेंगे।
ताइवान के साथ होता क्या है, चाइना और जापान के बीच लड़ाई हुई पहली सीनो जापानीज वॉर 1894-95 में। इसमें चाइना ने ताइवान को सीज कर लिया और ऑफिशियली जो है ताइवान चाइना के कंट्रोल में आता है आफ्टर 1949, जब ये दो डिक्लेरेशन, दो कॉन्फ्रेंसेज हुए, इसके बाद कह दिया कि ताइवान जो है is in the control of China. अब उन्नीस सौ उनचास में ऑफिशियली ताइवान चाइना के कंट्रोल में है। चाइना की जो पॉलिटिक्स है पहले ही बहुत भूचाल उधर आया हुआ है, तो वह क्या था, हमने आपको कहा था कि चियांग कैशेक को आप भूलेंगे नहीं। क्यों नहीं भूलेंगे? क्योंकि अब चियांग कैशेक फिर से वापस पिक्चर में आएंगे। जब केएमटी को भगा दिया गया मेनलैंड से, मेनलैंड मतलब अभी जो प्रॉपर चाइना है वहाँ से सीसीपी ने भगा दिया केएमटी को, तो केएमटी के लीडर थे चियांग कैशेक, वो ताइवान आ जाते हैं अपने पार्टी के लोगों के साथ। उनके साथ कुछ पैसा भी था, कहा जाता तीन हंड्रेड मिलियन का गोल्ड रिजर्व था, फिर बहुत सारे आर्ट ट्रेजर्स वगैरह थे जिनको बेच के अच्छे खासे पैसे को रेज किया जा सकता था। इन्होंने क्या किया, ऑफिशियली रिपब्लिक ऑफ चाइना की स्थापना कर दी उन्नीस सौ उनचास में। चाइना के कंट्रोल में ही ताइवान था, ताइवान को इन्होंने एक कंट्री बना दिया, इसका नाम रख दिया Republic of China and that was being ruled by KMT. इनके शासनकाल में हुआ क्या क्या है वो देखते हैं। सबसे पहले इनको एक्सेप्टेंस मिल नहीं रही थी वहाँ के लोगों से, तो इन्होंने ऑपरेशन करना शुरू करा। यहाँ के लोगों का फ्री स्पीच बैन कर दिया, पॉलिटिकल ऑपरेशन दबा के किया, जो लोकल लीडर्स हैं उनको मरवा दिया। अब जब लोकल लीडर्स रहेंगे नहीं तो, तो केएमटी को ही अपना नेता मानना पड़ेगा। So he perform brutal killings of local leader and जितने भी लोकल्स थे पॉलिटिकल पावर से उनको भगा दिया कि आप बैठे हम लोग चलाएंगे, केएमटी चलाएगी पूरे के पूरे ताइवान को। चियांग के ज़माने में हालांकि कुछ इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होते हैं ताइवान में। सो, उसमें सबसे पहला था कि लैंड रिफॉर्म किया गया, जो कि अब इनको लग रहा है कि अब जब तक हम सोशल प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करेंगे तब तक जनता हमें सपोर्ट नहीं करेंगे, तो लैंड रिफॉर्म करते हैं, एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी उससे बढ़ गई। फिर इतना ज़्यादा ताइवान आगे जा चुका था कि ताइवान की G N P by nineteen seventy three वो सेकेंड टू जापान ओनली, तो इतना ज़्यादा ग्रोथ ताइवान ने देखा चियांग कैशेक के ज़माने में। एंड इकोनॉमी ग्रो इसलिए कर रही थी क्योंकि ताइवान का जो लोकेशन है that is in the South China Sea, और ट्रेड से बहुत पैसा बनता है यहाँ पे, ट्रेड से बहुत पैसा बनता है। खाली आप पोर्ट बना के छोड़ दो ना, उसी से इतना पैसा जनरेट होगा, आपको कोई मैन्युफैक्चरिंग करने की ज़रूरत नहीं है, आपको एग्रीकल्चर करने की ज़रूरत नहीं है। इतने भी ऐसे पोर्ट कंट्रीज होता है जिसमें दबा के अच्छे अच्छे पोर्ट और लोकेशन आप देखिए, साउथ चाइना से यही कनेक्ट करता है आपका पैसिफिक से अमेरिका को, फिर नीचे आप साउथ ईस्ट एशिया में जैसे मलेशिया हो गया, मलक्का स्ट्रेट वगैरह हो गया, इंडिया हो गया, तो ताइवान बहुत सिग्निफिकेंट लोकेशन पे, बहुत महत्वपूर्ण, और इसी को लेके ही बवाल होता रहता है इतना। So that was the economic development of Taiwan. इसके बाद इनकम गैप भी डिक्रीज हो रहा था, दैट वाज वेरी स्ट्रेंज। बहुत जगहों पे आप देखते हो इकोनॉमिक ग्रोथ हो रहा है बट इनकम गैप इंक्रीज करता है, यहाँ पर डिक्लाइन हो रहा था क्योंकि सभी पैसा बना रहे थे। और ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ बहुत रेयरली आते हैं, जैसे मिडिल ईस्ट में आप देखोगे तो इनकम इनकम गैप बिल्कुल भी आ, मतलब मिनिमल होगा, वहाँ पे सभी अमीर है यार, कोई भी गरीब नहीं है, यहाँ पे पॉवर्टी नहीं है, खाने की दिक्कत किसी को नहीं है, you know medical facility सभी के पास अवेलेबल है, कोई ऐसा नहीं है कि सेविंग के कारण किसी की डेथ हो जा रही है। तो यही चीज़ ताइवान की भी। So less number of people, जो इनकी छोटी पॉपुलेशन थी, that was the major reason की जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है अंडर चियांग कैशेक इतना अच्छे से एग्जीक्यूट हो पाया।
चियांग काई-शेक के ज़माने में इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो हो ही रहा था, बट लोगों को डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ की कदर थी, क्योंकि अगर बात करें बगल में जापान की, वो भी डेमोक्रेसी स्थापित करने की कोशिश कर रहा था, चाइना भी डेमोक्रेसी स्थापित करने की कोशिश कर रहा था। That was becoming a craze kind of. तो ताइवान के लोगों ने भी चाहा कि हम भी डेमोक्रेसी स्थापित करें। चियांग के रहते रहते तो ये पॉसिबल था नहीं। चियांग की आखिरकार डेथ हो जाती है 1975 में, और जब चियांग की डेथ होती है सो मार्शल लॉ उठाया जाता है 1987 में, जो मार्शल लॉ लगाया था उन्होंने, फौज का शासन। उसके बाद डेमोक्रेसी आती है 1996 में, पहले इलेक्शंस हुए, पहले डायरेक्ट इलेक्शन, और उसके बाद जो लोकल ताइवान लीडर थे, लोकल ताइवानीज रिप्रेजेंटेटिव्स थे, वो वहाँ के असेंबलीज में पहुँचते और प्रॉपरली जो है ताइवान डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ पे अब रूल होना शुरू होगा। अभी मॉडर्न सिचुएशन की बात करें तो बहुत सारी कंट्रीज़ के ट्रेड रिलेशन ताइवान के साथ ज़रूर है, बट डिप्लोमेटिक रिलेशन बहुत कम कंट्रीज़ के हैं। जिनका चाइना से नहीं बनता है वही ताइवान से डिप्लोमेटिक रिलेशन रखते हैं। कारण ये है कि जो मेन लैंड चाइना है, जो People's Republic of China PRC जिसको कहते हैं, इन्होंने एक पॉलिसी लॉन्च की है, वन चाइना पॉलिसी। जो लोग पीआरसी से डिप्लोमेटिक रिलेशन रखेंगे उनको ये मानना ही पड़ेगा कि ताइवान पीआरसी का ही पार्ट है, ठीक है, वो वन चाइना ही मानेंगे, ताइवान और मेन लैंड चाइना को वन चाइना मानेंगे। और जिनका फिर पीआरसी जो अगर ताइवान से रिलेशन रखते हैं, यानी कि वन चाइना पॉलिसी को नहीं मान रहे, तो उनका फिर पीआरसी से जो अभी मेन लैंड चाइना जिसको हम प्रॉपर चाइना कहते हैं, उनसे रिलेशन ख़राब हो जाएगा। इसी कारण से बहुत कम कंट्रीज़ के डिप्लोमेटिक रिलेशन है ताइवान के साथ। लेकिन ताइवान और चाइना का जो मेन लैंड चाइना है, इन दोनों का आपस में कैसा रिश्ता है उसको समझना बेहद ज़रूरी है। इनका जो रिश्ता है ना, इसमें बार बार ताइवान की डिमांड होती है कि भाई हमें एक इंडिपेंडेंट स्टेट का दर्जा दे दो। इंडिपेंडेंट स्टेट स्टेट का दर्जा इसलिए क्योंकि जब तक चाइना चाइना के पास वीटो पावर है यूएन में, जब तक चाइना नहीं चाहेगा तब तक ताइवान एक इंडिपेंडेंट स्टेट तो बन नहीं सकता है। और चाइना चाहता है कि हम लोग इसे रीयूनिफाई कर लें, मेनलैंड में ही मिला लें, क्योंकि चाइना ताइवान बहुत अमीर हो चुका है, तगड़ी इन्वेस्टमेंट है चाइना के पास। तो पॉलिटिकल रिकॉग्निशन दोनों एक दूसरे को नहीं देते हैं, but they had a very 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 strong trade relation. China और ताइवान के बीच बहुत हैवी ट्रेड होता है। One of the largest trade partner of China is Taiwan. Trade partner के अलावा चाइना चाइना में बहुत सारी इन्वेस्टमेंट ताइवान के बिजनेसमैन ने की हुई है, ठीक है। और ये बहुत बड़ा कंसर्न भी था एक दो साल पहले तक। ताइवान के जो बिजनेसमैन थे, they were alternating their investment, वो इंडिया में करना चाह रहे थे, वियतनाम में करना चाह रहे थे, ताकि उनकी जो डिपेंडेंसी है चाइना से कम हो सके। जब तक वो चाइना पर डिपेंडेंट रहेंगे, चाइना बहुत बड़ा मार्केट है और इतने नज़दीक में इतना बड़ा मार्केट मिलता है तो सब वहीं पे इन्वेस्ट करना चाहेंगे। तो इन्होंने फिर उसके बाद से डिपेंडेंसी कम करनी शुरू की, क्योंकि इसको इनको अगेन इंडिपेंडेंट कंट्री का स्टेटस चाहिए। तो this is the cross strait relation. इन दोनों के बीच ट्रेड होता है बट कोई पॉलिटिकल रिकॉग्निशन ये दोनों एक दूसरे को नहीं देते हैं। So that is a modern situation of Taiwan. हमने इनकी स्टोरी देख ली after the rule of Republic of China K M T, and अभी क्या हालात। ऑफिशियली जो रिपब्लिक ऑफ चाइना है दैट इज़ द ताइवान, और जो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है, तो जो मेन लैंड चाइना है उसको हम लोग कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, ताइवान से आगे बढ़ के कोरिया की कहानी को समझते हैं। एक और एशियन कंट्री, एक और ईस्ट एशियन कंट्री जिसकी जिसको भी कॉलोनाइज किया गया था, जिसके यहाँ भी मोनार्की थी, फिर वो वापस से उठते हैं, फिर वो कैसे मॉडर्नाइज हुए, उसकी कहानी समझने की कोशिश करते हैं।
So here we have the story of Korea, and if you're liking the explanation, make sure you hit the subscribe button. बहुत बच्चे ऐसे वन शॉट्स देख के निकल जाते हैं and they forget subscribing is probably वो इतना शायद खो जाते होंगे, बट आपको थोड़ा सा टाइम निकाल के सब्सक्राइब कर ही देना है क्योंकि ट्वेल्थ में बहुत मदद मिलने वाली है, सी यू टी में बहुत मदद मिलने वाली है। We are improving our editing quality, we are improving everything. तो एक से डेढ़ साल में आपको बहुत ऐसे चेंजेस देखने को मिलेंगे जो कि कोई और नहीं प्रोवाइड करा रहा हो। कोरिया की कहानी की शुरुआत करते हैं इसके मोनार्की से। सबसे पहले आप जान लें कोरिया है कहाँ पे। जैसे ताइवान है चाइना के ठीक बगल में, वैसे ही कोरिया तो चाइना से लगता ही है। एक्चुअली अभी आप जब तक मैं डिवीज़न की बात ना करूँ तब तक आप समझिए पूरा कोरिया है, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया भूल जा। कोरिया पहले एक प्रॉपर कंट्री थी जहाँ पे एक डायनेस्टी का शासन था, एक मोनार्की थी। तो डायनेस्टी का नाम था जोसियोन डायनेस्टी, जिन्होंने तकरीबन 500 सालों तक शासन किया। तो बीसवीं शताब्दी तक आते आते क्या होता है कि इंटरनल स्ट्राइफ बढ़ने लग गया, लोग डिससेटिस्फाइड होने लग गए, तो उन्होंने आवाज़ उठानी शुरू कर दी और एक्सटर्नल पॉलिटिक्स बहुत एक्टिव हो चुकी थी। वेस्टर्न पावर्स, चाइनीज़, जापानीज सब इन पे प्रेशर डाल रहे थे कि भाई तुम हमारे पाले में आ जाओ। एंड अल्टीमेटली क्या होता है, कोरिया को कॉलोनाइज कर लिया गया 1910 में। जापान ने एनेक्स कर लिया कोरिया को, क्योंकि एक तो जनता खुद भी विद्रोह कर रही है, ठीक है, तो उस टाइम तो वैसे ही डायनेस्टी का सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है और ये जापान बहुत पावरफुल हो चुका था तब तक। So they annex the Korea. इन्होंने फिर कोरियन कल्चर को सप्रेस करने की कोशिश की। देखो, मैंने इस चैप्टर की शुरुआत में ये कहा था कि अगर हमें ब्रिटेन की तरह जापान भी अपनी कॉलोनी अगर बनाते तो उतना ही एक्सप्लोइटेशन होता, क्योंकि जापान भी बहुत एक्सप्लोइटेटिव कॉलोनिस्ट कंट्री है। इन्होंने कोरियन कल्चर को ख़त्म करने की कोशिश की, एक फोर्स्ड एसिमिलेशन किया। डिफरेंस है कोरियन कल्चर में, चाइनीज़ कल्चर में, जापानीज़ कल्चर में। इन्होंने जापानीज़ कल्चर को इम्पोज करने की कोशिश की। बहुत सारे कोरियंस को अपने यहाँ लेबर बना के लिए आते हैं, बहुत सारी कोरियन महिलाओं को स्लेव्स बना के ले आए, क्रॉस ब्रीडिंग करवाई, ठीक है। So this was done by the Japanese colonists. तो इसलिए मैं कहता हूँ कि ब्रिटेन से कोई कम दावा जापानीज़ कॉलोनिस्ट रखते नहीं है। अल्टीमेटली इनको इंडिपेंडेंस मिलती है। कहानी ये है कि अब देखो यहाँ पे कोरिया की, जैसे हमने जापान की बात की थी कि वहाँ के लोगों में पॉलिटिकल अवेयरनेस बहुत ज़्यादा थी, कोरिया में भी वही हालात है। जब जापान ने इसको कॉलोनाइज़ किया तो लोगों को लगा कि चलो हमें इस डायनेस्टी से कम से कम छुटकारा मिला, बट जापान ने जब सबसे सप्रेस करना शुरू किया तो फिर कोरियंस ने अपनी आवाज़ें उठानी शुरू की। कोरियंस की कोई सुन नहीं रहा था, बट फिर भी अपने छोटे छोटे संगठन बनाते थे, यूएन में जाते थे, जहाँ भी इन्हें पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन मिलता था वहाँ पे जाके अपनी आवाज़ उठाते थे। और अल्टीमेटली पैंतीस सालों के शासन के बाद अगस्त 1945 में जापानीज कॉलोनियल रूल कोरिया से उठ जाता है। अब कोरिया कोरिया के लोगों के हाथों में आ चुका है। So this was basically done because of the intentions of Korean people. लेकिन इसके साथ कोरिया को एक कॉस्ट पे करना पड़ा जो कि हमें भी करना पड़ा था। हमारा जैसे विभाजन हुआ था वैसे ही कोरिया का भी विभाजन हुआ, क्योंकि वो जो ज़माना था वो वर्ल्ड वॉर उसके बाद ख़त्म होता है एंड then cold war शुरू हुआ। तो कोल्ड वॉर में क्या एक तरफ सोवियत यूनियन है और एक तरफ अमेरिका और उसके अलाइज है। तो यहाँ पे जो कोरिया का डिवीज़न होता है बहुत इंटरेस्टिंग डिवीज़न है, एक लैटिट्यूड है थर्टी एट्थ पैरेलल, उसके बेसिस पे इन्होंने कोरिया को बांट दिया नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया में। कोई ऑफिशियल डिवीज़न नहीं हुआ था। बेसिकली कोरिया अभी जापान से छूटा ही था, तो हमने आपको बताया था ना कि जिन भी कंट्रीज़ से छुटकारा मिला, जापान को पहले ऑक्यूपाई किया इन एलाइड पावर्स ने, ऑस्ट्रिया को ऑक्यूपाई किया।
और जो इनकी कॉलोनीज वगैरह थी, अगर हम भी जापान की कॉलोनी होते ना तो वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद हम पे भी यूएसए का या ब्रिटेन का या किसी न किसी अलाइड पावर का ऑक्यूपेशन हो ही जाता। तो अब कोरिया का भी ऑक्यूपेशन हो गया, तो इन्होंने कहा आधे कोरिया को तुम मैनेज करो, USA and their allies, south part, southern part को, एंड नॉर्दर्न पार्ट को सोवियत ने कहा कि हम लोग मैनेज करेंगे। तो उसके बाद ये जो डिवीजन है परमानेंट हो गया इन द इलेक्शंस ऑफ 1948। 1948 में इलेक्शंस होते हैं, नॉर्थ कोरिया के लोगों ने कहा कि भाई हम अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनेंगे और साउथ कोरिया के लोगों ने कहा कि हम अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनेंगे। अल्टीमेटली जो थर्टी एट पैरेलल है वो एक बॉर्डर बन जाता है और दो कंट्रीज निकल के सामने आ जाती है, North Korea and South Korea. अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, साउथ कोरिया के मॉडर्नाइजेशन को पढ़ेंगे, क्योंकि नॉर्थ कोरिया के मॉडर्नाइजेशन की कोई भी हमें हिस्ट्री नहीं मिलती है, क्योंकि ऑफिशियली हमेशा ही डिक्टेटरशिप ही रहा है यहाँ पे, तो कोई मॉडर्न कुछ भी है ही नहीं भाई, प्रेस में कुछ है ही नहीं, तुम बताएंगे क्या, दुनिया के सामने कुछ पता चले तभी तो कुछ छप पाए तो, तो भी तो कुछ पता चलेगा। साउथ कोरिया की अगर बात करें, अब जब हम कोरिया की बात करेंगे तो आप समझना साउथ कोरिया, कोरियन वॉर होता है, ठीक है, ये कोरियन वॉर में साउथ और नॉर्थ दोनों इन्वॉल्व थे जून 1950 में। अब देखो ऐसी कंट्रीज़ को ये सोवियत यूनियन और यूएसए खोजते थे जो अभी अभी रिसेंटली आज़ाद हुई और जो कमज़ोर है, पॉलिटिकली भी, रिसोर्सेज भी कम है। कोरिया बहुत अच्छा कैंडिडेट था ऐसे लड़ाइयों के लिए। तो जून 1950 में कोरियन लड़ाई शुरू होती है। नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया दोनों एक दूसरे के जाने दुश्मन थे। साउथ कोरिया को सपोर्ट करते थे यूएस और यूएन के फोर्सेस, नॉर्थ कोरिया को सोवियत यूनियन ने सपोर्ट किया और इन दोनों के बीच लड़ाई होती। That was a typical proxy war जो कि कोल्ड वॉर के एरा में होता था। हमने ये चीज़ वियतनाम में देखी है क्लास नाइन्थ की हिस्ट्री में आई थिंक, या टेंथ की हिस्ट्री में। फिर अफगानिस्तान में भी सेम सिचुएशन थी। ये प्रॉक्सी वॉर था, सोवियत और यूएसए डायरेक्टली नहीं लड़ सकते थे क्योंकि एक न्यूक्लियर अटैक हो चुका था जापान के ऊपर। तो ये ऐसे ज़मीनों को खोजते थे जो एकदम कमज़ोर है, जहाँ पे हम लोग लड़ाई लड़ सके। जैसे क्रिकेट खेले वाले बच्चे ऐसे खाली मैदानों को नहीं खोजते रहते जहाँ पे हम लोग क्रिकेट खेल सके, ऐसे ही ऐसे देशों को खोजते थे जो कमज़ोर हैं, ठीक है, जिन पे हम जाके लड़ाइयाँ लड़ सकते हैं और एक दूसरे को कमज़ोर कर सकते हैं। यूएसए को, यूएसए चाहता था सोवियत को कमज़ोर करना और सोवियत चाहता था यूएसए को कमज़ोर करना। So it was a kind of vintage proxy war. Ultimately July उन्नीस सौ तिरपन में एक आर्मिस्टिस एग्रीमेंट हुआ। तीन सालों के बाद आर्मिस्टिस एग्रीमेंट में ये तय हुआ कि हम लोग एक दूसरे पे हथियार नहीं चलाएंगे, काइंड ऑफ सीज फायर आप कह सकते हो। एंड कोरियन वॉर इस तरीके से ख़त्म होता है। कोरियन वॉर का इम्पैक्ट क्या हुआ दोनों ही देशों पर अगर बात करें, खास करके साउथ कोरिया की, तो प्राइसेस इन्फ्लेशन के कारण बहुत बढ़ गए क्योंकि सप्लाई कम हो जाती है ना वॉर के दौरान। उसके बाद इंडस्ट्रियल फैसिलिटीज़ जो भी डेवलप हुई थी उस जोसन डायनेस्टी के ज़माने में, उन्होंने भी हालांकि कोशिश की थी बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलपमेंट करने की, ट्रांसपोर्ट में, ठीक है, लेकिन उसके बाद तो जापानीज़ कॉलोनी ही बन गया कोरिया। तो जितनी भी चीज़ें उस ज़माने में डेवलप हुई थी वो सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं बिकॉज ऑफ वॉर। ये सीन हमने इराक में भी देखा था, ये सीन हमने सीरिया में भी देखा, जहाँ जहाँ लड़ाई हुई है। बहुत बड़ी इंडस्ट्रियल, इराक एक टाइम पे दुनिया का अग्रणी प्रोड्यूसर था ऑयल का, बहुत सारे आपके जो प्लांट्स हैं वो लगे हुए थे, रिफाइनरीज वगैरह, वो सब खत्म हो गए इराक वॉर के बाद। उसके बाद फ्री मार्केट इकॉनमी जो बनाना चाहता था कोरिया, डेमोक्रेसी लाना चाहता था, इन सब में बहुत हैवी डिले होता है क्योंकि जो है लड़ाई में ये लोग इन्वॉल्व हो गए। उसके बाद में बहुत दिनों तक इसका इम्पैक्ट इन्हें झेलना पड़ा था। एंड साउथ कोरिया पूरी तरीके से डिपेंडेंट हो चुका था यूएसए के सपोर्ट के ऊपर। सिमिलरली नॉर्थ कोरिया डिपेंडेंट हो चुका था सोवियत यूनियन के सपोर्ट के ऊपर। अब साउथ कोरिया किस तरीके से अपने आप को रिबिल्ड करने की कोशिश करता है, उस कहानी को समझने की कोशिश करते हैं।
पोस्ट वॉर पॉलिटिक्स में अगर जाते हैं तो साउथ कोरिया में एक प्रेसिडेंट आते हैं, Syngman Rhee, forget me for the pronunciation, बहुत डिफिकल्ट नाम है ये। इनको इलेक्ट किया गया 1948 में, ठीक है। उस ज़माने में लोग चाहते थे कि भाई कोई भी इलेक्ट हो जाए, बस एक हुकूमत हमें मिल जाए, ठीक है। हमने कहा था ना इलेक्शंस हुए थे तब सेपरेशन हुआ ऑफिशियली। तो ये प्रेसिडेंट साहब थे, इन्होंने वॉर के बाद अपने एक्सटेंशन करवा लिए, दो बार एक्सटेंशन करवाया, कहा कि हम ही प्रेसिडेंट रहेंगे। और 1960 में अल्टीमेटली जो सिटीजन्स थे इनसे तंग आके इन्होंने एक अप्रैल रिवोल्यूशन किया, जिसमें कहा कि भाई आप जो इलेक्शंस करवाते हो, री इलेक्ट करवाते थे, एक्चुअली ऐसा अपना एक्सटेंशन कैसे लेते थे, इलेक्शंस करवाया, उसमें धांधली करवाई और वापस से ही प्रेसिडेंट बन गए। तो इसके खिलाफ अप्रैल 1960 में कोरिया के लोगों ने, देखो कोरिया के लोगों की खास बात क्या है, जब भी जुल्म होता है तब भी खड़े हो जाते हैं। जापान की जब कॉलोनी थी ना, 35 सालों में छुड़वा ली है जापान जैसे देश से, जो एक ज़माने में सुपर पावर माना जाता था, ठीक है। तो फिर और यहाँ पे यूएसए का ऑक्यूपेशन भी नहीं होने दिया। यूएसए चाहता तो पूरी तरीके से कोरिया को कंट्रोल कर लेता जापान की तरह, जैसे यूएसए ने जापान को कंट्रोल किया, कोरिया भी तो उनका एक चेला ही बन गया था, you know, तो इन्होंने वो भी नहीं होने दिया। So this is basically the political awareness of these people. April revolution के बाद अल्टीमेटली जो सिंग सिंगमैन री साहब है, इनको रिजाइन करना पड़ता है। अब री के रिजाइन देने के बाद हो जाता है मिलिट्री को। बेसिकली कहानी है कि री ने रिजाइन दिया, इसके बाद डेमोक्रेटिक पार्टी एडमिनिस्ट्रेशन जो उस ज़माने में अपोजिशन में थी डेमोक्रेटिक पार्टी, उसकी गवर्नमेंट आ गई। उन्होंने भी कुछ ऐसा काम नहीं किया जिससे जनता खुश रहे। तो जनता अब डेमोक्रेटिक पार्टी से भी निराश है और री तो निराश है ही है जो इससे पहले प्रेसिडेंट थे। तो अल्टीमेटली हुआ क्या, एक मिलिट्री लीडर आते हैं और उन्होंने जो है कू कर दिया, जिनका नाम था पार्क चंगली। उन्होंने देखा कि भाई अभी जो है बहुत सारी पॉलिटिकल पावर स्टूडेंट्स वगैरह के सड़कों सड़कों पे वो कर रहा है, प्रोटेस्ट कर रहा है, and that is not in the interest of our country. अगर ऐसा चलता रहेगा तो, तो फिर हम वेस्टर्न पावर्स के हाथों में आ जाएंगे, पपेट बन जाएंगे। इससे बेहतर है कि भाई मिलिट्री कू हो जाए और हमारी गवर्नमेंट आ जाए। अब यहाँ से जो है डिक्टेटरशिप की शुरुआत होती है। पार्क के ज़माने में क्या सब चीज़ें हुई उसको देखते हैं। खास बात आप यहाँ के डिक्टेटरशिप की ये देखोगे कि डिक्टेटरशिप रही, बट उस दौरान इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होते हैं। डिक्टेटरशिप बहुत दिनों तक रही थी, पार्क के बाद भी डिक्टेटरशिप भी रही, मिलिट्री डिक्टेटरशिप उस ज़माने में भी बहुत डेवलपमेंट होती है। सो सबसे पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात करते हैं। कोरिया ने एक एक्सपोर्ट ओरिएंटेड पॉलिसी अख्तियार की कि हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे। पहले बहुत इंपोर्ट करते थे, कोशिश की इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन कर पाए, ठीक है, एक देश से कम करे दूसरे से ज़्यादा करे। उन्होंने कहा कि इंपोर्ट करना ख़त्म ही कर देते हैं, एक्सपोर्ट इतना करते हैं कि बुलियंस अंदर आ जाए। बुलियंस मतलब फॉरेन करेंसीज। इसमें एफ आई पीज़ लॉन्च किए पार्क ने और five year plans. F I Ps में उन्होंने लार्ज कॉर्पोरेट फर्म्स को फेवर किया, उनको सब्सिडीज़ वगैरह दी, टैक्स में रिबेट दिया ताकि वो आगे बढ़ पाए। एंड उनका फोकस ये था कि भाई कोरिया में एम्प्लॉयमेंट बढ़ सके और हमारी जो कॉम्पिटिटिवनेस है वो बढ़ पाए। अभी भी इंडिया के जो रिसेंट गवर्नमेंट है वो, और जब भी आप कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ाने की कोशिश करते हो तो आपका प्रोडक्शन लेवल बढ़ता है और तो ही आपकी इकोनॉमी आगे जा सकती है। जो हमें नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद हमें देखने को मिलता है, उससे पहले तक तो इंडिया पूरी तरीके से बंद था, तो कोई कॉम्पिटिटिवनेस थी नहीं यहाँ के लोगों में। यहाँ के लोगों को पता था कि कोई अमेरिकन फर्म आके हमारे यहाँ सामान बेच ही नहीं सकती है, तो जो सामान हम बनाते हैं वही बिकेगा। अब जब इकॉनमी खुल जाती है ना तो कॉम्पिटिटिवनेस आता है, अब लोग अच्छे सामान बनाते हैं, अच्छी सर्विसेज देते हैं। यही चीज़ कोरिया में हुई जो पार्क के ज़माने में। ये चीज़ आप देखेंगे कि ये मिलिट्री डिक्टेटरशिप है जो कि ये सारी चीज़ें कर रही है।
शुरुआत में गवर्नमेंट ने कहा कि हम लोग लाइट इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट बेचेंगे, जैसे टेक्सटाइल हो गया, गारमेंट हो गया, क्योंकि इसमें कोरिया को एज था, एक एडवांटेज था, लोग इसमें बहुत पहले से इसमें इन्वॉल्व थे, काम करते थे, अच्छा प्रोडक्ट प्रोड्यूस करते थे। फिर उन्होंने देखा कि भाई लाइट जो प्रोडक्ट्स हैं वो हमारी एक्सपर्टीज़ तो है, बट ज़्यादा पैसा है हैवी प्रोडक्ट्स में, जैसे हम लोग स्टील उगाएँ, पत्थर प्रोड्यूस करें या आयरन प्रोड्यूस करें, ये सब में ज़्यादा है। तो हैवी इंडस्ट्री और केमिकल इंडस्ट्री में घुस जाते हैं। इन्होंने प्रोड्यूस करना शुरू किया steel, non ferrous metal machineries, ship building में घुस गए, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट बनाना शुरू कर दिया, केमिकल प्रोडक्शन शुरू कर दिया। और ये सारी चीज़ें जो है वर्ल्ड में बहुत डिमांड में आती हैं, ठीक है। हालांकि तभी एक्सपर्टीज़ नहीं थी, बट पार्क ने एक वो लिया, रिस्क लिया कि भाई अगर हम लोग अभी नहीं करेंगे तो कभी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। अपने कंफर्ट जोन में रह के यही चीज़ें प्रोड्यूस करते रहेंगे और फिर लिमिटेड पैसा ही आता रहेगा। That was the story of industrialization. Korea के ग्रोथ में एक और बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है सीमॉल मूवमेंट का। सीमॉल मूवमेंट बेसिकली क्या था उसको समझते हैं। Saemaul is the Korean term which is used for new village. तो इस मूवमेंट का नाम है न्यू विलेज मूवमेंट। पार्क ने देखा था कि भाई शहर तो तरक्की कर रहा है, बट गांव में बहुत हताशा है, गांव के लोग सेल्फ रिलायंट नहीं हो पा रहा, वो वैसी ज़िंदगी जी रहे हैं जो आज से 200 साल पहले जीते थे। तो 1970 में ये मूवमेंट लॉन्च किया गया। इसका मकसद ये था कि भाई रूरल जो पॉपुलेशन है उसको हम लोग इनकरेज करें, मोबिलाइज करें। वो एकदम इनएक्टिव हो चुके थे, होपलेस हो चुके थे, इनको हमें एक्टिव बनाना है और उनको हमें होपफुल रखना है, ठीक है, कि भाई आपकी चीज़ें बदलेंगी। सो मकसद ये था कि आपको खुद को हेल्प करना पड़ेगा पूरे के पूरे विलेज के इंटायर स्ट्रक्चर को बदलने के लिए। सेल्फ रिलायंस पे जोर दिया गया, जो आत्मनिर्भरता के बाद अभी हम लोग कर रहे हैं, ये चीज़ें कोरिया ने 1970 में इंप्लीमेंट करनी शुरू कर दी थी। So we are 50 years, Korea is 50 years ahead and then all of us Indians या पाकिस्तानी तो बात ही छोड़ दें। तो ये सेल्फ रिलायंस पे जोर तभी से ही ये दिया जा रहा था। तो क्योंकि उनको पता था ना कि ज़्यादा पॉपुलेशन आपकी रूरल इलाकों में रहती है, जब तक उनको हम लोग इनकरेज नहीं करेंगे, जब तक उनको हम लोग सेल्फ एम्पावर्ड नहीं करेंगे, तब तक कुछ भी काम नहीं पड़ेगा। और धीरे धीरे ये मूवमेंट आगे बढ़ता है, गांव से फिर छोटे छोटे टाउन्स में, सबर्ब्स में फैला, और फिर ये जो है एग्रीकल्चर के साथ साथ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट को भी इम्पैक्ट करना शुरू करता है। तो इसका मकसद ये था कि हमें सेल्फ रिलायंस बनना है। एग्रीकल्चर में भी जितना हम उगाते हैं, हमें जितना हमारी कंजम्पशन कैपेसिटी उतना हम हम तो उगा ही सके, उसके उससे ज़्यादा भी कर सके ताकि हम इसे एक्सपोर्ट कर पाएँ। और same goes with the industries कि हमें दुनिया में ग्लोबल लीडर बनना है। जो इकोनॉमिक ग्रोथ होती है कोरिया की, चाहे वो एग्रीकल्चर के फील्ड में हो, चाहे वो इंडस्ट्रीज़ के फील्ड में हो, इसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स का रोल है। सबसे बड़ा तो कि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग लीडर्स हैं। पार्क की जो गवर्नमेंट है स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट थी, स्टेबल थी, क्योंकि कोई भी मिलिट्री गवर्नमेंट को तो ऐसे हरा हटा नहीं सकता बड़े मूवमेंट के बिना। ब्यूरोक्रेट्स बहुत डिसिप्लिन थे, जैसा हमने चाइना के केस में देखा था कि माओ एक स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी है, बट उनके जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो अच्छे नहीं है, और उस कारण से जो है बहुत छीछा लेदर हो रहा था। ये चीज़ कोरिया में नहीं होती। यहाँ पर ब्यूरोक्रेट्स बहुत ट्रेन थे, इंडस्ट्रीज बहुत एग्रेसिव थे, अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा उठाना जानते थे, एंटरप्रेन्योर्स बड़े एम्बिशियस थे, इनोवेशंस करना जानते थे, एजुकेशन बहुत ज़्यादा था, इकोनॉमिक पॉलिसी हमेशा ओपन रखी गई जिससे कि कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ सके, हम दुनिया के स्टैंडर्ड के प्रोडक्ट और सर्विसेज बना सके।
एडवांस टेक्नोलॉजी अडॉप्ट की गई। ये कहा गया कि यहाँ के स्टूडेंट्स को हार्वर्ड जाके पढ़ो, अमेरिका जाके पढ़ो, लंदन जाके पढ़ो, और फिर वहाँ से जो है टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करो। एंड आज के ज़माने में कोरिया को गर्व होना चाहिए कि उनकी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो एज़ पर वेस्टर्न यूनिवर्सिटीज़ हैं। ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हमारे इंडिया में भी नहीं है फॉर द मोमेंट, ठीक है। सियोल यूनिवर्सिटी का बहुत बड़ा दर्जा माना जाता है, यहाँ के लोग वहाँ पर इंटर्नशिप करने जाते हैं। एंड चूंकि जो है कोरिया एक प्रोग्रेसिव था, even under the dictatorship government एक प्रोग्रेसिव गवर्नमेंट थी, और इस वजह से कोरिया को फॉरेन इन्वेस्टमेंट बहुत मिलती है। एक कारण तो यूएसए का अलाई होना भी था, क्योंकि यूएसए कैपिटलिस्ट कंट्री है, तो अगर आप यूएसए का अलाई हैं तो आपको ऐसे ही फंडिंग मिलेगी। तो इन कारणों की वजह से अगर आप कहें तो कोरिया की ग्रोथ होती है। एक कारण ये भी था कि यहाँ के लोगों की सेविंग रेट बहुत हाई थी, तो जब यहाँ के लोग कंज्यूम कम करते हैं, सेव ज़्यादा करते हैं, तो बैंकों के पास ज़्यादा पैसा। अब जब बैंकों के पास ज़्यादा पैसा आता है तो वो फिर लोन ज़्यादा दे सकते हैं। तो इंडस्ट्रीज़ ऐसे बढ़ती है जब उनके पास क्रेडिट की अवेलेबिलिटी रहती है, लोन की अवेलेबिलिटी रहती है, ठीक है। हालांकि कंज्यूम कंज्यूमरिज्म जो है उसका अपना फ़ायदा होता है इकॉनमी पे, लेकिन इसने तभी जो है बहुत फ़ायदा दिया कोरिया को, ये जो हाई डोमेस्टिक सेविंग रेट है। उसके बाद चूंकि कोरिया के बहुत सारे लोग ओवरसीज़ काम करते थे तो उसके रेमिटेंस से भी बहुत मदद मिली थी कोरिया की इकॉनमी को ग्रो करने के लिए। तो these were the factors which led to the growth of economic growth of Korea. चीज़ें ऐसी ही चल रही थी, पार्क को लगा कि भाई मैं ही ब्रह्म हो चुका हूँ, तो पार्क ने कहा कि मुझे हमेशा के लिए प्रेसिडेंट रहना चाहिए, मेरे टाइम में इकोनॉमिक ग्रोथ हो रहा है, लोगों को कोई दिक्कत नहीं है, तो मैं क्या करता हूँ, एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन बनाता हूँ जिससे मैं परमानेंट प्रेसिडेंट बन जाऊँगा। इन्होंने एक यूजीन कॉन्स्टिट्यूशन बनवाया 1971 में, पहली बार तो अपने आप को थर्ड टाइम प्रेसिडेंट बनवा दिया। उसके बाद यूजीन कॉन्स्टिट्यूशन लाते हैं 1972 में। उस कॉन्स्टिट्यूशन में परमानेंट प्रेसिडेंसी पॉसिबल थी, ठीक है, कि आप परमानेंट प्रेसिडेंट बन सकते थे उस कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे आर्टिकल्स थे उसके ज़रिए। उस कॉन्स्टिट्यूशन में जो प्रेसिडेंट था उसको ये अथॉरिटी दी गई थी कि आप कंप्लीट, आपके अंदर लेजिस्लेशन आएगा, जुरिस्डिक्शन आएगा, एडमिनिस्ट्रेशन आएगा, और आप अगर चाहें तो किसी भी कानून को वापस मोड़ सकते हैं इमरजेंसी मेजर के तहत। तो इसका मतलब मोटा मोटी ये है कि यूजीन कॉन्स्टिट्यूशन के कारण जो प्रेसिडेंट जो भी बनेगा वो उस जगह का देवता हो जाएगा, भगवान हो जाएगा कोरिया का। कोरिया मतलब साउथ कोरिया यहाँ पे। सो इस यूजीन कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ बहुत आवाज़ें उठने लग गई, ठीक है। और ये जो पार्क थे उस ज़माने में क्या हुआ ना, ये सिमिलर है, जब ये नाइनटीन सेवेंटीज़ के आसपास ये यूजीन कॉन्स्टिट्यूशन आता है, 1979 में पूरी दुनिया में ऑयल क्राइसिस हो गया। अब ऑयल क्राइसिस का इम्पैक्ट क्या पड़ता है कोरिया पे कि कोरिया ने बहुत इन्वेस्टमेंट किया हुआ था हैवी इंडस्ट्रीज़ में, ठीक है, चाहे केमिकल बनाना हो, चाहे आयरन प्रोड्यूस करना, स्टील प्रोड्यूस करना हो, इन सब के लिए आपको फ्यूल चाहिए होता है। अब जब ग्लोबल ऑयल क्राइसिस है तो ये सारी इंडस्ट्रीज चलेंगी नहीं, और जब ये सारी इंडस्ट्रीज चलेंगी नहीं तो एम्प्लॉयमेंट खत्म होता जाएगा, पैसा कम आएगा। इस वजह से जो अब तक जो जनता पार्क के खिलाफ कुछ बोल नहीं रही थी क्योंकि उनके पास पैसा आ रहा था, अब बोल, उन्होंने बोलना शुरू किया। और Eugene constitution was one of the reason again, क्योंकि जनता ने देखा कि भाई तो परमानेंट प्रेसिडेंट बन गया, तो इनके खिलाफ आवाज़ें उठनी शुरू हुई। बट चूंकि ये मिलिट्री लीडर थे तो हट तो सकते नहीं थे, तो इनको प्रॉपर असैसिनेट किया जाता है इन दिसंबर 1979। तो पार्क को जब इन्होंने असैसिनेट किया है, इसके बाद कायदे से तो ये होना चाहिए था कि एक इलेक्शन हो और नई गवर्नमेंट बन के आए। जब पार्क को असैसिनेट किया तो उसके बाद दूसरे मिलिट्री लीडर जिनका नाम है चुन डोहुन, ये सत्ता में आ जाते।
तो अब जो है जनता और नाखुश है, जनता और प्रोटेस्ट करती है कि भाई हम चाहते थे कि कोई डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आए, इलेक्टेड गवर्नमेंट आए, यहाँ पे वापस से दूसरा मिलिट्री लीडर आ गया है। इसको लेके प्रोटेस्ट हुए। चन ने क्या किया, मार्शल लॉ लगा दिया कि भाई कोई भी प्रोटेस्ट नहीं करेगा। कोरियन सिटीजन इतने अवेयर हैं, इतने दिमाग के तगड़े कि उन्होंने कुछ शहर जैसे ग्वांगजू करके वहाँ पे प्रोटेस्ट जारी रखा। हम रिस्क लेंगे, हमारे ऊपर आंसू गैस के गोले बरसाए जाएंगे, हमें जेलों में भेजा जाएगा, बट फिर भी we will not stop protesting. और इस वजह से जो है चन की गवर्नमेंट को एक छोटा सा you know लोगों को खुश करने के लिए ही इनडायरेक्ट इलेक्शन कराना पड़ता है अंडर the रीजन कॉन्स्टिट्यूशन, जिसमें अगेन वही जो है प्रेसिडेंट बन जाते हैं। चन के ज़माने में भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट दबा के होती है। यहाँ पे आप एक चीज़ देखेंगे कि चाहे किसी की भी गवर्नमेंट रहती है कोरिया में, बट सबने इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे बराबर काम किया है। चन के ज़माने में इंटरनेशनली इकोनॉमिक बूम चल रहा था ऑयल क्राइसिस के बाद, तो उसका ये पार्ट था। हम लोग पार्ट नहीं बन पाए इंडिया, क्योंकि हमारी जो इकॉनमी थी क्लोज इकॉनमी थी, ओपन तो थी नहीं। तो इस दौरान जो कोरिया का इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है बहुत ज़्यादा भाग गया, एक परसेंट के करीब था इससे पहले, तेरह चौदह पे पहुंच गया। इकोनॉमिक डेवलपमेंट डेवलपमेंट के कारण शहरीकरण होता है, मीडिया एडवांसमेंट हुआ, कल्चरल चीज़ों पे इन्होंने इन्वेस्ट करना शुरू करा, और उसी कड़ी का आप एक हिस्सा देखते हो बीटीएस को। एजुकेशन सिस्टम में इंप्रूवमेंट होती है, लोग अब अवेयर होने लगे, पॉलिटिकल राइट्स के बारे में अवेयर होने लगे एंड और बेहतर सिटीजन बनने लगे एक डेमोक्रेटिक स्टेट के। तो चन के शासनकाल में डेवलपमेंट तो हो रही है, बट जब आप लोगों को अवेयर करते हो तो आप सवाल पूछेंगे, और यही हुआ, डेमोक्रेसी की डिमांड उठने लग गई। जून डेमोक्रेसी मूवमेंट आता है जिसमें स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया। It started in on tenth June eighteen nineteen eighty seven, जिसमें कहा गया कि भाई आप रिजाइन दो, इस संविधान को बदलो एंड प्रॉपर इलेक्शंस करवाओ ताकि एक इलेक्टेड गवर्नमेंट आ पाए। इसमें खास बात यह है कि मिडिल क्लास ने भी पार्टिसिपेट किया था। जनरली जो मिडिल क्लास है वो किसी मूवमेंट में पार्टिसिपेट नहीं करता है क्योंकि इसके अपने बहुत सारे मसाइल होते हैं। तो इस जून डेमोक्रेसी मूवमेंट के कारण जो चन की सत्ता थी उनको कुछ चेंजेस करने पड़े। कॉन्स्टिट्यूशन में पहली बार जो है डायरेक्ट इलेक्शन का रास्ता बनाया गया और अल्टीमेटली कोरिया में डेमोक्रेसी आती है और पहली बार इलेक्शन, डायरेक्ट इलेक्शन कोरिया में 1987 में हुए। लेकिन इस डायरेक्ट इलेक्शन का भी कोई फ़ायदा नहीं था क्योंकि इसमें जो है चन का एक साथी रूप तय वो करके वो जीत जाता है। तो मतलब ये है कि इलेक्शंस हुए हैं बट अभी भी बैकडोर से चन ही सत्ता को चला रहा है। फिर इसके साथ एक और सॉल्ट ऑन द जो जख्म पे नमक छिड़कने वाली बात है ये हो जाती है कि रू की जो अपोजिशन में एक पार्टी थी, ठीक है, अपोजिशन लीडर जो था उसने अपनी पार्टी रू के साथ विलय कर ली, जो मर्जर होता है। जैसे अगर आप इमेजिन करो बीजेपी अभी सत्ता में है और उसकी सबसे स्टॉन्चेस्ट जो अपोनेंट है वो है कांग्रेस। कल को अगर कांग्रेस और बीजेपी मर्ज हो जाएंगे तो रीजनल पार्टीज उनको कितना दुख होगा। ऐसा जनता को लगेगा कि हमारे साथ छल हुआ है डेमोक्रेसी के नाम पे। वही हुआ। अब क्या है डेमोक्रेसी, अब क्या है कोरियन डेमोक्रेसी की सिचुएशन कि कोरिया में कहने को तो इलेक्शंस हो रहे हैं बट अब कोई स्ट्रॉन्ग अपोजिशन है नहीं, और जो अभी गवर्नमेंट है, जो सत्ता में गवर्नमेंट है, that is basically military government kind of, क्योंकि उसको बैकडोर से नहीं चला रहा। लेकिन हालात बदलते हैं 1992 में अल्टीमेटली एक सिविलियन किम दे जंग करके प्रेसिडेंट बनता है। इससे पहले कोई भी सिविलियन चाइना कोरिया का प्रेसिडेंट नहीं बना था, जो भी आया था सब मिलिट्री लीडर ही थे या उनके एसोसिएट थे। लेकिन ये बंदा जो है सिविलियन था, लॉयर कहते हैं इसको। और फिर जो है दिसंबर 1992 में ही became the first president after the decades of military rule.
through the elected process. अब आगे बढ़ते हैं, इकोनॉमिक पॉलिसी की बात करते हैं। ये जो किम है सिविलियन प्रेसिडेंट, उसकी इकोनॉमिक पॉलिसी क्या थी? इन्होंने एक्सपोर्ट ड्रिवन पॉलिसी अख्तियार की जो कि पहले से ही चली आ रही थी। फोकस ये रखा कि भाई हमारी जो कंपनियां हैं वो ग्लोबल कंपनियां बन पाए। सैमसंग एक बहुत अच्छा एग्जांपल है, हुंडई एक बहुत अच्छा एग्जांपल है, फिर हुआई करके था वो भी एक बहुत अच्छा एग्जांपल है। These companies became global. Investment लाए बाहर से कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्रीज़ में, केमिकल इंडस्ट्रीज़ में, ताकि जो है वो फैक्ट्रीज बढ़ सके, हमारा इंडस्ट्रियल आउटपुट बढ़ा सके। एंड कोरिया के ऊपर प्रेशर आया था तो इन्होंने OECD भी ज्वाइन कर दिया। ये ऐसे संगठन होते हैं जिसमें आप जब ज्वाइन होते हो तो आपको फिर कुछ लेवरेज देना पड़ता है। It is a kind of opening your economy much more. पहले तो ओपन पहले भी थे बट इसको और थोड़ा सा खुला कहते हैं। इन सब संगठन में जब आप जुड़ते हो तो आपको फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स वगैरह करने पड़ते हैं। सो OECD में जब ये ज्वाइन होता है 1996 में, इसके बाद ना एक क्राइसिस हुआ कोरिया में। क्राइसिस हुआ IMF का करेंसी क्राइसिस। कोरिया का फॉरेन करेंसी रिजर्व खत्म होता गया। 1997 तक फॉरेन करेंसी रिजर्व था ही नहीं और बहुत ज़्यादा डेट था। कारण ये था, पहला कारण कि ट्रेड डेफिसिट बहुत ज़्यादा हो रहा था। जब हम FTA साइन करते हैं तो फिर बहुत सारी कंट्रीज अब हमसे ट्रेड कर सकती है जो पहले नहीं करती थी, तो इस वजह से ये लोग इंपोर्ट ज़्यादा करने लग गए, ट्रेड डेफिसिट होने लग गया। फिर जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, this are the banks, उनमें भी मिसमैनेजमेंट हुआ। एंड सबसे बुरा असर था जो बिजनेस कर रही थी प्राइवेट एंटिटीज़, उनके ऑपरेशन में जो दिक्कत आई ना, मतलब उन्होंने धांधली वगैरह करना शुरू की, इसकी वजह से भी जो फॉरेन करेंसी क्राइसिस है वो होता है। अब क्या है, कोई पचास साठ बिलियन डॉलर का लोन था IMF का, IMF का इसके ऊपर। अब क्या है कि कोरिया के ऊपर कोई पचास साठ बिलियन डॉलर का लोन था। यहाँ पे एक बहुत अच्छी स्टोरी है पैट्रियोटिज्म की, राष्ट्रवाद की। जब इतना ज़्यादा लोन था एंड कोरिया के पास कोई प्रॉपर इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही थी, तो यहाँ के लोगों ने कोशिश की और इसे पाकिस्तान को सीख लेनी चाहिए। अभी पाकिस्तान की सिमिलर सिचुएशन है। तो कोरिया के लोगों ने क्या करा, एक सर्वे उस टाइम रिलीज़ हुआ अखबार में कि कोरिया के लोगों के पास करीब दो बिलियन डॉलर का गोल्ड मौजूद है। जैसे हमारे यहाँ गोल्ड को ऑस्पिशियस मानते हैं, सेरेमनीज वगैरह में यूज़ होता है, वैसे कोरियन कल्चर में भी शादियों में या बच्चे जन्म जन्म लेते हैं तो उस टाइम में गोल्ड का व्यवहार होता है। तो इसलिए हाउस होल्ड में गोल्ड दबे होते थे, इन्वेस्टमेंट के कारण भी उसको रखते थे और दूसरा ऑस्पिशियस है उसका, उस वजह से भी रखते थे। तो जब ये रिपोर्ट पब्लिक हुई कि दो बिलियन डॉलर के करीब का जो गोल्ड रिजर्व चाइना के हाउस होल्ड में पड़ा हुआ है, तो एक गोल्ड रिकलेक्शन मूवमेंट की शुरुआत हुई। लोगों ने सौहार्दिक तौर पे खुद से जो है अपने गोल्ड दान देने शुरू किए गवर्नमेंट को, और देखते देखते करीब करीब दो बिलियन डॉलर का गोल्ड रिकलेक्ट हो गया, जिसको पिघलाया गया और IMF को दिया गया, जिसके बेसिस पे IMF ने फिर लोन दिया एंड चाइना अपने जो कोरिया है अपने डेट्स को वापस से रिकवर कर पाया। So that is basically the story of patriotism of Korean people, ये किस लेवल की पैट्रियोटिज्म है। IMF क्राइसिस हुई, उसके बाद इलेक्शंस की शुरुआत होती है, पॉलिटिकल डेमोक्रेसी की शुरुआत। डेमोक्रेसी की शुरुआत तो पहले ही भी हो चुकी थी, बट ये जो क्राइसिस है इसके बाद किस तरीके से डेमोक्रेसी का कारवां बढ़ता है उसको देखते हैं। दिसंबर 1997 में long term opposition party leader Kim Dae Jung, जो कि अगेन उन्नीस में भी आपके लीडर बने थे, इनको आपको इलेक्ट, ये इलेक्ट होते हैं। उसके बाद 2008 में एक सेकेंड पीसफुल ट्रांसफ़र होता है। पीसफुल ट्रांसफ़र का मतलब है कि एक सत्ता का स्थानांतरण पीसफुल मैनर में, मतलब इलेक्टेड मैनर में। इसके बीच में भी एक प्रेसिडेंट आए थे, बट वो काइंड ऑफ कू था या ऐसा था कि आपने इनडायरेक्टली अपॉइंट कर दिया, that was not elected. Second peaceful transfer हुआ 2008 में, जब एक कंजर्वेटिव प्रेसिडेंट, कंजर्वेटिव मतलब जो थोड़े से ऑर्थोडॉक्स आइडियोलॉजी को मानते हैं, ली मियोंग बैक करके वो प्रेसिडेंट बनते हैं। फिर जो उसके बाद एक पावर ट्रांसफ़र हुआ वो पार्क ग्योन के ज़माने में हुआ। She was the first female president of Korea, she became president in twelve twenty twelve. इसके इनके बारे में खास बात यह है कि जो जिस पार्क चंग की हमने बात की थी, जो मिलिट्री डिक्टेटर थे, वो इनकी लड़की थी। इनके ज़माने में क्या होता है, कैंडल लाइट मूवमेंट हुआ। कहा यह गया कि भाई इनकी जो सत्ता है ये नहीं चलाती, इनके दोस्त चलाते। इसका एक सीक्रेट फ्रेंड है जो सारे पॉलिटिकल अफेयर्स को मैनेज करता है। तो जो हमने जिसको चुना है, she is not managing country, कोई और मैनेज कर रहा है, और इसके विरोध में लोग सड़क पे उतरे। कोरिया में आप देखोगे जब भी लोगों को ऐसा हल्का सा भी सस्पिशन हुआ है, वो तुरंत रोड पे उतर जाते हैं, तुरंत प्रोटेस्ट करना शुरू कर देते हैं। तो इनको अल्टीमेटली रिजाइन देना पड़ा मार्च 2017 में। उसके बाद फिर अगेन एक पीसफुल ट्रांसफर ऑफ पावर हुआ, इलेक्शंस हुए, और मई 2017 में मून जे इन जो है वो तत्कालीन प्रेसिडेंट बने। तो that was a third peaceful transfer. अभी हालांकि मून जे इन वो नहीं है, प्रेसिडेंट नहीं है, मोदी जी के ज़माने में आए भी थे इंडिया, अभी कोई और है, I am forgetting the name. So that is basically the story of Korean democracy. अगर हम बात करें कोरियन डेमोक्रेसी एंड कोरिया के ग्रोथ की, तो कुछ स्पेसिफिक फैक्टर्स हैं जिन्होंने ओवरऑल कोरिया की ग्रोथ में बहुत कंट्रीब्यूट किया, चाहे वो इकोनॉमिक ग्रोथ हो, डेमोक्रेटिक ग्रोथ हो, पॉलिटिकल ग्रोथ हो। सबसे पहले पॉलिटिकल अवेयरनेस ऑफ सिटीजन, यहाँ के लोगों ने पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट लेना शुरू करा और जब भी कुछ ऐसा होता था तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाते थे। हमारे यहाँ क्या है कि लोग जानते सब कुछ हैं, बट किसी के पास उतना टाइम नहीं कि रोड पे आके इवन ट्वीट करके इसको अपोज कर सके। सो फर्स्ट जो पहला जो फैक्टर है that is the political awareness of citizen. इसके बाद यहाँ के जो एंटरप्रेन्योर्स थे बड़े एम्बिशियस थे, जो इनोवेशन हम आज कर रहे हैं वो बहुत साल पहले कर चुके हैं। यहाँ की गवर्नमेंट हमेशा से स्ट्रांग रही है, जिस वजह से इकोनॉमिक ग्रोथ कभी नहीं रुका। चाहे हम पार्क के ज़माने की बात करें, चाहे हम चन के ज़माने की बात करें, उसके बाद के जितने भी डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लीडर्स आए थे उन सभी के ज़माने में कभी भी ग्रोथ रेट कम नहीं आया। एक्सेप्शन है कुछ, जब ऑयल क्राइसिस हुआ था तभी एक्सेप्शन आप कह सकते हैं, आईएमएफ का जब लोन क्राइसिस हुआ था तभी आप कह सकते हैं, बट इसके अलावा इकोनॉमिक ग्रोथ हमेशा से कॉन्सिस्टेंट रहा है। And these three were the major reasons जिस कारण से जो है कोरिया हमेशा से ग्रो किया, अभी जो कोरिया के मॉडर्नाइजेशन है वो हो पाई है। सो, इस चैप्टर में हमने चार कंट्रीज़ की कहानी पढ़ी। सबसे पहले हमने Japan के बारे में पढ़ा कि कैसे वो एक मॉडर्नाइज कंट्री बनता, उन्होंने क्या पाथ अख्तियार किया। फिर हमने चाइना की कहानी पढ़ी, फिर हमने एक छोटू सा देश ताइवान की कहानी पढ़ी जिसको हम लोग कहते हैं प्यार से रिपब्लिक ऑफ चाइना। उसके बाद हमने कोरिया के बारे में पढ़ा, स्पेसिफिकली साउथ कोरिया के बारे में, क्योंकि नॉर्थ कोरिया के बारे में ज़्यादा किसी को नहीं मालूम है, हमें या पूरी दुनिया को नहीं मालूम है।
So that's all in this chapter. Hope कि आपको ये जो एक्सप्लेनेशन है वो पसंद आया होगा। Make sure you hit the subscribe button. हो सकता है कि मैं इसके एनसीईआरटी के सॉल्यूशन की वीडियो भी प्रोवाइड करवाऊँ या उसकी पीडीएफ प्रोवाइड करवाऊँ, तो जो भी मैं प्रोवाइड करवाऊँगा आपको वीडियोस के जरिए, नोटिफिकेशन के जरिए पता चली जाएगा। For that you need to subscribe. And इसी तरीके के एक्सप्लेनेटरी वीडियोस को देखने के लिए, क्लास ट्वेल्थ के पॉलिटिकल साइंस हिस्ट्री के वीडियोस को देखने के लिए, सीयूईटी के प्रिपरेशन करने के लिए you have to subscribe us and make sure कि हमारी जो रीच है वो बाकियों तक पहुँचे। Thank you for your support and we will always be indebted for your support towards the channel Blade Learner Humanities. Thank you.